जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिजन यूटूब चैनल और दोस्तों एप में दोस्तों बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस परकार से देखेगा यह Self Study Classes एप देखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जेमेल नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर करके आँगे बढ़ेंगे जैहिन सात्यो स्वागत है आपका Self-Study Classes विस्वमिजन यूटूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम हिंदी साहित की लगबग 500 रचनाओं के बारे में दोस्तो अध्यन करेंगे आप Net Exam की तयारी कर रहे हैं, PGT Exam की कर रहे हैं, TET Exam की कर रहे हैं, RPSC या फिर किसी भी एकजाम की तयारी कर रहे हैं जिनमें हिंदी पूछा जाता है उनके लिए वीडियो बहुत ही बड़िया होने वाला है दोस्तो और आज हम आपको फनी फनी ट्रिक से पूरी रचनाओं याद करवा लेंगे, सिर्फ आपको क्या करना है वीडियो को पूरा देखना है अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया, तो हिंदी साहित में आप रचनाओं कभी भूल नहीं सकते और बहुत सारी चीज़े आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है तो दोस्तो अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें सुबह साड़े नौवजे आपका हिंदी साहित का रोज टिर्की वीडियो आता है और दोस्तो रात्त्री में नौवजे लाइफ क्लास का आपका टेस्ट दिरे जाती है तो बहुत जरूर देखें और जो भी साथी दोस्तो अभी तक जौइन मेंबर नहीं बने हैं वो जौइन मेंबर जरूर बन जाएं चैनल के जौइन बटर पर आपको किलिक करना है और किलिक करोगे तो आपके सामने सिलबर पिलान जो की 69 रोपे आपको पे करना होगा गोल्ड पिलान 169 रोपे पे करना होगा ठीक है तो जो भी हमारे joint member हैं उनका लग से WhatsApp group है और उनको study material जो भी channel पर पढ़ाया जाता है वो study material आपको वहाँ पर प्रेशित किया जाता है तो आप भी बन सकते हैं वीडियो को like और share करें और आज का पूरे वीडियो का आनंद चलूर लें दोस्तों start करते हैं ए वीडियो सबसे पहला जो हमारा प्रस्ण है वह कबीर दास की भासा को पंचमेल खिचडी किसने कहा है अब दो सेकंड दोस्तों आपको दिये जाते हैं आपको उत्तर बताना में आपको बता दूँ कि वीडियो में सबसे पहले आपको टेस्ट करवाया जाएगा फिर ट्रेक बताई जाएगी ठीक है तो कबीर दास की भासा को पंचमेल खिचडी किसने कहा है तो आपको बिलको सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों किसने कहा है उत्तर होगा स्याम सुन्दर दास ने किसने कहा स्याम सुन्दर दास यानि कि आनम्मर आपको बिलको सही हो जाएगा अब एक चीज बताना दोस्तो कि जो पंचमेल खिचडी बनेगी वो कैसी बनेगी सुन्दर बनेगी कि नहीं बनेगी सुन्दर बनेगी न तो पंचमेल खिचडी कौन बोलेगा स्याम सुन्दरदास बोलेगे न अब पंचमेल खिचडी है तो बहुत सुन्दर बनेगी तो स्य नाम सुन्दरदास यानि कि आपका आनम्मर जो है वो विलको सही हो जाएगा ठीक है दोस्तो फनी ट्रिक से याद करवाएंगे आपको सिर्फ पूरा वीडियो देखना है सत्यवती कथा की रचनाकार कौन है अब चार विकल्पें दो सेकंड भी आपको दिये जाते हैं फिर मै आपको फनी ट्रिक से याद भी करवा दूँगा तो आपका बिलको सही आंसर क्या हो जाएगा सत्यवती कथा के जो रचनाकार है दोस्तो वो कौन है इस्वरदास आपने बिलको सही आंसर बताया इस्वरदास अब इसको कैसी याद रखना है दोस्तो एक चीज बताना कि जो इस्वर हैं, इस्वर की जो कथा होती है, वो कैसी होती है, सत्त होती की नहीं होती, अब उत्तर तो आपके हाथ है, है ना, वो कैसी होती है, सत्त होती है, इस्वर की कथा हमेशा सत्त होती है, तो सत्त बती कथा की रचनाकार कौन होंगे, इस्वरदार, ठीक है, इस प्रकार से कि हमें याद भी करना है दोस्तों अंगला जो हमारा प्रस्ण है सत्वती कथा को सूपी काबधारा की प्रथम रचना किसने माना है तो आपको जल्दी से उत्तर बताना है सत्वती कथा को सूपी काबधारा की प्रथम रचना किसने माना है तो दो सेकंड में आपने अपना उत्तर बताया है दोस्तों किसने माना है हजारी प्रसाद दोवेदी यानि कि बेकल्प नमबर जो सा है वो आपका बिलकुँ सही हो जाएगा अब इसको कैसे याद रखोगे कि सत्तवती कथा को सूपी काबधरा की प्रत्थम रचना हजारी प पढ़ा जाएगा कितने बार पढ़ा जाएगा हजार बार पढ़ा जाएगा तो सत्तवती कथा को सूपी काबधरा की प्रत्थम रचना कौन मानेंगे हजारी प्रसाद दोवेदी क्योंकि इसको हजार बार पढ़ा जाएगा हम बोलते ना क्रशन लीला हजार बार सुन रहे हैं रामाण हजार बार सुन रहे हैं रामचरेत मानस हजार क्योंकि ये सत्त कथा है है ना बैसे ही सत्त वती कथा इस्वरदास की रचना है और इसको हम हजार बार पढ़ेंगे ठीक है यह से याद रखना है दोस्तों अब आपको बताना है आलबार भक्तों की संक्या कितनी मान तो वार से क्या बनेगा आपका वारा आलवार वक्तों की संग कै कितनी मानी गई है वारा ठीक है वार से वारा यानि कि जो आनम मर है वो आपका विल्कुल सही हो जाएगा ठीक है? अंगला कवस्चन देखते हैं दोस्तु अदोयतबात की प्रवर्टक कौन मान जाती हैं अब दो स्कुन में आप अपना उत्थर बता देना फिर आपको टरिक से याद करवा देंगे हैं तो आपका बिलको चुल और नमर है वह पता है दोस्तो क्या वह निगा संकर जी और संकर जी दुनिया में कितने अदुत्य हैं अदुत्य हैं कि नहीं है कि बहुत सारे अदुत्य हैं दुनिया में संकर जी क्या है अदुत्य हैं तो अदुत बात के प्रवर्टक कौन होंगे कौन होगे संकराचार ठीक है इस परकार सियाद रखना है अंगला बताना है दोस्तो रियादास के गुरू का नाम क्या था रियादास तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा आपको बताना है दोस्तो रियादास के गुरू का नाम तो हम भी कहते हैं कि हम राम के दास बन कर रहेंगे हम राम के दास बन कर रहेंगे राम के चरणों में रहेंगे उनके दास रहेंगे तो रहदास के गुरू का नाम क्या था? रामानंद यानि कि जो आनम्मर है वो बिल्कुँ सही हो जाएगा ठीक है रामानंद के कितने सिस्थे दोस्तो वारा सिस्थे ठीक है और इनके जो है एक सिस्थे कौन रहदास यानि की रहदास के गुरू कौन थे रामानंद थे ठीक है यह चीज़ याद रखने है दोस्तो अंगला बताना है अनुराग मासरी के रचनाकार कौन है चार दो सेकंड भी आपको दिये जाते हैं तो आपने बिलको सही बताया है दोस्तो अनुराग मतलब क्या होता है अनुराग मतलब होता है दोस्तो प्रेम क्या होता है मैं अनुराग करता हूँ उससे प्रेम करता हूँ और जो प्रेम करता है है ना और प्रेम को क्या कहते है और प्र करते थे वो नूर जहां से प्रेम करते थे ऐसे ही नूर महम्मद की रचना है अनुराग वांसुरी है ना क्योंकि ये अनुराग करते थे महबत करते थे काई से बांसुरी से तो अनुराग वांसुरी की रचना कार कौन होंगे नूर महम्मद इस प्रकार से आपको याद रखन अंगला बताना है दोस्तो रामचरित मानस में कितने कांड हैं रामचरित मानस दोस्तो जल्दी से बताना है आपका बिल्कुछ सही आंसर क्या आ गया है रामचरित मानस है तुलसी दास जी की रचना है रामचरित मानस महाकाब है ठीक है और इसमें कितने खंड हैं कितने कांड तो साथ कांड है, अब इसको कैसे याद रखोगे, है ना, तो राम चरेतमानस दोस्तों आपको पता है, कि राम के जीबन पर आधार रहे थे तुलशी दास जी की रचना है, ठीक है, और राम जी जब बन में जा रहे थे, तो बहुत सारे लोग कहां जा रहे थे, साथ जा रहे तो राम चरेतमानस से भी साथ कांड रखेंगे, है ना, तो इसमें साथ कांड है, इस प्रकार से याद रखेंगे, बिनाय पत्रिका की रचनाकार कौन है दोस्तों, बिनाय पत्रिका, अब एक चीज बताना दोस्तों, की संसार में सबसे जाना बिनाय राम जी की किसने की है, बिनाय पूर्ण दोहे लिखे हैं बिनाय की है किसने की है तो वो की है दोस्तों किसने तुल्शी दास जी ने तुल्शी दास यानि कि जो आनम्मर है वो बिल्को सही है है ना आपने सुना है क्या सुना है चित्र कूट के घाट में भाई संतन की भीड दोस्तो जो बिनाय पत्रिका है ये ब्रज भासा में तुल्शी डास जी की रचना है याद रख लेना कई बार पूछी जाती है कि बिनाय पत्रिका की भासा क्या है तो भासा है ब्रज भासा और तुल्शी डास जी की है ठीक है अंगला बताना है दोस्तो भक्त माल की रचना का कौन है भक्त माल तो अब एक चीज बताना दूस्तों कि जो भक्त होते हैं भक्त है ना भक्त क्या करते हैं आकास की और नब की और क्या करते हैं सिर करते हैं और यसे भगवान को क्या करते हैं नमस्कार करते हैं कौन भक्त कहां सिर करते हैं नब की और तो भक्त माल की रचनाका कौन होंगे नव से नाभादास है ना बक्तमाल जो भक्त होते हैं वो नव की औरHe CT की और तो नाभादास है ना तो बक्तमाल करके कौन है नाभादास ठीके अगला प्रश्ण बताना है दोस्तों आपके भंबर गीत की रिचनाकार कोन है भंबर गीत यह है दोस्तों भंबर और आपने सुना होगा कि जब व्याव होता है किसी का तो क्या पढ़ती है भावरें पढ़ती है और जब नई नई दुलहन होती है और क्या करती है भावरें प पढ़ जाती जल्दी नंद की भंबर जल्दी पढ़ जाती तो भंबर गीत की रचनाकार कौन होगे नंद की भंबर पढ़वाते हैं जल्दी तो नंद दास यानि की बानमर आपका बिलकू सही होगा ठीक है भंबर गीत नंद दास की रचना है ठीक है तो जो क्रश्न काब धा में सूर्दास जी के बाद नंद दास जी का नमबर आता था है ना अंगला बताना है रामाण महानाटक की रचनाकार कौन है मैं सिर्फ दोस्तों ट्रिक से याद करवा रहा हूं बहुत सारी चीज़ें आपको बता सकता हूं लेकिन रामाण मैं ट्रिक से याद करवा रहा हूं रामाण है वो हमारी क्या है प्राण है है की नहीं है हम बोलते हैं कि रामाण तो हमारी प्राण है प्राणों के समान है हम उसको पड़ते हैं उससे सार्थत्त ग्रहन करते हैं तो हमारी क्या है प्राण तो रामाण महानाटक क्रिशनकार कौन हो जाएंगे कौन होंगे अब प्राण है तो प्राण चंद चोहान यानि कि जो बानमर है वो आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा ठीक है अंगला प्रस्ने देखते हैं दोस्तों राम चंदरिका को छंदों का अजायव घर किसने कहा है अब दोस्तों सबसे पहली बात तो यहीं आती है एक क्वेस्चिन का स्वरूप देखा होगा वो ही बता सकता है कि यह चंदों का अजायव घर है अगर यह पुस्तक बंद है इसको देखकर आप बता सकते हो कि इसकी अंदर क्या है नहीं बता सकते ना इसने राम चंदरिका का स्वरूप देखा वही बताएगा कि यह चंदों का अजायव घर याद हो जाएगा दोस्तों पूरा वीडियो ज़रू देखना है मदू मालती के रचनाकार कौन है मदू मालती आपने दोस्तों एक बो सुना होगा कि बैर कराते मंदर मस्जित और मेल कराती मदू साला एक सुना है ना आपने तो आपने देखा होगा कि समाज में कई या कैसे लोग होता है उनका मंझनाई मधू से होता है काईसे होता है मंझन मधू से होता है तो मधू मालती के रचनाकार कौन होंगे मंजन होंगे न, मंजन यानम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा हमें टर्की याद करना है दोस्तो, याद बस करने का माध्यम है कि हमारे मांड में कैसे वो फिट बैठती है याद होती है अंगला बताना है दोस्तो, आपको हिंदी भक्ती काब का प्रथम क्रांती कारी पुरुस करता कबीर है ये कथन किसका है तो ये चीज तो कौन बता देंगे, बच्चे बता देंगे, सबी को पता है कौन बता देंगे, बच्चे भी बता देंगे कि हिंदी भक्ती काब के जो प्रथम क्रांती कारी कभी है वो कबीर है बच्चा भी बता देगा साब क्योंकि भक्ती से उत्प्रोथ थे, कबीर दास ने समाज को फटकारा और भक्ती से तो ये बच्चे बता देंगे तो बच्चन सेंगा कतन होगा किसका होगा बच्चन सेंग यानि कि जो आनम्मर है वो बिलकुँ सही होगा हिंदी भक्ती काब का प्रिथम क्रांतिकारी पुरुसकर्ता कभीर है कि कतन किसका है बच्चन सेंगा ठीक है तो जरूर देखें और रात्री नौवजे आपकी हिंदी साहित की बिस्तरित किलास होती है तो उसको भी देखना है गुरू नानक का जन्म हुआ था तो कहा हुआ था दोस्तो सिक्ष संपरदाय की प्रवर्तक माने जाती है गुरू नानक अब यहां पर क्या आ रहा है नानक नाना आ रहा है तो ननकाना नानक ननकाना है ना इस प्रकार से तो गुरू नानक का जन्म हुआ था कहा पर ननकाना आनम मर आपका बिल्कुँछ सही हो जाएगा अंगला बताना है दोस्तों नगेंदर के अनुसार पिर्थम सूपी काब रचना कौन सी है सूपी काब धारा आपने पढ़ी होगी भक्तिकाल में अब सूपी काब रचना बतानी है तो नगेंदर के अनुसार बताना है तो जल्दी से बता है दो सेकंड में आपको तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो वो मैं आपको बता रहा हूं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं कि अगर आपके सामने नांग आ जाए नांग आ जाए तो आप हंसोगे की दोड़ लगा दोगे हैना अगर अचानक आपके सामने यसी करके नांग आ जाए तो आप हंसोगे की दोड़ लगा दोगे हैना दोड़ लगा देंगे तो नगेंद्र की अनुसार जो सूपी काब की पर्थम रचना है वो हंसावली है कौनसी है हंसावली ठीक है याद रख देना हसना नहीं है हसना अगर नाग आ जाए तो हसना नहीं है दोड लगा दिना है तो हंसा वली है सबी लोग याद रखेंगे ठीक है अंगला बताना है दोस्तों आपको सुंदर बिलास किसका गरंत है सुंदर बिलास तो प्रश्निक्रमा गठा रहा है और दो सेकंड है बिलकुल आपको आसानी से ब अंगला बताना है दोस्तों निम्न मैंसे अस्ट छाप का कभी नहीं है अस्ट छाप को जो स्थापना हुई थी मैं आपको अभी गोस्टन पूछूंगा उसका वो अभी नहीं बता रहा हूं मैं आपसे तो निम्न मैंसे अस्ट छाप का कभी नहीं है बताना है अस्ट छाप जी भी है छीत स्वामी है लेकिन कौन नहीं है नावादास जिनकी रचना हमने पढ़िती कौन सी है भक्तमाल है ले नावादास जो है यह अष्ड छापते कभी नहीं है यानि कि आपका जो उत्तर है आप नम्बर बिलको सही हो जाएगा अब लोग कंप्यूज होते हैं दोस्त कुम्बन रास के गुरू कौन थे दोस्तों बल्लबाचार रामानंद कवीरदास या बिठलनात तो यहां पर बताना है फस गई न कैसेट कि बल्लबाचार के हैं कि बिठलनात के हैं तो दोस्तों एक चीज में आपको हिंट दे रहा हूँ कि अगर कुम्ब के मेले में जाना है तो क्या होने चाहिए, बल होना चाहिए, क्योंकि भीड इतनी रहती है, कि आपके अंदर अगर बल नहीं होगा, ठीक है कि भरत मिलाब की रचनाकार कौन है अब भरत मिलाब की रचनाकार बताना है दोस्तों आपको कौन है चार बिकल्प है और दो सेकंड भी आपको दिये जाते हैं फिर मैं आपको ट्रेक बताने वाला थोड़ी सी हिंट देता हूँ कि भरत का मिलाब किस से हुआ था किस से से हुआ था ना भरत का मिलाब इस्वर है ना स्री राम से हुआ था तो भरत मिलाब की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे भरत का मिलाब इस्वर से हुआ था तो इस्वर दास यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका ए है वो विल्कुत सही हो जाएगा ठीक है ऐसे ही याद हो जा और मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा है ना यहां पर दो चीजें हो रही है कि मैं आपको टेस्ट भी करवा रहा हूं और ट्रिक से याद भी करवा रहा हूं तो जल्दी से बताएं बंगला भासामरचेत रामकथा का नाम क्या है तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं लग रहा कि ब बंगला जिसमें आप क्या करते हो बास करते हो तो बंगला भासा मेरा चेत जो राम कथा होगी वो कौनसी होगी बास से किर्थी बास रामाइड है ना हमने याद कर लिया कि बंगला भासा का आया तो बंगला में हम क्या करते हैं बास तो किर्थी बास रामाइड यानि कि जो ब ब्रोधी कौन से संत कभी हैं थे तो चार बिकल्प हैं दो सेकंड भी आपको दिये जाते हैं दोस्तों तो अब एक चीज बताना दोस्तों कि सरंगार की ज़ूरत किसे नहीं होती आप बोलते ना कि खूपसूरत लोगों को सजने की ज़ूरत नहीं होती है है ना तो जो सुन्दर होते हैं उन्हें सरंगार की ज़ूरत नहीं है तो वो सरंगार का ब्रोध करेंगे की नहीं करेंगे करेंगे तो सरंगार रज के ब्रोधी कभी कौन होंगे जो सुन्दर होंगे यानि की सुन्दर दास और दानम्मर आपका बिलकुत सही हो जाएगा अब आप कभी नहीं भूलोगे दूस्तो अंगला बताना है दोस्तो संत काब का प्रधान रस कौनसा है संत काब धरा भक्तिगाल की जो संत काब धरा थी वो बताना है जिसे ज्यानमारगी साखा भी कहा जाता है अब इसका जो प्रधानरस है वो कौन सा है इस चार विकलफे दो सेकंड आपको बताना मैं आपको हिंट दे रहा हूं दोस्तो कि दुनिया में संत क्यों बनते हैं अदमी क्यों बनते हैं आत्म सांती के लिए कि मुझे आत्म सांती मिलेगी इस दुनिया की भाग दोड़ में कुछ नहीं रहा है तो संत काब धारा में संत बने व्यक्ति तो आत्म सांती के लिए तो संत काब का प्रधान रस होगा वो कौन सा होगा सांत रस है ना क्यूंकि ये सांती के लिए ही तो संत बने हैं तो आ नम्मर आपका बिल्को सही हो जाएगा ठीक है अब अंगला कोश्चन है दोस्तों कबीर को बाणी का डिक्टेटर कहने वाले आलोचक कौन थे तो कौन थे चार विखल्प हैं दो सेकंड में आपको अपना उत्तर बताना है और फिर मैं आपको हिंट दे रहा हूँ कि दोस्तों कबीर की बाणी थी ही एंसी कि उन्हें बाणी का डिक्टेटर एक बार नहीं हजार बार बोलो हजार बार बोलो तब भी वो बाणी की डिक्टेटर थे हजार बार बोलोगे तो हजारी प्रसाथ दोवेदी है ना बाणी के डिक्टेटर किसने बोला हजारी प्रसाथ दोवेदी ने क्योंकि वो बा कट्वेंड हैं आपके पास उत्तर भी आपको बताना है अगर बनता है तो कमेंट में उत्तर लिखते जाएगे आप अज्वल नील-मणी की रचनाकार दो तो एक बताना दोस्तों कि आप लोग पढ़ते ना कि जेओ जेओ बूड़े स्याम रंग त्यों त्यों उज्वल होए है ना तो क्या हो रहा है उज्वल रूप क्या हो रहा है रूप उज्वल हो रहा है तो उज्वल रूप हो रहा है तो उज्वल नील मणी की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे रूप गो सौमी है ना क्योंकि क्या हो रहा है रूप उज्जल हो रहा है ठीक है तो D नम्मर आपका विल्कुल यहां पर सही आंसर हो जाएगा है ना अंगला बताना दोस्तो बिसिस्टा दो इतबाद की प्रबर्तक कौन है चार विकल्प है चार में से एक कचेन करना है बिसिस्टा दो इतबाद की प्रबर्तक बताना है और मैं आपको बता दू कि इस संसार में बिसिस्ट कौन है कौन है बिसिस्ट राम है ना राम है ना तो बिसिस्टा दो इतबाद की कौन होंगे रामा नुजाचार यानि कि जो विकल्प नम्मर आपका एक है वो सही है यहाँ पर कहा कि सरसंसार में बिसिष्ट हैं कौन राम तो बिसिष्टा दो इतवाद के प्रवड तक कौन माने जाएंगे राम आनुजाचार ठीक है यानम्मर आपका विल्कु सही हो रहा है अगर दोस्तो वीडियो आपक कि रचनाकार कौन होंगी दो सेकंड में आपको उत्तर बताना है तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा यह रचना कई बार पूची गई है दोस्तों और आपको बता दूं कि अजमेर के राजा की प्रेम प्रसंग या बियोक से संबंदे थे हैं न और इसके जो रचनाकार है वो कौन है नरपती नाल है ना और मैंने आपको कई बार याद करवाया है कि पती कितने नहीं होते बीस नहीं होते एक होते हैं तो बीसल देवरासों की रचनाकार कौन होंगे नरपती नाल है ना नरपती नाल इस प्रकार से याद रखेंगे अब अंगला बताना हैं दोस्तों हिंदी का प्रिथम देनेक समाचार पत्र समाचार सुधा वर्षन की संपादक कौन थे समाचार सुधा वर्षन सबसे पहले तो ये चीज याद रखनी है कि ये हिंदी का प्रिथम देनेक समाचार पत्र था ठीक है और मैं आपको बता दूँ कि इ समाचार देखते हो तो सुन्धर सुन्धर समाचार है अपसे तो यह सँधा दो कैसी रहती है है ना सुधा यानि अमरत पर अमरत कैसी रहती है अमरत रहता है अपका कैसा सुन्धर तो स्याम सुन्धर सेन यह संपादक ते अठारा सु चुंगन में इसका प्रकासन हुआ था हिंदी का प्रतम दैनेक समाचार पत्र है और यह प्रकासन हुआ था कलकता से तो यह चीज भी आपको याद रखनी है दोस्तो अंगला है सुर्दास के गुरू का नाम क्या था अब सुर्दास जी आ गए यह वासलरस की समराट कही जाती है है ना दो सेकंड आपको याद बताती हैं दोस्तो फिर आपको बताना दो सेकंड में आप उत्तर बताएंगे और मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तो कि सूर्दास जो थे इन्होंने इतनी रचनाएं की लिखी हैं इतने दोहे लिखे हैं जिसमें बल होगा बही तो लिखेगा कि नहीं लिखेगा जिसमें बल होगा बही लिखेगा तो सूर्दास जी के गुरू भ बलवाचार और इन्होंने सूर्दास को इतना बल दिया कि इन्होंने बहुत बहुत दोहे लिखे और रामचंदर सुकल ने तो इन्हें वासल रस का क्या कह दिया समराट कह दिया और वासल और इन्हें दोस्तों कह दिया क्या कह दिया कि जो सूर्दास हैं वो क्या है वासल रस का कौना कौना गूमाए है ना इनके अलावा इस रस में इतनी प्रतिवा किसी में नहीं थी सूर्दास जी में और सूर्दास जी के जो गुरू थे वो कौन थे बल्लवाचार क्योंकि बल्लवाचार ने इतना वल भर दिया था सूर्दास जी में ठीक है तो आपका विकल्प न है कौन सा है कौन सा है चंद्रमा तो प्रतिविराज रासों के जो रचनाकार होंगे वो कौन होंगे चंद्रमा से आपका बनेगा क्या चंदबर्दाई चंदबर्दाई यानि कि जो आनम्मर है बिल्कुस सही है ये प्रतिविराज रासों के कौन है रचनाकार है हिंदी का प् अस्ट छाप के क्या थे अस्ट छाप में सामेल थे चत्रवुजदास अब एक चीज बता ना चत्रवुजदास के गुरु कौन होगे बैठे-बैठे फैलाती थे तो बेठ्थलात कौन होगे बिठ्ठलात याद रख लेना आनम्मर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा जैसे अस्ट छाप की स्थापना हुई आठ कभी अस्ट छाप में थे चार कौन थे बल्लबा चार केसे और चार थे किसके बिठ्ठलात के ठीक है उन बिठ्ठलात के सिस्थियों में चत्रवुजदास एक थे चत्रवुजदास ने बैठे बैठे बोजा पहला दी तो इनके गुरु का नाम हो गया बिठ्थलात इस प संदेश भेजना अब दूर नहीं हैं संदेश भेजना तो संदेश रासक की रचेता कौन हो जाएंगे अब दूर नहीं हैं से अब्दुर रह्मान अब दूर नहीं हैं संदेश भेजना तो अब्दुर रह्मान इसकी रचनकार है और इन्हें अद्दहमान भी कहा जाता है क नम्मर आपका बिल्कु साही होगा महापुरान की रचेता कौन है दोस्तो महापुरान अब एक चीज याद रख लिना पुरान है तो ठीक है आप पढ़ लो लेकिन महापुरान है तो उस पर पुस पर अरपित कर देना पुस पर cracking ही उस पुस्पधंट यानि कि जो आपका एक नम्मर है वो बिल्कुत सई हो जाएगा ठीक है पुस्पधंट है आपका बिल्कुत सई है अंगला पताना है दोस्तों अगर इतिहास का दर्सन करना है तो क्या होना चाहिए लोचन लोचन यानि कि आपके पास आप जो दर्सन करोगे आप लोचन से करोगे तो साहित का इतिहास दर्सन के लेकर कौन होंगे कौन होंगे नलिन बिलोचन यानि कि लोचन सर्मा तो आप लोचन से क्या करोगे दर्सन करोगे साहित इतिहास का तो सी नमबर आपका सा नमबर बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना दोस्तो हिंदी खड़ी बोली का प्रतम कभी कौन माना जाता है चार बिकल्पें और दो सेकंड में आप अपना उत्तर बताएंगे मैं आपको थोड़ी सी हिंट देता हूँ कि हिंदी का जो खड खड़ी बोली का प्रतम कभी अमीर होगा कि गरीब होगा अमीर होगा ना हिंदी खड़ी बोली का प्रतम कभी गरीब नहीं होगा वो अमीर होगा है ना तो कौन हो जाएंगे अमीर खुसरो हिंदी खड़ी बोली का प्रतम कभी अमीर ही होगा तो अमीर खुसरो ठीक है इस याद रखेंगे अब दोस्तों आपको बताना धोला मारूरा दूहा के रचेता कौन है चार विकल्प है चार में से चैन करना है और मैं आपको हिंट दे रहा हूं और दो सेकंड में आप उत्तर बताएंगे और आपको यह सा नहीं लग रहा दोस्तों कि धोला मारूरा दोहा त भही धोल बजाएगा है ना तो धोला से धोल और धोला मारूरा दूहा के जो रचनाकार हो जाएगे वो कुसल लाव क्योंकि जो कुसल होगा भही धोल बजाएगा यानि कि आपका जो बिकल्प नमबर भी है वो बिल्कुत सही हो जाएगा अब यहाँ पर कलोल कभी अगर इस कोकेल किसे कहा जाता है दोस्तों जल्दी से बताना है दो सेकंड में आप अपने उत्तर का चैन करेंगे कई बार एकजाम में पूछा गया मैथिल कोकेल किसे कहा जाता है अमीर खुसरो को विध्यापती को दामो दर को या फिर लक्षमी धर को तो दोस्तों एक चीज बताना ज तो वो कोकल के जैसा बोलेगा मीठा बोलेगा आप बोलते ना किसी किसी की आवाज इतनी मीठी होती कि सर इसकी आवाज तो बहुत मीठी है बिलकुल कोकल जैसी है ना तो जिसमें बिद्या होगी बहुत मीठा बोलेगा कोकल जैसा तो मैथल कोकल किसे कहा जाएगा जिसमें ब पताका और दूसरी है इनकी किरती लता ठीक है और तीसरी है इनकी पदावली ठीक है ये आपको याद रखना है अब दोस्तों ये जो पदावली रचना है ये किसमे है मैथली में है कौन सी भासा में है ये मैथली भासा में है ठीक है और इनकी जो किरती पताका और किरती लता ह ये अब हट भासा में है तो इनको भी आपको याद रखना है ठीक है अंगला देख लेते हैं परमाल रासो की रचनाकार कौन है दोस्तों परमाल रासो अब परमाल रासो को दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आला खंड भी कहा जाता है क्या कहा जाता है आला खंड और आपने कि रचेता कौन होंगे जगनेक और ऐसे भी याद रखें जैसे परमाल यानि कि दूसरों का माल दूसरों की जो सामगरी है उसको अगर चोर चुराते हैं तो क्या करते हैं जगते हैं रात में जगते हैं तो भी जगनेक आपका अनमर बिल्कुछ सही हो जाएगा परमाल को चु काब है यह साभी question पूछ लिया जाता है तो य बटाना दोस्तों अब आप मोवाइल में क्या भेजते हो कभी- कभी- कभी संदेश लासक जो काब है एक कौनसा होगा खंड काब काब जाल रख लेंगे संदेश खंड हो गया खंडत हो गया तो खंड काब है ना अब्दुर्रह्मान का यह जो है कि रंत माना जाता है कि कामाईनी की रचनाकार कौन है अब आपको बताना है चार सेकंड आपको दिये जाते हैं कामाईनी की रचनाकार आपको बताना है तब तक मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि आप किसी भी प्रकार की कामना करने कहां जाते हो कहां जाते हो कामना करने संकर जी के पास जाते हो बोलते हो भगवान मेरी कामना मेरी मनो कामना क्या कर देना पूर्ण कर देना मुझे एकजाम पास करवा देना कामना करने जाते हो न तो कामना से होगा कामाईनी और कामना करने जाते हो संकर जी के पास तो कामाईनी जो महाकाब होगा वो किसका होगा किसका होगा जैसंकर परसाद यानि कि जो बिकल्प नम्मर एक है वो आपका बिल्कुस सही हो जाएगा और जैसंकर परसाद छाया बाद की प्रवरता कमाने जाते हैं आपको पता है ठीक है याद रख लिना है ना और दोस्तो यह जो कामाईनी है यह इनका महा काब है और इसमें कितने सर्ग हैं तो इसमें 15 सर्ग माने जाते हैं ठीक है यह चीज भी आपको याद रखना है कामाईनी में कितने सर्ग है 15 सर्ग है ठीक है अंगला कोश्चन देखते हैं तुलसी दास किसकी रचना है दोस्तो अभी तक अपने नाम सुना होगा तुलसी दास है ना कभी सुन लिया आपने कभी का नाम लेकिन अब रचना का नाम भी तुलसी दास क्या वात है तो जल्दी से आपको बताना है यह रचना किसकी है और आपको पता है दोस्तों कि जो तुलसी दास कभी हुए है वो क्या थे हिंदी साहित में सूर के समान थे क्योंकि उन्होंने ऐसा महाकाब दिया है जिसने पूरे हिंदी साहित को क्या कर दिया भक्ती मैं बना दिया है ना भक्ती काल को तो सुरन योग कहलवाई दिया है और जो तुलशिदास हैं वो क्या थे सूर के समान थे तो तुलशिदास रचना किसकी होगी सू तो नीला चांद किसकी रचना है नीला चांद किसकी रचना है तो आपका विल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा आपको पता है कि संकर जी जो होते हैं सियो जी जो होते हैं उनके सिर पर यहां पर देखो क्या है चांद है चांद और चांद कैसा है नीला चांद किसके मस्तिस्क है तो नीला चान रचना किसकी होगी किसकी होगी श्योपर साइं है क्या né कि वैकल्स नम्बर है वो बिलकुर्बस हो जाएगा अब गभी आप से पुญचे जाएगा आप कभी के नीला चायंत तो सिउग जी के aboard कि São लाल बैठा है दरवार में मेरा लाल बैठा है तो राग दरवारी किसकी रचना होगी स्री लाल की होगी कि रामचंद्र सुकल की होगी आपने देख दिया ना कि दरवार में कौन बैठा है लाल बैठा है तो स्री लाल सुकल यानि कि जो आपका विकल्प नमबर एक है वो बिल याद भी होता जाएगा, अब एक चीज बताना दोस्तों कि आपको सबसे प्रिये क्या है, क्या है प्रिये, आयोध्या, आयोध्या आपके लिए बहुत सबसे प्रिये है क्योंकि राम की जन्म भूमी है, आयोध्या आपके लिए प्रिये है, ठीक है, है की नहीं है, कमेंटों बता देना सभी को प्रिये है तो प्रिये प्रवास किसकी होगी अयोध्या से उपाद्या हरियोद की ठीक है तो याद रख लेना प्रिये क्या है अयोध्या तो प्रिये प्रवास खड़ी बोली का प्रथम महा का अब माना जाता है है ना प्रिये प्रवास अयोध्या से अब आपसे कहा जाए कि आप कितनी नाव में कितनी बार बैठे चिर अइस बिकल्ब अ है वो बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है प्रियोगवद के इस रेश्ट कभी माने जाती हैं दोस्तों अग्गे जी ठीक है नेक्ष्ट बताना है आपको असोक के फूल किसकी रचना है चार बिकल्पें असोक के फूल बताना है और मैं आपको बता दूँ कि दो सिकंड में आप अपने उत्तर का चेहन कर लेना और जो असोक के फूल है दोस्तो चित्र में भी आप देख रहे हैं कि असोक एक फूल फू किस की हो जाएगी किस की होगी हजार फूल होगे तो हजारी परसाद दुवैदी यानि जो बिकल्पख नमडर आपका आ है वो बिलकुस सही हो जाएगा ठीक है अब अंगला बताना है दोस्तो जू ही कि कली रचनाकार कौन है जूही की कली की रचनाकार ये दोस्तों पिर्थम छंद मुक्त रचना मानी जाती है ठीक है और जब जूही की कली है जूही की कली है तो ये कली कैसी होगी नराली ही होगी है ना नराली ही कली होगी छंद मुक्त रचना है और ये जूही की कली नराला जी की आ नम्मर आपका बिल्कु सही होगा ठीक है एक रांती करी कभी कहे जाते हैं दोस्तों चायावाद के चार आधारस तंबों में प्रमोकिस्तान रखते हैं नराला जी सूर का अंतरपाटी नराला तुलशी रास इनकी रचना हम पढ़ चुके हैं पहले नदी के दीप रचना कि इसकी बताना है दोस्तों हमने पढ़ाता पहले कि कितनी नाव में कितनी बार आपने बताया सर अग्ये अब मैं बोच रहा हूँ आपसे कि नदी में कितने दीप होती हैं नदी में कितने दीप होंगे तब भी आप बोलोगे सर मुझे नहीं पता अग्ये है ना अग्ये तो कोठरी की बात अग्गे तो नदी के दीप अग्गे यानि आनम्मर आपका बिल्कुल सही होगा next माटी की मूर्तें किसकी रचना हैं दोस्तों माटी की मूर्तें आपने देखा होगा दोस्तों कि ब्रक्षों के नीचे माटी की मूर्तें रखी रहती हैं, उसकी हम पूजन करते हैं, रखी रहती की नहीं, ब्रक्ष के नीचे माटी की मूर्तें रखी हैं, उसकी पूजन करते हैं, तो माटी की मूर्तें जो रचना है वो किसकी हो जाएगी, किसकी होगी, ब्रक्ष के नीच माटी की मूर्तें रखी हैं तो माटी की मूर्तें राम ब्रक्ष बेनिपुरी निसा निमंत्रन की रचनाकार कौन है दोस्तों निसा निमंत्रन बताना है चार विकल्प है और चार का उत्तर आपका क्या हो जाएगा जल्दी बताना निसा मतलब आपकी होती है क्या रात्री साम के समय आप क्या करोगे बच्चों का निमंत्रन आपको करना है बच्चन का निमंत्रन कर लो बोले साम के समय निसा के समय बच्चन का निमंत्रन कर लो बच्चों का निमंत्रन कर लो तो निसा निमंत्रन की रचनाकार कौन होंगे हरीबंस राय बच्चन हरीबंस राय बच्चन यानि कि जो एक नमबर है वो आपका बिल्कुत सही हो जाएगा ठीक है आ नमबर नेक्ट बताना है दोस्तो गुनाहों का देउता किसकी रचना है गुनाहों का देउता यानि कि गुनाहों का देउता इतने गुनाह किये इतने गुनाह किये कि वो क्या बन गया गुनाहों का द काई की सरण में आएगा जब अधिमी बहुत तारे गुनाह कर लेता है तो फिर बोलता है यार की अब तो धरम की शरण में जाएँ धरम की सरण में जाए आजाए तो गुनाहों का देवता की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे धरंबीर भारती यानि कि जो एक नंबर है वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा आ नंबर ठीक है अंगला कोस्चन देखते हैं दोस्तों सखाराम बाइंडर सखाराम बाइंडर की रचेता कौन है सखाराम बाइंडर और चार विकल्पें दो सेकंड में आप अपना उत्तर बताएंगे और दोस्तों आपको पता है कि जो तेंदुलकर साब थे सचिन तेंदुलकर साब थे जब तक वो खेलते थे क्रिकेट टीम में अपने सारे सभी साथियों को बिल्कु सखा की तरह रहते थे कैसी रहते थे सखा की तरह रखते थे कौन तेंदुलकर तेंद सियात कर लेंगे, आनम्बर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा, ठीके, अंगला बताना है दोस्तू आपका बंटी कि रचेता कोन है, आपका बंटी कहां गया है, भंदारे में गया है, तो आपका बंटी कि रचेता कोन होंगे, कौन होंगे मन्नु भंडारी आपका बंटी भंडारे में गया है तो मन्नु भंडारी यानि कि जो आपका आ नम्मर है वो बिल्कु सही हो जाएगा मन्नु भंडारी आपका बंटी इनकी रचना है संस्कृति के चार अध्याय की रचीता कौन है संस्कृति के चार अध्याय दोस्तों एक चीज बताना संस्कृति के चार अध्याय या फिर संस्कृत के चार अध्याय और संस्कृत के चार अध्याय हमें रात में नहीं पढ़ना है कब पढ़ना है दिन में पढ़ना है, संस्कृत के चार अध्याए दिन में पढ़ना है, तो यह रचना किसकी हो जाएगी, दिन से दिनकर, है ना, रामधारी से दिनकर, क्योंकि संस्कृती के चार अध्याए हमें दिन में पढ़ना है, तो दिनकर साब, ठीक है, दोस्तों अंगला बताना है, राग गोविंद के रचनाकार कौन है एक रचना आती है दोस्तों गीत गोविंद एक आती है राग गोविंद तो याद रख रहे ना गीत गोविंद के किसने गाये हैं जैद्यों ने और सबसे जादा राग किसी को था गोविंद से क्रश्न ते तो वो किसको था मीरा भाई को किसको था राग था किसको मीरा भाई को यह यहां कनफ्यूज होते हैं सभी लोग है ना राग था मीरा भाई को है ना और गीत गाये हैं किसने जैदियों ने तो जैदेव की कौन सी थी गीत गोविंद गीत गोविंद जैदेव की थी और राग गोविंद जो रचना है वो मीरा भाई की है ठीक है तो याद रख लेना क्योंकि मीरा भाई को राग था कशन से सबसे जाना तो राग याद रख लेना राग से मीरा भाई ठीक है अगला बताना है दोस्तो सेबा सदन की रचेता कौन है सेबा सदन अब एक चीज बताना दोस्तो आप जिससे जादा प्रेम करते हो उसी की सेबा करोगे है ना कि नहीं करोगे आप जिससे प्रेम करते हो सेबा भी उसी से करोगे सेबा भी उसी की करोगे चाहे आपके मम्मी से पापा से करते हो समाज में जिससे भी आप करते हो उसकी आप सेबा जरूर करोगे क्या करोगे सेबा करोगे इस सेबा सदन उपन्यास है सेबा सदन कर्म भूमी गबन गोदान है ना निर्मला इस सारी की सारी रचनाए है ना किसकी है प्रेम चंद जी के उपन्यास है इनको याद रखेंगे प्रेम चंद जी आ नम्मर बिल्कुत सही हो जाएगा अब आपको बताना है सबासिर गयहू कहानी किसकी है सबासिर गयहू दोस्तो अगर आप किसी से प्रेम से मांगोगे प्रेम से मांगोगे की सबासिर गयहू दे दो तो आपको सबासिर गयहू मिल ज तो सवासेर ग्याहूं का कैसे मांगना है प्रेम से मांगना है तो सवासेर ग्याहूं कहानी किसकी होगी प्रेम चंद यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका आ है वो बिल्कुछ सही हो जाएगा प्रेम चंद जी की हो जाएगी नेक्स दोस्तों बैदे ही बनवास बैदे ही चुकल की थी अब बैदे ही बनवास तो किसको हुआ था बनवास अयोध्या की राजा राम को क्या हुआ था बनवास हुआ था तो बैदे ही बनवास किसकी रचना होगी अब बनवास तो आ रहा है सीधा सीधा है कि बनवास हुआ था अयोध्या की राजा राम को तो बैदे ही प्रिये प्रवास इनका एक महाकाब है वो भी खड़ी बोली का है और हिंदी का खड़ी बोली का प्रतम महाकाब है प्रिये प्रवास हरियोद जी का याद रखेंगे महाबीर प्रसाद दुबेदी के नाम पर दुबेदी जी का दुबेदी युग का नाम पड़ा था तो ये याद रखना है ठीक है 20 में साहिनी की एक रचना है दोस्तों तमस याद रख लेना 20 में साहिनी की एक रचना तमस है सुमित्रा नंदन पंत इनकी अगर बात करें दोस्तों यह चाया वाद के आधार स्तंबों में से एक माने जाते हैं सुमित्रा नंदन पंत जी अंगला बतान दोस्तों जब आप पड़ाई करते हो और आप पुस्तक लेते हो आप रजिस्टर लेते हो नोट्स बनाते हो तो सबसे पहले प्रष्ट पर किसका चित्र होना चाहिए भगबती का किसका भगबती का बोले हमने चित्र का लेखा किया है पहले प्रष्ट पर तो किसका होने चाह बर्मा और विकल्प नमबर जो आ है वो आपका विल्कु सही हो जाएगा ठीक है इस प्रकार से हमें याद करना है दोस्तों है ना हमें रचनाय याद नहीं होती मुझे पता है बहुत सारे लोग बोरते हैं सर रचनाय याद नहीं होती है अब कमेंट में बता देना कि रचनाय याद करवाएंगे भविस्यत कहा कि रचनाकार कौन है अब आपको उत्तर बताना है फटाक से चार सिकंड में आप उत्तर बताएंगे कौन सा ओफ्सन लॉक कर दिया जाए तो आपने बिल्कु सही आंसर बताया है क्या है धन पाल अब यहां पर दोस्तों आया है ध धनका संचय करते हैं भविस्त के लिए आप भी भविस्त के लिए धनका संचय करते हैं मैं भी भविस्त के लिए धनका संचय करते हैं तो भविस्त कहा रचना किसकी हो जाएगी धनका संचय करते हैं तो धनका संचय करते हैं तो धनपाल है ना अब कभी नहीं भूलोगे रचनाकार कौन है चार विकल्फ है चार सेकंड आपके पास है तो आपका विल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों सही बताया है आपने विल्कुल दामोदर सर्मा है ना दामोदर सर्मा से आपका कैसे याद रखोगे दोस्तों दामोदर से आपका बनेगा दमदार क्या चलते रहते हैं प्रक्रण चलते रहते हैं विबिन प्रिकार की उक्ति व्यक्ति करते रहते हैं तो इनके प्रक्रण चलते ही रहते हैं किनके दमदार व्यक्तियों के तो उक्ति व्यक्ति प्रक्रण प्रक्रण किसके चल रहे हैं वो धर्म दमदार व्यक्ति के चल रहे हैं तो पाहुड से आपको नहीं लग रहा कि पहाड की बात हो रही है और पहाड की बात हो रही है तो दोस्तों पहाड कहां पाई जाते हैं बनों में है ना और बनबास किसे हुआ था किसे हुआ था बनबास राम जी को हुआ था और ये पहाडों पर घूमते हुए जा रहे थे बन मे तो पाहुड दोहा की रिचनाकार कौन होंगे कौन होंगे राम आएंगे तो राम से है है ना राम आएंगे यह आगए राम तो राम से है पाहुड दोहा की रिचनाकार है अब आप कभी नी पूछ भूल चकते बोले पाहड दोहा जी पाहड की बात कर रहे हैं तो पहाड पर तो राम जी गयती यानि की राम से हैं ठीक है इस प्रकार से आएंगे अंगला बताना दोस्तो स्राप का चार की रिचनाकार कौन है स्राप का चार चार सेकंड में आप अपने उत्तर का चेन करके कमेंट में लख देंगे और मैं आपको छोटी सी हिंट दे रहा हूँ कि जब आप देव के पास जाते हैं कोई भी देव के पास जाते हैं भगवान के पास जाते हैं तो आप क्या बन के जाते हो स्रावक बन के जाते हो सेवक बन के जाते हो कि भगवान मुझे भी सेवा का मौका दो सेवक बन के जाते हो स्रावक बन के जाते हो तो स्रावक का चार रचना किसकी होगी किसकी होगी क्योंकि देव के सामने हम स्रावक बन के जाते हैं और देवसेन आपका बिलकुस सही हो जाएगा और दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो स्रापका चार है ये हिंदी की प्रिथम रचना मानी जाती है है ना 933 इस भी इसका रचना काल माना जाता है ठीक है सबी लोग याद रखेंगे और देवसेन की हमने याद कर ली स्राप दोहा कोस है ना और रामसें की पाहड दोहा ये तो आपको याद है नेक्स है वर्न रतनाकर के रचनाकार कौन हैं दोस्तों मैंने आपको कई बारे आत करवाया है कि वर्न रतनाकर यानि कि आपको वर्न की बात हुई है तो वर्न जो होते ना अपने आनार का आम का अपने प पढ़ना वर्णों को नहीं तो आ अनार को उलू का बोल दो इसलिए वर्णों को जोती में पढ़ना है तो वर्ण रतना करके रचना कार कौन होगे जोती में पढ़ना है तो जो 308 ठीक है वर्ण रतना करके अब आप कभी नहीं बोलेगे मैं बोलेगे वर्ण रतना करके रचन बताना है दोस्तों अब एक चीज बताना दोस्तों कि जो आप भ्रहन से सब्द का प्रियोग करेगा उसको आप भ्रहन से सब्द का पहले से पता होगा जब तो उसने प्रियोग किया अब जिसको कोई चीज पता नहीं है वो कैसे प्रियोग करेगा तो आप भ्रहन से सब्द का पहले से पता था इसलिए प्रियोग किया पता से आपका क्या वने या पतंजली क्या वनेगा पतंजली तो अपब्रंस सब्द का पतंजली को क्या था पता था तो इन्होंने क्या कर दिया अपब्रंस सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया इन्होंने यानि कि आपका जो आनम मर है वो बिलको सही हो जाएगा ठीक है ऐसे याद रखेंगे अंगला बताना दोस्तों अपब्रेंस को आभीरों की भासा किसने कहा है आपको बताना है चार सेकिन में आपको बताएंगे अब दोस्तों एक बार अपब्रेंस में सोचा कि यार मुझे कोई भी कुछ भी बोलता रहता है आभीरों की भासा कहीं ये भासा कहीं बिगडी हुई भासा अब जो बोलेगा तो क्या मिलेगा दंड मिलेगा अगर कोई आभीरों की भासा मुझे बोलेगा तो क्या मिलेगा दं है ना कहा कि आवीरों की भासा अगर बोला तो क्या मिलेगा दंड तो आवीरों की भासा किसने बोला दंडी ने ठीक है अप व्रंस को दंडी है ना याल रख ले ना आनमर आपका बिल्कुस सही होगा किस विद्वान ने अप व्रंस को देश भासा माना देश भासा किसने माना चार बिकल्ब में से चैन करना है दोस्तोर मैं आपको बता देता हूँ कि जो देश का बेटा होगा देश का सन होगा उसे ही देश का माना जाएगा कि नहीं माने जाए कि जो बेदेश का आ रहा उसे देश का मान दिया जाए जो देश में पैदा हुआ होगा जो देश का सन होगा जो देश का बेटा होगा उसे ही देश का कहेंगे तो अपवरंस को देश भासा जो कहा है इन्होंने सोचा कि यार ये तो हमारे ही सन है है ना यहीं उत्पन हुआ है तो सन मतलब गिरियर सन है ना गिरियर सन इन्होंने देश भासा कहा है कि अपवरंस की जन में यहीं हुआ है कहा हुआ है यहीं हुआ है इसलिए क्या है देश भासा है यहीं की क्या है सन है सन ठीक है तो ग्रियर सन ग्रियर सन साब के बारे में आपको पता है कि इनका एक ग्रंत है modern vernacular literature आफ हिंदोस्तान ठीक है और एशियर्टिक सॉसाइटी आफ वंगाल के निरदेशन में प्रिकासित हुआ था है ना Modern Brandakuler Literature और दोस्तों एक प्रस्ण और पूचा जाता है कि जो है जो ग्रियर संसाब है सर्व प्रथम जो काल भी भाजन का प्रियोक किया प्रियास किया किस ने किया तो ग्रियर संसाब तो आप लोग बिविन प्रकार के कार करते हो और उनमें आपको अबदी मिलती है क्या मिलती है अबदी और घरबारे आपसे बोलते है कौन सी अबदी मिली कौन सी अबदी मिली या अबदी कौन सी ली अबदी कौन सी ली तो अबदी का अननाम क्या होगा कौन सी ली मतलब कौन अब्दी कौन सी ली? अबदी गिरंत है? अबद विलास किसकी रचना है? अबद विलास आप लोगने वह एक गीत सुना होगा दूस्तो एक गीत है बुन्देल खंड का की बना की अबद पूरी ससुराल बरात को को जहरे एक आपने गीत सुना होगा अबद से क्या हो जाएगा अबद का लाल अबद का लाल तो अबदी गरंत है अबद बिलास और अबद बिलास की जो रचनाकार होंगे वो कौन होंगे ल लाल दास क्योंकि अवद का लाल है ना तो याद रखना अबदी गरंत है अवद बिलास अवद बिलास की रिशनकार है लाल दास सबी को याद रखें कभी बूल ला नहीं अगर भूल गए तो एक बार वीडियो फिर से देख लेना राम काब परमपरा की सरप्रमुक भासा है तो कौन सी है दोस्तों आपको पता है कि राम को भी क्या मिली थी अबदी मिली थी बोले आप 14 वर्स के बनबास को जाओगे है ना और इनको अबदी मिल गई 14 वर्स की तो अबदी मिली तो राम काब परमपरा की जो सरप्रमुक भासा होगी वो कौन सी होगी कौन सी होगी अ ठीक है याद रख लेना राम काब परंपरा की सबसे जो प्रमुक भासा है वो कौन सी है अबदी है और आपको पता है कि राम काब धारा के जो स्रिष्ट कभी है वो कौन है तुलसी दास जीव ठीक है और तुलसी दास ने दोस्तों सबसे पहले अबदी भासा का प्रियोग किय और आपकी जो रामचरितमानस है महाकाब है ठीक है स्रिष्ट महाकाब है रामचरितमानस और दुनिया में अगर सरबज देख जो टीकाइं लिखी गई तो वो रामचरितमानस की लिखी गई और रामचरितमानस की जो भासा है वो अबदी भासा है ठीक है ये चीज भी याद है और बाद में तुल्शी रास ने ब्रज भासा का भी प्रियोग किया है बने पत्री का कश्ण गीता वली है ना इन रचनाओं में क्या किया है ब्रज भासा का प्रियोग किया है लेकिन राप का परंपरा की जो सरम प्रमुक भासा है वो अब दी ही है जिनका जो जीता जाकता उधारन रामचरित माना से ठीक है ब्रजभासा का उदय माना जाता है तो कब से माना जाता है दोस्तों अब आप लोग कहते हैं कि हमें ब्रज जाना है कनईया की जन्म भूमी जाना है कनईया जी के दर्सन करनी जानी है इस प्रकार से बोलते न है न तो ब्रज अगर जाना है आपको तो अब भूल जाना की 2-5 रुपे में पहुंच जाओगे अब सीधे 1000 लगेंगे आपको कितने लगेंगे 1000 लगेंगे तो ब्रज भासा का उदय कब होगा कब होगा 1000 ECB के आसपास ब्रज भासा का उदय माना जाता है यानि कि आपका जो बिकल्प नमबर एक है वो बिलको सही हो जाएगा एक नमबर ठीक है अंगला प्रशने देखते हैं दोस्तो पस्चमी हिंदी का विकास अप भ्रंस के किस रूप से हुआ है यह दोस्तो हम आपको आज पूरी अच्छी से बता रहे हैं है ना पस्चमी हिंद गुजरात में आपको पता है सेर बहुत हैं सेर बहुत हैं पस्चमी राज यह गुजरात और गुजरात में सेर बहुत हैं तो पस्चमी हिंदी का जो बिकास माना जाएगा वो काई से माना जाएगा सेर से सौर सैनी है ना सौर सैनी आप भ्रंस से कौनसी निकली पस्चमी हि ठीके याद रख लेना है है ना स्वर्सन या ब्रणसि पश्चमी हिंदी आई और मागदी से कौनसी आई मागदी मागदी से आई दोस्तों आपकी कौनसी बहारी का बंगला औरा असमिया में इसका एक कोड़ है भो आपको याद रखना हैं बहारी का बहारी का बंगला उड़ा असमिया में बंगला उड़ा असमिया ठीक है यह याद है आपको और होगा तो बहारी से बहारी हिंदी ठीक है और बंगला उड़ा से उड़िया और असमिया है ना यह जो है यह काई से आई मागदी से आई है ना तो याद रख लेना है मगद में बहारी का बंगला उड़ा असमिया मगद से बन जाएगा आपका मागदी है ना और बहारी हिंदी बंगला उड़िया और असमिया ये सभी कौन से निकली है मागदी से है ना और पस्चमी हिंदी से सौरसेनी से पस्चमी हिंदी ठीक है याद तो ये तो हो गई आपकी, इनसे निकलने बाली भासा है, फिर दोस्तो आपको पश्चमी हिंदी से भी पढ़ना है, पश्चमी हिंदी से जो निकली, आपकी निकली कौन कौन सी, पश्चमी हिंदी की बात करें, तो आपकी निकली दोस्तो गुजराती, कौन सी निकली, गुज राजस्थानी है ना स्वरी राजस्थानी गुजराती और पस्चमी हिंदी ठीक है यह निकली आपकी काई से सौर सेनी से तो आपको याद रख लेना है सौर सेनी से पस्चमी हिंदी गुजराती और राजस्थानी ठीक है और पस्चमी हिंदी से जो निकलने वाली थी उनका भ और इस प्रकार से आपको याद रख लेना ये पच्चिमी हिंदी की भासाएं हैं है ना गुजराती और राजस्थानी आपकी ये अलग है राजस्थानी की भी है आपकी मेवाती है है ना जैपुरी इस प्रकार से आपको राजस्थानी की भी है फिर आपकी पूर्वी हिंदी आती है दोस्तो, तो पूर्वी हिंदी की आपकी कौन कॉंसी हैं, मैंने कोड बनाया था, अब 36 गडी, आसे अबदी, बा से बगेली, और 36 गडी से 37 गडी, है ना, तो अब 36 गडी ये पूर्वी हिंदी की हैं, पस्च्चिमी हिंदी की कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी के पास ठीक है तो इसका कोड हो जाएगा और मगद में बहारी का बंगला ओड़ा समीया में ये मागदी का हो जाएगा वो ब्राचल से सिंधी निकली है ठीक है इसको हम आपको जब विवस्तित पढ़ाएंगे एक वार हिंदी की कौन से क् प्रस्ण यहां से आपके बन जाते हैं तो आपको याद हो जाएगा ठीक है अब आपको बताने राधा माधा वस्त की रचनाकार कौन है राधा माधा विलास की रचनाकार अब दोस्तों आपको नहीं लग रहा कि राधा और माधा विलास की रचनाकार कौन होगे जय की है तो जयराम जय की है तो जयराम राधा माधा विलास की रचनाकार जयराम यानि सी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा यहाँ पर अंगला question है दोस्तो इसनेह लीला की रचनाकार कौन है अब इसनेह लीला की बात आई है तो आपको पता है कि स्रश्टी की रचेता कौन है विश्णू स्रश्टी की रचेता विश्णू और विश्णू जी अपनी जो स्रश्टी है स्रश्टी की एक एक जीव से स्नेह करते हैं सबी से इसने करते हैं कौन विश्णु जी तो इसने लीला की रचनाकार कौन होंगे विश्णु दास ठीक है इसने लीला की रचनाकार विश्णु दास यानम मर आपका बिलकु सही हो जाएगा अंगला बताना दोस्तु रानी केतकी की कहानी की रचनाकार कौन है बहुत ही बढ़िया है उदैभान्चरित इसे कहा जाता है ठीक है इसका दूसरा नाम है उदैभान्चरित रानी केतकी की कहानी है ना और दोस्तु आपको पता है कि रानी केत्की की कहानी इंसाने ही नहीं अल्ला ने भी सुनी रानी केत्की की कहानी इंसाने ही नहीं अल्ला ने भी सुनी तो इसकी रचनाकार कौन होंगे इंसा अल्ला खां है ना इंसा अल्ला खां याद रख रहे ना, रानी केतकी की कहानी इंसाने ही नहीं, अल्ला ने भी सुनी तो इंसाल लाखा, हिंदी साहत का दूसरा इतिहास की रचनाकार कौन है, दूसरा इतिहास की रचनाकार बताना है दोस्तों, और चार सेकंड में आप अपना उत्तर का चैन करेंगे, और मैं काम ठोड़ी है दूसरा साहत लिखना तो हिंदी साहत का दूसरा इतियास कौन लिखेंगे उत्तर आप को भी बताना है कौन लिखेंगे डाक्टर बच्चन से हैं याद रख लेना है थोगा आतियास है । किसका है सुमन राजे का और आपने देखा होगा दोस्तों कि जो सुमन मतलब होता है क्या फूल और फूल किसी को आधा नहीं दिया जाता नहीं तो कहा कि फूल लिया है आधा इसको दे दो और आधा उसको दे दो ऐसा होता कहीं नहीं होता तो सुमन राजे का क्या है हिंदी सा usanid की भूमिका भी है हिंदी साहित की भूमिका याद रखेंगे सबी लोग हिंदी साहित का अध्वाव ऑंब्यका house ना रामचंट्स उक्रत का तो एडwości ह데काशग़ lists पूचा जाता की रखनाकार कौन है और दोस्तों चार सेकंड में आप अपना उत्तर तो चैन करेंगे और मैं आपको बता दूँ कि कीर्थी कब फैलती है कोई ब्यक्ति मूरक है और कोई बिद्यावान है तो किसकी कीर्थी फैलेगी बिद्यावान की फैलेगी जिसमें बिद्या है उसी की कीर्थी फेलेगी तो कीर्थी लता की रचनाकार कौन होंगे बिध्यापती है ना और दोस्तो इस कीर्थी में इन्होंने क्या किया था राजा कीर्थी सेंकी या सुगाथा का वरनन किया था है ना और विद्यापती की ये तीन रचनाएं प्रमुक मानी जाती हैं दोस्तों, इनकी एक रचना है पदावली, पदावली जो है इनकी मैथली में रचना है, ये पूछी जाती विद्यापती की कौन सी रचना मैथली में है, तो इनकी जो पदावली है ये मैथली में है और इनकी क महा कभी है Augen अभीमान मेरूं के से कहा जाता है दोस्तों आपको पता है कोई कोई अद्मी के पास जब धन बहुत हो हो जाता है कोई अच्छी संपत्ति हो जाओने अभीमान हो जाता है अभीमान हो गया अंकार हो गया है ना ऐसे ही पुस्प ने कहा कि मुझे तो देवताओं के ऊपर चड़ाया जाता है मेरी तो माला बनाई जाती है तो पुस्प को क्या हो गया अभीमान हो गया तो अभीमान म को पूरती बोद की रचना कौन है कुमार पूरती बोद अब चार विकल्फ हैं दो सेकंड आपके पास हैं और आपको पता है दोस्तु कुमार आ रहा है यहाँ पर कुमार तो आज कल के जो कुमारी लड़का रहे हैं ते कुमेर कुमारी लड़का है ना आज कल के जो कुमार हैं वो सौमरस का प्रियोग बहुत कर रहे हैं काई का प्र कौन होंगे संब्रओν सूरी है ना क्योंकि कुमार लोग संब्रस् प्रियोक्ट कर रहे हैं इसलिए कुमार प्रिटि Bachelor सूरी यैनि वेगलप रापका ए वह बिलकुस सई हो जाएगा कि स्थापना किसने की ती यहनल दोस्तों दोस्तों जोर्ओं कर bijकल्पtrs छैन बल्लबाचार है ना सरहपा की एक रचना है दोहा कोस ठीक है है ना सभी को पता है दोहा कोस है सरहपा की रचना और आपका उत्तर हो जाता है स्री संपरदाई की क्या हो जाता है रामा नुजाचार है ना रामा नुजाचार और दोस्तों आपको पता होगा कि देश के कौने हम क्या बोलते हैं सिरी फिर क्या लगाते हैं राम क्या करते हैं सिरी राम तो सिरी संप्रदाय के साथ हमने राम जोड़ दिया तो सिरी संप्रदाय के कौन होंगे रामा नुजाचार सिरी राम है ना तो रामा नुजाचार सिरी संप्रदाय के रामा नुजाचार ठीके इन्होंने बैस्णाव धर्म का क्या किया पर चार प्रसार किया रामानुजाचार ने ठीके यह चीज याद रखनी है दोस्तों आपको बताना है प्रबंद चिंतामणी के रचनाकार कौन है प्रबंद चिंतामणी तो दो सेकंड में आप अपने उत्तर का चैन करेंगे और इसमें बिविन प्रकार के मेरू यानि परबत हैं है ना परबत सिकर है ना हमने बिविन प्रकार के तो हमें क्या करना है परबत सिकरों का मेरू का क्या करना है प्रबंद करना है तो मेरू की हमें चिंता करनी पड़ेगी जैसे हमारे लद्दाक का पठार है लद्दाक के होंगे मेरू तोंग ठीक है याद रखेंगे आनम्मर आपका बिल्कुस सही है रोडा कभी की एक रचना है कौन सी राउल बेर राउल बेर है दोस्तों और अपना प्रस्ण है वो क्या है उसको देखते हैं आप विर्टिविराज रासों की रचना बिधान में सरवादिक बिबादा इस पदपक्ष कौन सा है दो सेकंड में आप अपने उत्तर कचेन करेंगे और आपको पता है कि प्रतिविराज रासु चंद्रबर्दाई जी का महाकाब है प्रतिविराज रासु हिंदी का प्रतम महाकाब है चंद्रबर्दाई हिंदी के प जाए उगर किसी कहा जाता है तो प्रतिवीराज रासों को कहा जाता है अब प्रतिवीराज रासों के जो है प्रमाने को होने पर संदिग्द है बिविन लोगों ने बिविन बिद्वानों ने अलग-अलग मत प्रिगट किये हैं यहां पर पूछा है कि सरवाद एक बिबादा पक्ष कौन सा है तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसकी एतिहा सिक्ता और आपको पता है दोस्तों कि प्रतिवी की एतिहा सिक्ता पर भी विवाद है कोई कहता है कि इस प्रतिवी की इस रश्टी करता विश्णू जी है कोई कहता है विज्ञान कहता है कि बिग बैंग स सिक्ता पर क्या है बिबाद है तो प्रतिविराज रासो की भी एतिहा सिक्ता पर क्या होगा बिबाद होगा एक क्वेस्टिन कई बार पूचा गया है तो प्रतिविराज रासो की एतिहा सिक्ता पर क्या है बिबादा इस पद है सरवादिक बिबादा इस पद एतिहा सिक्ता है अंगला question बताना दोस्तो बीसल देवरासो का काब रूप क्या है सबसे पहले तो यह पात होनी पता होनी चाहिए कि जो बीसल देव रासो काब है वो किसका है नरपती नाल का है किसका है नरपती नाल का है ठीक है अब इसके काब रूप क्या है दो सेकिन में आपको बताना है दोस्तो तो आपको पता है न दोस्तो कि यहाँ पर क्या आ रहा है देव और बीस तो बीस देव, आपने पता होगा, हम बीसों देव के गीत गाते हैं, बीसों देव, बोले हनुमान जी की भी पूजा कर लो, राम की भी कर लो, स्रीकर्षन मी की कर लो, है ना, मस्जिद में भी चले जाओ, बीसों देव की हम क्या करते हैं, पूजा करते हैं, करते की नहीं करत तो पूजा करती हैं और गीत गाती हैं गीत गाती हैं तो बीसल दियो रासु का जो काब रूप होगा वो क्या होगा गीती गाब है ठीक है और बीसल दियो रासु के चितकवन है नर्पती नाल ठीक है और बीसल दियो रासु जो है दोस्तों आपको पता है ये अजमीर की सासक क सम्मंदित है ठीक है अजमिर के सासकते बिग्रह राज बिग्रह राज इसके नायक है यह भी याद रखने ना है बीसल दिवरास के नायक कौन है अगर पूछा जाय तो बिग्रह राज है और इस त्रंगारेक रचना मानी जाती है बीसल दिवरास हो ए चीज भी आपको याद ठीक है अंगला देखो अपब्रंस का भावभूती किसे कहा जाता है अपब्रंस का भावभूती बताना है और दोस्तों आपने पता होगा यहाँ पर क्या रहा भावभूती भावभूती सरी लग रहा है आपको कि भावभूती भावभूती क्या करते हैं पंडलों क्या करते ह अपने बहुती अबूती लगायी मुँ में है नहuna सब जगा पचीकाई का लगाया बहुती लगाया और भगबान के पास पहुंच गए और फुस्पचड़ाने चलाने पुस्पचड़ाने तो अप ब्रंस का भववूती किसे कहा जाएगा भवूती से भवूती लगा लो आप तो किसे कहा जाएगा पुस्प दंत को क्योंकि हम भवूती अभूती लगा कर कहां पहुँचे पुस्प चड़ाने पहुचे तो पुस्प दंत पुस्प दंत जी आपको पता होगा दोस् प्रते फिलगे करते हैं व Swiyambu को Hindi का प्रतम केор राम कुमार बर्मा यह चीज भी आपको याद रखनी थी कर राम कुमार बर्मा और सरहपा की बारे में तो मैंने dit को बताया था कि सरहपा दोहा बनें है ना सरहपा मैंने आपको कई बार बताया है कि आपका भी बोलोगे की सर दोहा सुनाओ सर दोहा सुनाओ तो मैं बोई बाला सुनाओ तो सर दोहा सुनाओ तो दोहा को सरहपा और राम सेंग की कौन सी है पाहोड दोहा तो याद रखना है अंगला बताना ध्यान मंजरी की रचेता कौन है दोस्तो ध्यान मंजरी के रेचेता बताना अग्रदास हैं, नावादास हैं, कुम्बन दास हैं या फिर सूरदास हैं तो आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो मैं बोल रहा हूँ कि आप पढ़ाई कर रहे हो और आपका ध्यान अग्र कहीं नहीं जाना चाहिए सिर्फ पढ़ाई पर जाना चाहिए, वीडियो पर जाना चाहिए अग्र आपको आपका ध्यान नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी के रचेता कौन होंगे क्योंकि ध्यान कहानी जाना चाहिए अग्र तो अग्रदास ठीक है नावादास के गुरू कभी-कभी पूँचा जाता है तो अग्रदास ठीक है कुंबन दास के गुरू पूचे जाते हैं तो बल्लबाचार सुर्दास जी के गुरू पूचे जाते हैं तो बल्लबाचार इनको याद रखेंगे नावा दास के गुरू अग्रदास नावा दास की एक रचना है कौनसी भाक्तमाल कौनसी है भागतमाल ये भी आपको याद रखनी है ठीक है आंगे देखते हैं हनुमान नाटक की रचेता कौन है दोस्तों मैंने एक चित्र आपको दिया है हनुमान जी के दर्सन करें और फिर हनुमान नाटक की रचेता बताएं कौन हो सकते हैं मैंने ये चित्र क्यों दिया है इसलिए दिया है कि हनुमान जी अपना सीना हरदय फाड़कर देखा रहा है हरदय फाड़कर देखा रहे हैं और बोले कि मेरे हरदय में देख लो सीता और राम राजमार रहते हैं मेरे हरदय को फाड़कर देख लो सीता और राम राजमार रहते हैं तो हनुमान नाटक के रेचेता कौ कुछ है हनुमान नाटक रेचेता कौन है ऐनुमान की बात आये कि हेैं भीर और झाने लेक हैं लिख और चारी definitions आपको दिये जाते लिखी रामचरित्मानस लिखी तो एक चीज बताना कि रामण पराधार इतनों ने रामचरित्मानस लिखी लेकिन इन्होंने बार बार नहीं पढ़ी होगी उसको हम कोई भी चीज पांच लाइन लिख देते हैं पांच लाइन अगर कोई अच्छी-चीफ़़ी पंक्तियां कि रचेता कौन होंगे तुल्ची दास होंगे क्योंकि इन्होंने रचना की रामाण की रचना की हैना तो इन्होंने बार-बार पड़ी इसलिए बर्बे रामाण याद रखना तुल्ची दास जी राम काब धारा की पता है आपको स्रेष्ट कभी मान जाते हैं हैना जान की बर्बे रामायन और भी बहुत सारी इनकी रचना है राम सरित मानस ठीक है बिनय पत्री का कश्न गीता वली इस सारी की सारी रचना याद करना है तुलशीदास जी की रिक्से में आपको याद करवाएंगे एक बात है ना अग्रदास की हमने पढ़ी थी कौन सी ध्यान मंजरी पढ़ ली थी और अग्रदास जो गुरू है अग्रदास वो किसकी है नावादास के है ठीक है प्राण चंद्र चोहान की आपको पता है दोस्तों प्राण चंद्र चोहान की भी इनकी रचना है कौन सी है याद नहीं आ रही है मुझे बहुत अच्छी है पूछी जाती है र चंद चोहान और पुस्पदंत की बारे में तो आपको पता दिया है दोस्तों कि इन्हें भवूती भवूती कहा जाता आप भ्रहंस का भवूती पुस्पदंत को है ना महापुरान इनका एक काब है रचना है महापुरान ठीक है और पुस्पदंत जो है बहुत ही इन्होंने आपको क्या कहा था अभिमान मेरू कहा था तो यह चीज भी आपको याद करनी है और बर्बे बार बार रामान किस में पड़ी ती तुलचिदास ने तो बर्बे रामान के तुलचिदास हो जाएगी ठीक है हंस जबाहर की रचिता बचाना है दो तो हंस जबाहर यहां पर जबाहर हीरा जबाहरात लखे हैं यहां पर और आप कहीं गए हो काम करने और यहां से आपके जबाहर क्या हो गए गोल हो गए जबाहर गोल हो गए आपने पूछा कि जबाहर कहा गए तो बोले हंस जबाहर खा हंस जबाहर खा गया क्यों खा गया हमें विश्वास नहीं है कसम से कसम से हंस जबाहर खाए गया तो कसम से तो कासिम साह हंस क्या खा गया जबाहर खा गया तो कासिम साह की हंस जबाहर है ना नूर मुहम्मद की अनुराग मासुरी है ना सेक नभी की ज्यान दीप उसमान की चि याद करना है ठीक है याद करवा देंगे सीताइन की रचनाकार कौन है दोस्तों सीताइन अब यहां पर आया है सीता और दो सेकंड आपको बताना है और यह भी बता देना है कि सीता जी किसकी प्रिया थी किसकी थी राम की प्रिया थी और उनकी सरण में रहती थी बोले हमें आपकी सरण मिल जाए इस से अच्छा और कुछ नहीं हो सकता मेरे लिए तो सीता यन किसकी रचना होगी राम प्रिया राम की प्रिया कौन थी सीता यन है ना सीता जी थी उसलिए सीतायन राम्प्रिया सरंदास कभी नहीं भूलोगे अब आप है ना इस परकार से याद करना है तो बताना है धोस्तो भक्ती आन्दोलन को ईसायत की देन किस ने कहाई ईसायत आप समझते हो ईस इस बोल दो आप तो इसको इस बोल दो की इस की देन इस मतलब इस्वर की देन है वो तो भक्ती तो आप लोग बोलते हैं आपने कई लोगों के मुझे सुनी होगी कि हम तो इस्वर के क्या है संतान है हम तो इस्वर के सन है हम तो इस्वर के पुत्र है है ना, तो आपको जो भक्ती मिलेगी, वो कहां से मिलेगी, इस्वर से ही मिलेगी, कि नहीं मिलेगी, मिलेगी, जब आप इस्वर के सन हो, तो भक्ती भी आपको इस्वर से ही मिलेगी, तो भक्ती आंदुलन को इसायत की देन किसने माना है, इस ने ही देन, इस ने ही दिया है, तो कौन मानेंगे उनके सन मानेंगे हैना किसके इस्वर के सन इस्वर के सन ने भक्ति आंदुलन को इस की दैन मानी है ठीक है, तो सन यानी गिरियर सन, याद रख लिना है सबी लोग और आपको पता है कि जन्ता की चित्वृतियों की नरासा की भावना से राम च אנחנו ने माना है हाजारि प्रसाब्साद दिगया माना कि ये स्वभावricht माना है कि ये तो स्वभावर क रूप से इसका ओदै हो न ही था इस परकार्शी आपको याद रखना है अंगला बताने दुसतो ब repairs स्वर्ण काल को स्वर्ण योग किस ने कहा है स्वर्ण काल यहां पर स्वर्ण काल और स्वर्ण योग आपको देखना है दोस्तों ठीक है स्वर्ण काल किस ने कहा है तो आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा काल की बात जब आती है काल की तो आपको याद रख लेना है कि गि पुद का स्वर्ण हमें स्वर्ण योग लगने लगता है सुन्दर लगने लगता है लेकिन गेरों का स्वर्ण हमें काल की तरह लगता है तो याद रखना इधर से दोस्तों स्वर्ण काल कहा गिरियर सन्ने और अगर आपसे कभी पूंचा जाए कि स्वर्ण योग किस ने कहा तो स्वर्ण योग किस ने कहा, स्वर्ण योग स्याम सुन्दर दास ने कहा, क्योंकि जो स्वर्ण योग है, वो सुन्दर होगा, काल होगा जो, तो काल की तरह देखेंगे गेरों के स्वर्ण को, ठीके, हजारी पिरसाद दुवेदी ने भक्ति काल को लोक जागरन कहा, क्या क तो यह सारी जानकारी आपको याद रखनी है और कभी आपसे पूचा जाए स्वर्ण योग किस ने कहा और ऑफसन में स्याम सुन्दर ना हो तो ग्रियर्शन लगा देना ठीक है याद रखना अगला बताना दोस्तों आलबार सब्द का अर्थ क्या होता है आपको पता है कि आल किया था यहाँ पर दिया है बारा यहाँ पर क्या दिया बार तो बार से वारा आलबार भक्तों की संक्या कितनी है बारा ठीक है अब आलबार सब्द का अर्थ बताना है दोस्तों क्या होता है आप लोग के लिए में एक थोटी सी हिंट दे रहा हूं कि आप जितनी बार भी अलबार टिर्की वीडियो देखते हो और आप क्या हो जाते हो मगन हो जाते हो तो अलबार सब्दकार्थ क्या होता है मगन होना है ना पूलि यहां से आपके बहुत सारी प्रशन कबर होने वाले हैं अब आपको वताना है कि हजारी परसाद दुबेदी ने वताना है तो चार विकल्फें दो सेकेंड में आप अपने उत्तर के चेन करेंगे तो एक क्रम से दिया है बिलकुल दोस्तों है ना हजारी परसाद दुबेदी ने जो माना है वो इस्वर दासक्रत सत्य बती कथा किसे माना है इस्वर दास क्रत सत्त बती कथा और मैंने आपको याद करवाया था कि इस्वर की कथा सत्त होती है और इस कथा को हम एक बार नहीं कितने बार पढ़ेंगे हजार बार पढ़ेंगे कितने बार पढ़ेंगे हजार बार पढ़ेंगे तो हजारी पिरसाद दुबेद सूपी कापदारा की प्रतम रचना किसे मानेंगे किसे मानेंगे इस्वर दासकरत सत्त बती कथा को क्योंकि इस्वर की कथा सत्त होती है और सत्त कथा को हम हजार बार पढ़ेंगे थीक है हजार बार पढ़ेंगे तो इसको याद रखेंगे असायत करत हंसावली जिसका रचना काल 1370 है, ठीके, मुल्ला दाउत की चंदायन 1389 इसका रचना काल है, इस्त्वरदास करत सत्वत्य कता 1501 इसका रचना काल है, कुटुबन करत मिर्गाबती 1503 इसका रचना काल है, एक क्वेस्चन वर पूछा जाता है दोस्तो, रामचंदर सुक्ल ने सूपी कापधारा की पिर्थम रचना किसे माना है तो मिर्गाबती को माना है मिर्गाबती को माना है और पिर्थम कभी माना है कुतुबन को तो ये चीज आपको याद रखनी है जिसका रचना काल क्या है पंद्रा सो तीन है अब एक क्रमबद में अगर कभी पूचा जाए तो पहले हसलिया करो, पहले हसो, फिर चांद को देखो, पहले हसो, फिर चांद को देखो, फिर सत्त कथा सुनो, और फिर क्या हो जाएगा आप, है ना, म्रग को देखो, इस परकार से याद करना है कि पहले हसो, फिर चांद को देखो सत्यवति कथा और म्रगावति ठीक है इस परकार से मैं आपको जो आपकी करमबद्ध है न दोस्तों वो इसी परकार से आथ करवा देंगे करमबद्ध वाले जो आपकी रचना है जो आपके कभी कभी हैं उनको करवाएंगे दिक्कत नहीं करना है छिताई बारता की कि रख सुनाती हैं और बोलती है कि आप नारायन जी की कथा सुना करो पहि overview ऐना हो जाएगा अच्छा होगा आप exam में पास हो जाओगी चल्शिताही से आ रहा है टाई और टाई इकिस की कथा सुनाती तुरता युस पहिर्यू पन्द्रान सु चुहुत्तर्या का लिपना और अग्रदास की रचना हमने पढ़ीती कौनसी ध्यान मंजरी ध्यान मंजरी आपको याद रहना है ठीक है अगला बताना दो तो रामायन महानाटक की रचना कार कौन है मैंने तो आपको बता दिया है क्या बता दिया कि रामायन हमारी क्या है प्राण है रामायन हमारी गया था यह question बहुत ही बड़ी आ कोस्टन है कुतुबन की तो मिरगा बती अपने पड़ली है तुलशी दास की अपने रामसरत मानस है ना वरवे रामायर्ण रामग्या प्रस्न और रिकरशन गीता वली यह सारी साइं तुलशी दास जी की है गोकुल दास की बात करें तो 252 बैस्णाओं की बारता और 84 बैस्णाओं की बारता एक गोकोल दास की रचना हैं है ना इनको भी आपको याद रखना है दोस्तो आंगे पूचा जाता है स्याम सगाई की रचनाकार कौन है स्याम सगाई और दोस्तो जल्दी से बताना है स्याम जी के जो बाबा थे वो कौन थे नंद बाबा आप लोग बोलते हैं नंद बाबा और नंद बाबा ने बोला कि स्याम अब क्या हो गए बड़े हो गए हैं अब इनकी क्या कर दी जाए सगाई कर दी जाए किसने सोचा नंद बाबा ने तो नंद बाबा ने स्याम की सगाई किसने की नंद बाबा ने तो नंद दास स्याम सगाई की रचना कर कौनोंगे नंद दास, नंद दास की जोस्तों क्या है, भंबर गीत भी है भंबर गीत है ना और रूप मंजरी है अनेकार्थ मंजरी भी इनी की है ठीक है, बहुत सारी हैं नंद दास की रचनाई मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा ट्रिक से कभी नहीं भूलोगे आप तो सियाम सगाई तो याद हो गई होगी कि नंद ने सोचा अब सियाम की सगाई कर दी जाए ठीक है मलेक मुहमद जायसी सूफी काब धारा की प्रतम महा कभी मान जाते हैं दोस्तों और इनकी जो महा काभ है वो कौन सा है पदमाबत है हजारी परसाद दुवेदी की अगर बात करें तो हजारी परसाद दुवेदी बहुत ही स्रिष्ट है है ना साहितकार हुए हैं हिंदी साहित की भूमिका हिंदी साहित का आदिकाल हिंदी साहित का उद्वा और विकास ये सभी हजारी परसाद दुवेदी जी के ग्रंथ हैं राम चंद्र सुकल जी का हिंदी साहित का इतिहास है है ना इनको तो याद करेंगे तुल्ची दास को का काली काल का जो बालमी की कहा है वो किसने कहा है बालमी की बताना है दोस्तों काली काल का बालमी की किसने कहा है जल्दी बताओ काली काल का बालमी की किसने कहा है तो आपको पता है दोस्तों कि हम बोलते हैं काल आ गया क्या आ गया काल आ गया तो काल कहां से आता है धरती मैसे के नब से आप देखते हो कि यह बगवान काल आ जाता मुझे तो उठा लेता है ना तो काल कहां से आएगा नब से आएगा तो कली काल काल का बालमी की किसे कहा जाएगा किसने कहा है तो नावा दास ने नब से आएगा काल है ना तो कली काल का बालमी की नावा दास ने कहा है किसे तुलसी दास को ठीक है याद करना है अंगला देख लेते हैं दोस्तों तुलसी दास को चलता फिरता तुलसी तरू किसने कहा है तुलसी तरू और तुलसी तरू की बात हो रही है दोस्तों पौधे की बात हो रही है है ना और इसलिए इने तुलसी तरू कहा गया कि तुलसी इ माना जाता है और तुलसी के जैसी सरस्वती थी किस में तुलसी दास में तुलसी तरू और तुलसी दास इस प्रकार से तो मधू सूधन ने कहा है ठीक है किसने मधू सूधन ने और मधू मतलब होता है बहुरा तो बहुरा किसके पास जाएगा तरू के पास तो जाएगा है न तो मधू तरू के पास जाएगा इस भी मधू सूदन सरस्वती ने तुल्शी दास को चलता फिरता तुल्शी तरू को बहुत ہी बढ़ी या प्रस्चने है कई बार पूछा गया है अंगला बताना भक्तमाल की टीका कार कौन मान जाते हैं भक्त माल की टीका कार प्रिया दास हैं, अग्र दास हैं, हैमचंद्र या फिर देवसेन हैं, तो आपको बताना है दोस्तो, भक्त माल रचना है किसकी नाभा दास की, लेकिन भक्त माल की कौन बताना है, टीका कार बताना है, और मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, कि जो भक्त द मर आपको याद रख लेना क्योंकि भगवान की प्रिये होते हैं पीली आंधी उपन्यास की लेखी का कौन है चार बिकल्फे दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और यहाँ पर जड़ा खेत की तरह भी देख लेना खेत की तरह कि देखो कैसे पीली आंधी आई है तो आपका वि तो कहां आती पीली आंदी, खेतन में, तो पीली आंदी उपन्याज के लेक क्या कौन होगी, पिरभाग खेतान, पिरभाग खेतान यानि आनम्मर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा, ठीक है, याद हुआ, बिलकुल, तो अंगला प्रस्ण बताना है, अपनी खबर आत्म कथा क अपनी खबर, जो उग्र हो जाते हैं, उन्हें अपनी खबर नहीं रहती, कि मैं मर रहा हूँ, कि जी रहा हूँ, कि क्या हो जाएगा, उन्हें अपनी खबर नहीं रहती, जो उग्र हो जाते हैं, तो अपनी खबर, आत्म कथा किसकी होगी, किसकी होगी, उग्र जी की, पां राजेंद प्रसाद, राजेंद प्रसाद की क्या है सत्य की खोज, सत्य की खोज है ना बनार्सी दास जैन अर्द कतानक है ना तो इनको भी आपको याद रखना है नेक्स देखो अंधा योग के रिचनाकार कौन है अंधा योग दोस्तों आपको पता है कि धर्म ना हो तो योग भी कहता हो जाता है अंधा योग हो जाता है आपने देखा होगा इतिहास में धर्म भीहिन राज्य अंधा योग रहा धर्म भीहिन राज्य का जो योग रहा वो एक रचना और याद रखना मुक्ति बोध जी की कामाईनी पुनर विचार कौनसी कामाईनी पुनर विचार इनकी रचना है और कामाईनी जैसंकर प्रिसाथ की और कामाईनी पुनर विचार मुक्ति बोध जी की है ठीक है अग्ये जी को भी याद रखना है अग्ये जी मुक्त काब में कौनसा काब रूप अपनाया गया है जी हां दोस्तों काब रूप आपको बताना है वो रीति काल आपने पड़ा है सिद्ध काब धारा है ना आपने पड़ा है ना रीती बद्ध रीती सिद्ध रीती मुक्त है ना रीती काब धारा में ये धारा है पड़ी है आप लो जागा है ना रीती काब में कौनसा काब रूब अपनाया गया मुक्तक काब अपनाया गया यानि सा नम्मर आपका बिलकुँ सही होगा बूंदी नरेस भाव सेंग के दरबारी कभी कौन थे बूंदी नरेस भाव सेंग के दरबारी कभी बताना है और दोस्तों यहां पर आ रह भाव और भाव यानी कि मति. से हैं कि वह को वह को नहीं मतियों कि मतिया हैं, एक d दूसरे के क्या हो जाए गय速 दूस्रांगे परिया अबाशी दूसरे के क्वोत बहुत घ्रीं कईi that पदमाकर आपके भक्तिकाल से संबन देते हैं देव कभी ने आपने संचारी भाव पड़े होंगे 33 लेकिन 34 भा संचारी भाव किसने माना देव कभी ने ये चीज भी आपको याद रखनी है अंगला बताना है आनन्द अर्नोदय की रचेता कौन है दोस्तो आनन्द अर्नोदय भारतेंदू राधा कर्ष्नदास कुमबंदास या फिर प्रेम घन और दोस्तो अगर प्रेम के बादल चाजाए प्रेम के घन चाजाए तो आपको आनन्द आता है की नहीं आता सभी को आनंद आता है तो प्रेम के बादल चा गए वो ले प्रेम के घन चा गए तो आनंद आ रहा है तो आनंदर रोदा एक रेचना कार कौन होगे कौन होगे प्रेम घन प्रेम घन यानि बेकल्प नंबर जो डी है वो बिल्कुस सही हो जाएगा बात कल लेते दोस्तों भारतेंदु जी की भारतेंदु जी के नाम पर सभी को पता है कि इनके नाम पर आधुने काल का प्रथम काल जिसे भारतेंदु युग कहा जाता है इनके नाम पर रखा गया और भारतेंदु जी का जन्म कब हुआ था 1850 में 1850 में हुआ और 1850 में इनकी क्या हो गईती बरत्ति लगई ती किसकी भारतिंदूजी की तो यह चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है कुम्बंदास तो आपको पता है अस्ट छाप के कभी है इनके गुरू का नाम बल्लबा चार क्यों को है चाय बटानाय चुहार के रिचनाकार कोन है चार बिकल्ब किया जाता है यह सा विवहार किया जाता है जैसे वो अचूत हो कैसा हो अचूत हो तो अचूत की सिकायत यानि कि हीरा डॉम हीरा डॉम ठीक है हीरा डॉम आनम मरा आपका याद रखने ना हीरा डॉम है ना और लाल दास की एक रचना है दोस्तो अबद बिलास अबद बिलास कुंसी है अवध बीलास है सिवुरास सें बेचैन इनकी एक रचना कई बार पूचि जाती है दोस्तो चमार की चाय कौनसी है इनकी रचना चमार की चाय किसी स्तिवरास सें बेचेन ठीके तो यह चीज भी आद रखनी 2017 की रचना इसका रचनाकार है चमार की चाय का ठीके अगला बताना है करुणा कादम बनी की रचनाकार कौन है करुणा कादम बनी तो दोस्तो एक चीज बताना कि अपने संसार में देखा होगा कि सबसे जादा तक जिन्दा रहा जब तक पानी नहीं दिया एक लोटा और बोले गया बहुत अच्छा था तो करुणा बरसा रहे हैं तो करुणा बरसा रहे किस के लिए गए के लिए तो गया करुणा कादम बनी की रचनाकार होंगे गया प्रसाथ सुकल सनेही और इनका एक उपनाम भी आपसे पूँचा जाता है कि तिर सूल किसका उपनाम है तो गया प्रसाथ सुकल सनेही का उपनाम है बात करें पंडित महावीर प्रसाथ दोब्य दिक्री तो दोस्तों ये 1903 में सरस्वती पत्रिका के क्या बने ते समपादक बने ते अब देखना बहुत सारे लोगों को क् कन्फूज रहता, कैसे, सरस्वती पत्रिका के जो संस्थापक थे, संस्थापक, वो कौन थे, चिंता मनी घोस, कौन थे, चिंता मनी घोस थे, ठीके, संपादक को बने, महावीर प्रसाद दुवेदी, लेकिन दूसरे संपादक, प्रिथम संपादक कौन थे, स्याम सुन्दर ठीके, उन्नीस सो ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का प्रकासन हुआ ठीके, संपादक कौन थे? स्याम सुन्दर ठीके, है ना, याद रख ले ना, लेकिन उन्नीस सो तीन में कौन बने? महावीर परचाल, दोबेदी है ना, बालमकुंद गुप्त की बात करें यहने राष्ट कभी कहा जाता है, मैं अतनी सड़न गुप्त है ठीके, भारत तो भारत ही है ना, इनकी रचना है अंगला है, साकेत महाकाब में कितने सर्ग है मैंने आपको बताया था दोस्तों, एक हिंदी सायत में चलता है बारा कहाँ कड़ा, बारा लकी नमबर है हिंदी सायत का बारा कैसी लकी नमबर है, यहाँ पर बारा लिखा आपने देखा कि साकेत में कितने सर्ग, बारा, ठीके और रामानंद के कितने सिस, कितने सिस, रामानंद के वारा, ठीके और बारकरी संपरदाय जो है जो आपने देखा होगा कौन सा आलवार संपरदाय में कितने है वारा है ना आलवार कितने थे बारा आलवर थे तो बारकरी नहीं आलवर ठीक है आलवर भी आपको याद रखना है है ना तो यह बारा का चक्कर बहुत भेंकर है दोस्तों बारा ब बहुत सारी चीज़ें आती है बैसे ही साकेत महाकाब में कितने सर्ग हैं बारा सर्ग हैं और इनके बारवे सर्ग में कभी कभी पूंचा जाता है कि किस सर्ग में लक्षमन और और मिला का जो है मिलन हुआ है साकेत के तो बारवे सर्ग में हुआ है ठीक है तो बारवे सर्ग मे है एच्छायवाद के स्रिष्ट कभी माने जाते हैं आधार इस्तंब माने जाते हैं और प्रबर्तक भी माने जाते हैं ठीक है अलग अलग बिद्वानों ने अलग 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 प्रबर्तक माना किसी ने सुवित्रा नंदन को पाना है किसी ने जैसंकर प्रसाद को माना है तो स छाँगी संकर जी के पास जाना भगवान कला सिखा दो हमें तो कला सीक हिए तो कहा जाँए संकर जी आएक कि जैसंकर प्रसाड जी का अपनाम था कलाधर ठीक है, अब दोस्तों मधोफ उपनाम एक कई बार पूचा गया है तो मदोप उपनाम था किसका मैथली सरण गुपत का उपनाम क्या था मदोप ठीके तिरसूल किसका था तो गया परसास सुकल सनेही गया परसास सुकल सनेही का उपनाम था क्या तिरसूल बैदनाद जो मूल लाम था वो किसका था नागर जुन का किसका था नागर जुन का तो ये उपनाम हमेशा पूछे जाते हैं, तो इतनी चीज़ें याद रखनी है, ठंडा लोहा के रचनाकार कौन है, ठंडा लोहा, दोस्तो आपको बताना है, दो सेकंड भी आपको दिये जाती है, मैं आपको बता दूँ कि लोहा कितना भी गरम हो, जब धर्म के पास आता है, तो ठंडा हो जाता है, तो ठंडा लोहा की रचनाकार कौन होंगे, धर्म के पास आता है, तो लोहा ठंडा हो जाता है, तो धर्म भीर भारती, यानि, आ नमबर आपको बलकु सही हो जाएगा, बात करें महादेवी बर्मा की छाया बात की स्रिष्ट कवित्री आधुनिक मीरा इने कहा जाता है क्या जा कहा जाता है आधुनिक मीरा ठीक है एक फैक्ट आपको याद रखना है नेक्स्ट बात करें दोस्तों इनकी एक रचना है यामा यामा के लिए इने क्या मिला ग्यान फीट पुरुसकार मिला ठीक है याद रख लेना इनकी रचना और भी है रस्मी है नीरिजा है नहार है महादेवी बर्माजी की इनको आपको याद रखना हजारी पर साथ अबितक आपने पढ़ा है दोस्तों कि सिद्ध काब धारा पड़ा जैन साहत सिद्ध साहत ये पढ़े हैं आपने लेकिन आज रचना भी पढ़ लो कि सिद्ध साहत जो रचना है वो किसकी है धरम बीर भारती की है ना और आपको पता है कि धरम में बहुत सिद्धी चलती है आपने बोला कि मैंने बे मंतर का जाप किया मुझे सिद्धी हो गई तो सिद्धी हो गई यानि कि सिद्ध साहत है ना तो धरंबीर भारती प्रकार से याद रख लेना इनकी रचना है और राहुल सांकृत्याइन की बात करें तो राहुल सांकृत्याइन ने हिंदी का प्रथम कभी के से माना है सरहपा को माना है ठीक है राहुल सांकृत्याइन की आत्मकथा का नाम है दोस्तों मेरी जीवन यात्रा मेरी जीवन यात्रा ये चीज भी आपको याद रख लिना है ठीक है और मेरी जीवन यात्रा और किसकी है तो जमुना देवी बजाज की भी आत्मकथा का नाम है जमुना देवी बजाज की आत्मकथा का क्या नाम है मेरी जी तिहास इनका, ठीक है, हिन्दी सब्द सागर की भूमिका की रूप में इनका 1939 में प्रकासन हुआ था, यह ना, तो याद रख लिना है, अंगला आपको बताना है, हिंदी सब्द अनुसासन की लेकख कौन है, हिन्दी सब्द अनुसासन, दोस्तों एक चीज़ बताना, कि सब् का अनुसासन तो हिंदी सब्दा अनुसासन के लेखक कौन होंगे कि सोरी दास बाचपेई ठीक है याद रख लेना इनकी रचना है बहुत ही महत्पूर रचना है हिंदी सब्दा अनुसासन के लेखक कि सोरी दास बाचपेई और दोस्तों आपको याद रख लेना है कभी आप अंगद पैज की रचनाकार कौन है प्रस्टने किरमांग 14 का उत्तर आपको बताना है दोस्तों एक चीज बताना आपने रामार देखी होगी और आपने देखा होगा अंगद रहते एक अंगद और अपना पैज रोप देते हैं लंका में किसकी किरपा से किसकी किरपा से अग्रदास ठीक है इनकी रचना कार हो जाएंगे नावादास की बारे में आपको पता है इनकी रचना है कौनसी भक्त माल है ठीक है भक्त माल जीवन ब्रत कहलाता है और भक्त माल की टीका लिखी किसने प्रियादास ने ठीक है किसने लिखी प्रियादास ने ये चीजी भी आ ग्रदास की है, ठीक है इतनी चीज़ याद रखनी है, अपराजिता की रिचनाकार कोन है, अपराजिता, रामेश्च और शुकल अंचल, दिनकर, तुलिसी दास, या फिर माखलाल चतरुबेदी, तो दोस्तों आपको बताना है, आप जिस भी अंचल की हो, आप जिस भी अंच अंचल में क्या है अपराजित है तो रामिस उर्शुकल अंचल है ना अपराजिता के रचना कारोंगे अंचल साव है ना दिनकर के बारे में सभी को पता है और बसी इनका स्रेश्ट और बसी इनकी रचना है ठीक है और बसी के लिए इनको क्या मिला है दोस्तों ज्यानपीट पुरुषकार मिला है उर्वसी एक रचना जैसंकर प्रसाज जी की भी है वो भी याद रखना है ठीक है तुलसीदास कभी का भी नाम है तुलसीदास निराला जी की रचना भी है ठीक है निराला जी की रचना है ये चीज भी याद रखनी है तुलसीदास नाटक है एक दोस्त अगला बताना देहाती दुनिया की रचनाकार कौन है देहाती दुनिया दोस्तों एक चीज बताना कि देहाती दुनिया में क्या होता है वो नहीं जाते कि अगर मगर क्या कुछ वो जानते हैं कि मैं सिव की पूजन करता हूँ और सिव ही मेरी सहाय करेंगे क्या करेंगे सिव ह कि सहाय करेंगे कहां पर देहाती दुनिया में तो देहाती दुनिया किसकी होगी सिव पूजन सहाय क्योंकि सिव की पूजन ही सहाय है देहाती दुनिया में तो आपका जो विकल्प नमर एक है वो बिलकु सही होगा ठीक है याद रख लेना बात गोकुल दास की बात करें तो दोस्तों आपको कई बार बताया है 252, 252 वैस्टनों की बारता और 84 वैस्टनों की बारता ये जीबन बरत्ते हैं गोकोल दास के इनको भी याद रखना है हालाते कनया की रचनाकार कौन है प्रश्निक रमांग 17 विद्यापती मलिक मोहमद जाईसी हजारी परसाद दोवेदिया अमीर खुसरो हालाते कनया दोस्तों एक चीज बताना कि आपको पता है लागडाउन में हालात भी बिगड़ गए किसके अमीरों के भी अच्छे अच्छ को सबी जानते हैं इन्हें अभिनाव जैदेओ कहा जाता है कभी सेखर भी कहा जाता है ठीक है अभिनाय जवदेओ भी और मैथिल कोकिल भी कहा जाता है मैथिल कोकिल ठीक है किसे बिद्यापती को और पदलता पता का पदलता पता का इनकी रचना है पदावली कीर्टी लता और कीर्टी पता का ठीक है ये चीज आपको याद रखना है ये किसकी है बिद्यापती जी की है ठीक है और जायसी का पदमाबत तो आपको पता ही है मंगल सूत्र की रचना कार कोन है दोस्तो प्रेम चंदी की जब मैं आपको रचना याद करवाऊंगा ट्रिक से तो प्रेम च अबिर प्रसाद दुबेदी की बात करें दोस्तों तो इनकी एक रचना है संपत्ती सास्त्र क्या है संपत्ती सास्त्र बहुत ही स्रेश्ट है कई बार पूचा गया संपत्ती सास्त्र है ना और याद रख ले ना कोसलाप की तो आपको पता ही है ना कोसलाप ढोला मारूरा महा काब है कामाईनी नाम का ठीक है जिसमें कितनी सर्ग हैं पंदरा सर्ग हैं ठीक है याद रखेंगे और दोस्तों जैसंकर प्रसाद ने भौत नाटक लिखे हैं नोंने सज्जन इनका प्रिथम नाटक माना जाता है प्राश्चित इनका नाटक है कामना इनका नाटक है कल्य गुपत इस तारी नाटे किसके हैं, जय संकर परसाथ जी की है, इनको आपको याद रखना है, अंगला है, आपको बताना है, पूझ का ब्यांद करूँ, है बहुत ही बढ़िया है कई बार एक जाम में पूछी गई आत्मकता है क्या बूलूं क्या याद करूं मोस्ट इंपोर्टेंट भी है तो इसको याद रखें जल्दी से आपको बताना है जगत दुनियोत की रचनाकार कौन है तो अपने पदम से घूमना है पदम यानि की पैर से घूमना है क्या जगत तो जगत दुनियोत की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे पदम से घूमना है तो पदमाकर ठीक है और दोस्तों पदमाकर का संबंद कहाते है सागर से ठीक है सागर से है और सागर में पदमाकर उत्स जो भी मनाया जाता है यह चीज भी आपको याद रखनी है और भूचन की बात करें दोस्तो तो भूचन का बास्तविक नामता गंस्याम क्या नामता गंस्याम है ना इन्हे उपादी दी गईती भूचन की तो इसली याद रखना रितिकाल में एक मात्र बीरस के कभी है भूशन जी है ना याद रखो अंगला कोश्चन देखते हैं दोस्तों कभी कुल कल्प तुरू की रचनाकार कौन है चार विकल्प हैं बिल्कुल आसान है आपको बताना है दो सेकेंड आपको दिये जाती है और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर आ रहा है कभी कुल और दोस्तों आपको पता है कि अपने अपने कुल की चिन्ता सभी को रहती है आपका भी कुल होगा आपके कुल की चिन्ता आपको है कि नहीं है है ना तो कुल की चिन्ता सभी को रहती है इसलिए कभी कुल कल्प तरू क रचनाकार कौन होंगे चिंता मनी यानि कि आपका जो बिकल्प नमबर A है वो विल्कुछ सही हो जाएगा ठीक है आपने दोस्तों मतीराम के बारे में कल्प पड़ा था कि जो मतीराम है यह भाव सेंके दरबारी कवीते हैं ना भाव सेंके तो मती और भाव है याद करना है र दस संप्रदाई इस सभी आपने पड़े हैं अब एक चीज बताना दोस्तों आपने देखा होगा कि जो बामन लोग होते बामन यानि पंडित लोग है ना वो क्या करते हैं रीती रीती से पूजन करवाते हैं कौन बामन लोग पंडित को बामन बोला जाता है ना और बामन लो की प्रवर्तक हैं बामन याद रख लेना है आपको ठीक है और भामा है जो है कि अलंकार संप्रदाय की प्रवर्तक है ठीक है बक्तरोक्ती संप्रदाय के कुंतक हैं है ना यह चीज आपको याद रखनी है अगला कोस्चन देखेंगे दोस्तों रीतिकाल को स्रंगार काल किसने अब दोस्तों एक चीज बताना कि स्रंगार अपने भारत में ही किया जाता है कि पूरे विस्तु में किया जाता है जल्दी बताओं कि भारत अकेले की लोग कर लेते हैं स्रंगार तो दोस्तों स्रंगार तो पूरे विस्तु के लोग करते हैं तो स्रीति काल को स्रंगार काल कौ कौन कहेगा स्रंगार पूरे विस्तु के लोग करते हैं तो विस्तुनात प्रसाद कौन कहेगा विस्तुनात प्रसाद है ना और अलंकार काल कौन कहेगा अलंकरत काल तो कहेगा कौन मिस्रबंदू यानि कि मिस्रबंदू अलंकरत काल और स्रंगार काल विस्तुनात प्रसाद यह चीज आपको व्याद रखनी है दोस्तो भाव बिलास की रचनाकार कौन है चार बिकल्प है चार में से अपने चैन करके आपको बताना है और हम बोलते ना आजकर बोले आजकर तो आजकर तो आप भाव भी नहीं दे रहे हैं या फिर भाव देव अपन बोलते कोई भी ठीक है और दोस्तो देव कभी के बारे में आप जानते हैं कि जो देव कभी हैं इन्होंने चोंतीस बा छल नामक संचारी भाव माना है यह चीट तो आपको पता है घनानंद की बात करें तो इनकी प्रहमिका के बारे में तो आप जानते हैं इनकी प्रहमिका का नाम क्या था सुजान है ना है ना तो इनकी जितनी भी रचना है सुजान सुजान करके आती है तो वो भी याद रखने ना बिहारी सस्ताई तो आपको पता ही है बिहारी सस्ताई है ना बिहारी जी की स्रेश्ट रचना है ये तो पता ही है ठीक है तो इनको याद रख लेंगे और पदमाकर की जगत दिन्योद हमने पढ़ ली जो आपसे पूची जाती है अगला बताना आलम के तो माधवा नल काम कंदला की भासा क्या है दोस्तों अब एक चीज बताना दोस्तों यह पूची जाती है माधवा नल काम कंदला किसकी रचना है तो दो कमियों की एक गडपती की है और आल आलम क्या है यार बोले हाँ इस अबदी में तो आलम सही है या अंगली अबदी में आलम सही हो जाएगा अभी आलम सही नहीं अंगली अबदी में आलम सही हो जाएगा है ना तो आलम अंगली अबदी में सही होगा तो आलम करत जो मादवा नलकाम कंदला है इसकी भासा क्या हो माने जाती है ठीक है यह चीज आपको पतक एना करनी है और आपको बता है दोस्तों कि जो राजिस्थानी गुजराती और पस्चमी हिंदी एक काई से निकली थी सौर से नी अपवरेंस से ठीक है और अब दिकाई की है पूर्वी हिंदी की अब दी बगेली छतीस गड़ी यह हिंदी की मानी जाती है ठीक है तो यह चीज आपको याद रखनी है फिर आपको बताना जैसे घर रहे वैसे विदेश रहे मतलब ब्यक्ती का प्रताप जैसा घर में है वैसा ही विदेश में है क्या प्रताप तो जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश है ना चाए घर में हो तो प्रताप बही होगा विदेश में हो तो भी प्रताप बही होगा तो प्रताप नाराण मिस्र यह इनकी पंक्ती है याद रख ले ना जैसे कंता घर रहे तैसे रहे विदेश प्रताप नाराण मिस्र ठी अंगला बताना है दोस्तों आपको हिंदी साहित में महा प्राण सब्द किसके लिए प्रियोग किया जाता है, चार बिकल्पें दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है, है ना, और आपको पता है कांतिकारी कभी भी इने कहा जाता है, है ना, और छंद मुक्त रचना इनकी एक जू मालने प्राण, लेकिन महा प्राण तो कोई नराला ब्यक्ती ही होगा, जिसे महा प्राण कहा जाएगा, कि सामा नैसा ही ब्यक्ती को कह दिया जाएगा, नहीं, कोई नराला ब्यक्ती है, और वो है सूरका अंतरपाटी नराला छायाबाद के आधार स्थब, ठीक है, जूही क कली को और दोस्तों बाद में ये रचना इतनी प्रसिद्ध हुई कि निराला जी की प्रसिद्धी का कारण बनी जुही की कली ठीके याद रख लिना है महाबीर प्रसाद दुवेदी की संपत्ति सास्त आपको याद रख लिना 1903 में इस रस्वती के संपादक बने 1920 तक ये रह ठीके दुवेदी जी के नाम पर दुवेदी युक का नाम भी पड़ा ये चीज भी आपको याद रखना गया प्रसाद सुकल सन्यही की बात करें तो इनका जो उपनाम है वो क्या है त्रिसूल त्रिसूल इनका उपनाम है गया प्रसाद सुकल सन्यही ठीके इनको याद अब एक चीज बता ना दूस्तों कि अगर आपका कोई मुकदमा चलना है तो आप यहीं देश के कोट में जाओगे कि बिदेश जाओगे आपका मामला यहीं चलेगे स्वधेश के कोट में तो कोट मार्सल स्वधेश दीपक क्योंकि हमें स्वदेश के कोट में जाना है विदेश के कोट में नहीं जाना यानि कि आपका जो एक नमर है वो बिल्कुश सही हो जाएगा ठीक है एक रचना पूछी जाती है जो दोस्तों विजय तेंदुलकर जी की कौन थी सखा राम बाइंडर मैंने आपको याद करवाई थी कैसे आजाता सचन तेंदुलकर है ना और सचन तेंदुलकर जब टीम में खھیलते थे सभी से सखा भाव सखा जैसा प्रैम करते थे हैं सखा जैसे रहते थे तो सखा भाईंडर बिजय तेंदुलकर ठीक है यह चीज आपको याद रखनी है कोट मार्सल तो याद हो गई आपको सौदेश दीपक ठीक है अंगला बताना दोस्तो बकरी नाटक के रेचना कारपोन बकरी बकरीया रहती नहीं जो अपने गाउं में आपने देखी बकरीया है ना तो बकरी नाटक के कौन है चार विकल्ब में दोस्तो और कितनी बकरी है पूरे देश में इसका आपको कैसे पता चलेगा कैसे पता चलेगा जब चलेगा जब इनका सर्बे होगा क्या होगा सर्बे होगा तो बकरी का सर्बे करवाना है तो बकरी नाटक की रचेता कौन होंगे सरबेश सुरदयाल सकसेना ठीक है आधे अधूरे रचना जो है वो किसकी है मोहन राकेश की है आधे अधूरे है ना हवीप तन्वीर की कौन सी है चरण दास चोर चरण दास चोर इनकी बहुत ही प्रसिद्ध कई बार पूछी गई है चरण दास चोर ये याद रख लेना है और बकरी नाटक किसका है तो सरबेश सुरदयाल सकसेना जी कह ठीक है अंगला बताना दोस्तों छल चन बोड़े कण मुसकाई ए इसकी रचनाकार कौन है धरमबीर भारती जी है महादे भी बर्मा है कनया लाल मिसर प्रभाकर है या फ या फिर आपके आंगन में कनया जी आजाएं कनया जी तो चन बोले कण मुसकाई है ना कन कन क्या करने लगेगा मुसकाने लगेगा अगर कनया जी आजाएं तो कन कन मुसकाने लगेगा तो चन बोले कन मुसकाई क्योंकि कनया आगए तो कनया लाल मिसर प्रभाकर की रचना ह चनवोले कण मिसकाई ठीक है बात कर लेते हैं महादेवी बर्मा जी की मैंने आपको कई बार बताया है महादेवी बर्मा जी को यामा के लिए एक मात्र ऐसी कभित्री थी जिने ग्यान पीट पुरस्कार किसी रचना के लिए किसी रचना के लिए ग्यान पीट पुरस्कार मिल मिला तो वो महादेवी बर्माही है ठीक है ये चीज भी आद रखनी है दोस्तो निबंद कृती आलोक पर्व की रचनाकार कौन है आलोक पर्व बताना है चार विकल्प है और चार में से उत्तर बताना है और आपका बिल्कुस सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तो एक चीज बत हैं हजारों पर्व हैं तो आलोक पर्व के जो रचनाकार होंगे वो कौन होंगे हजारों पर्व हैं तो हजारी प्रसाद दोवेदी ठीक है है याद रख लिना है सेष्ट साहितकार हैं दोस्तो हिंदी साहित के हिंदी साहित के आदिकाल को इन्होंने आदिकाल कहा है ना हिं मिका इनकी रचना है हिंदी साहत का आदिकाल हिंदी साहत का उदवाव एवं बिकास ठीक है और दोस्तों एक इनकी रचना पूछी जाती है मैंने आपको याद करवाई थी असोक के फूल ठीक है असोक के फूल इनहीं की रचना है दुवेदी जी की है ना और आलोग पर्वी इनका हजारी नाम है, मतलब हजार से आपको याद रख लेना है, ठीक है, हजार से इनकी बहुत सारी रचना याद हो जाती है, जैसे आलोग पर्व हमारे देश में हजार हैं, तो हजारी परसाद दोवेदी, असोक के फूल, तो असोक के फूल, भाई, असोक का फूल है, तो अ आदुने खिंदी साहित की सरवाद एक लोगप्रिय विधा कौनसी है? सरवाद एक लोगप्रिय विधा बताना है, है ना विविन परकार की काब विधाय होती है, दोस्तो कहानी विधा है, उपन्यास विधा है, नाटक विधा है, कभीता विधा है, कुछ मुख विधाय होती ह कोछ गौण बिदा होती है ना लेकिन यहां पर आपको बताना है कि जो सरवाद एक प्रसिद्ध बिदा है वो कौनसी है तो याद रखना वो कौनसी बिदा है कहानी बिदा कौनसी है कहानी अब किसी को भी कहानी सुनाओ वो मंत्र मुग्द हो जाता है है ना तो हिंदी सायद क इस सबसे प्रसिद्ध जो बिधा मानी जाती है वो कहानी बिधा मानी जाती है और अंगला कोस्टन आपको बताना है प्रैमचंद का बास्त्व के नाम क्या था कलम ने प्रैमचंद के बारे में पढ़ा था दोस्तों कि इनकी उपन्यास हैं सेबा, सदन, कर्म, भूमी, गबन, निर्मला, गोदान इस सारी की सारी इनकी रचना है और इनका एक जो रचना है एक कौनसा मंगल सूत्र, मंगल सूत्र इनका अधूरा उपन्यास माना जाता है अधूरा उपन्यास, मंगल सूत्र प्रैमचंद जी का और दोस्तों इनका जो बास्त्विक नाम था वो क्या था क्या था प्रेम चंदी जी ने कहा कि धन का मुझे क्या करना है धन का मुझे क्या करना है मुझे तो प्रेम मिलता रहे तो धन पत्राय इनका नाम था क्या नाम था इनका बास्त्विक नाम था धन पत्राय है ना और जब इनकी सोजे बतन अंग्रेजी सरकार द्वारा जब तो ह यह किस नाम से लिखते थे लेकिन जब इनकी बतं जब्द नाम से लिखने लगे थे थे ना तो याल रखना है अगला पोस्चिन हमेशा पूच़ा जाता है दोस्तों मनो विशलेशन बादी कहानिकार बताना है तो एक चीज बताना दोस्तों कि आपने देखा होगा कहा क्या देखा होगा इस तंसार के बहुत सारे लोग क्या करते हैं जोस में आ जाते हैं जोस में आ जाते हैं बुले ये जिस तंसार के जितने लोग जोस में आते हैं उनका मनुविस्ट्रेशन करो, क्यों आते हैं ये जोस में, क्यों आते हैं ये जोस में, इनका मनुविस्ट्रेशन करो, तो ईला चंदर जोसी, इला चंदर जोसी, ये मनुविस्ट्रेशन बादी कभी मान जाते हैं, कहानी कार मान जाते हैं, यानि कि जो आनम्मर है, वो आपक के लिए नहीं रहती ओगर है ना तो अगर तो पांडे बेचन सर्मा की आत्मकथा का नाम है अपनी खबार यह अपनने कल पढ़ा था इसको भी अपन याद रख लेंगे अंगला बताना दोस्तो पीली छतरी बाली लड़की यह आपको बतानी है तो कल अपनने पढ़ा था पी पीली आंधी कल अपनने क्या पढ़ लिया था पीली आंधी और पीली आंधी कहां पर आती है खेतन में आती है खेतन में है ना खेतन में तो प्रभा खेतान की पीली आंधी पढ़ लीती अब पीली छतरी बाली लड़की की रचनाकार बताना है अब एक चीज बताना दोस्त कि पीली छत्री वाली लड़की और जब दोस्तो सूर का ओदय होता है सूर का क्या होता है ओदय होता है तो आपको नहीं लगता है ऐसा कि जैसे पीला पीला देख रहा हो है ना जैसे पीली एक छत्री निकल रही हो पीली पीली चत्री निकल लई हो, है ना, तो पीली चत्री वाली लड़की का क्या हो रहा है, उदय हो रहा है, तो उदय प्रिकास, ठीके, उदय प्रिकास याद रख लेना, उदय प्रिकास, पीली चत्री वाली लड़की, इसकी रचनाकार है, उदय प्रिकास, ठीके, बी नम का कभी कहा जाता है केदारनात अग्रवाल को केदारनात अग्रवाल को ठीक है ये चीज भी आद रखनी है और समसीर वहादुर को कभी कभी कहा जाता है अगला बताना है सेतान मंदली की रचनाकार कौन है सेतान मंदली अब आपको बताना है दोस्तों कि जो सेतान मंदली रहत रचनाकार कौन होंगे बेचन सर्मा उग्र है ना कौन होंगे बेचन रहती है तो बेचन सर्मा उग्र सैतान मंदली सैतानी करने के लिए क्या रहती है बेचन रहती है तो बेचन सर्मा उग्र इसके रचनाकार हो जाएंगे है ना एक तामवे के कीड़े करके रचना है दोस्त भवन तो भुवने शृ है ना और इनकी रचना तो आपको पता ही है तमस ठीक है भीसमिसायनी की एक रचना है तमस जो हमेशा पूझी जाती है इनको भी आद रखनी है अंगला बताना दोस्तो नदी के दीप की रचना कार कोन है तो चार बिकल्प है और नदी के दीप आपने क्या कहा युग की बानी कहा प्रगती बाद इनकी एक रचना है युग बानी किसकी पंत जी की और उन्होंने प्रगती बाद को कहा था युग की बानी कभी आपसे question पूछा जाए कि प्रगती बाद को युग की बानी किस ने कहा तो युग बानी कहा पंत जी ने ठीक है सुमि में इनकी म्रत्व हो गई थी किसकी भारतेंदु जी के इनके नाम पर जो पर्थम योग का नाम पड़ा आधुने काल के वो क्या पड़ा है ना भारतेंदु आमरतलाल लांगर की एक रचना बहुत ही प्रसिद्ध है दोस्तों खंजन नयन खंजन नयन कई बार पूची जाती ह अमरतलाल लांगर की है ठीक है अंगला क्वेश्चन आपको बताना है पिलेक की चुड़ेल कहानी किसकी है भगवान दास की है राम चंदर सुकली की है कि सोरी लाल गोस्वामी की है या फिर ब्रद्दाबाल लाल बर्मा की है पिलेक की चुड़ेल अच्छा दोस्तों एक च सारी चुडेल उतर जाएंगी है ना अपन बोलते ना भगवान के पास ले चकलो भूत उतर जाएंगे इसके तो सारे की सारी चुडेल उतर जाएंगी कहां ले जाना है भगवान के पास तो भगवान दास पिलेक की चुडेल इनकी रचना हो जाएगी ठीक है सभी लोग याद रख रेना है हिंदी का पाड़नी ने कहा जाता है कि सोरी डाल गोस्वामी को और ब्रंदावलाल बर्मा की एक रचना है दोस्तों म्रग नए नी ठीक है म्रग नए नी याद रखना है ठीक है इनकी रचना म्रग नए नी है और एतिहासिक उपन्यास कार माने जाते हैं कौन ब् हिंदी का जो प्रिथम समाचार पत्र था, वो कौन था? ओधन्त मारतंड था. ठीके? और ये कब प्रकासित हुआ? तो ये प्रकासित हुआ 1826 में. ठीके? कहां से प्रकासित हुआ? तो ये हुआ कलकत्ता से. ठीके? और ये कैसा था? तो ये सापताहिक था. याद रख लेना? ये सापताहिक था. ये याद रखना. अगर आपसे पूछे जा हिंदी का प्रिथम सापताहिक समाचार पत्र कौन था? तो आप बताना ओधन्त मारतंड. हिंदी का प्रिथम समाचार पत्र कौन था? तो आप बताना ओधन्त मारतंड. ठीके? इसकी संपादक कौन थे? तो ज ये चीज 1826 में आपकी एक ैनीकली ओधन्त मार्तन्ड निकला फिर दोस्तो एक पत्री का निकली थी कवंसी बंग दूथि आपको पता होगा बंग दूथ कहां से बंगदूत निकली थी, कब निकली थी, 1829 में निकली थी, बंगदूत, फिर हिंदी का प्रिथम द्यानेक समाचार पत्र, कौन सा था, समाचार सुधा वर्षन, कब निकला ये, 1854 में, 1854 में है ना, याद रख ली ना, और 1855 में दोस्तों एक निकला था, पिरजा हेते इसी, ठीके, एक इसका था, 1855 में, इसकी संपादकोंती राजा लक्षमन से, है ना, स्याम सुंदर सेन, निकला, इनका निकला, समाचार सुधा वर्षन, हिंदी का प्रिथम द्यानेक समाचार पत्र, 1854 में, ठीके, बंगदूत पत्रिका राजा राम मोहरा ने, 1839 में, जु तो है, ओधन्त मारतंड, इस संपादक बने है ना, और इस सापता है था, तुल्षिदास की काब वकला की सबसे मदोर्तम अभी व्यक्ति कौन सी है, चार विकल्पें तुल्षिदास जी को आप जानते हैं, दोस्तों, राम भक्ती धारा के स्रेष्ट कभी तुल्षिदास, जिनके गुरू का नाम था नरहरी दास, ठीक है, आपको पता है, और तुल्षिदास की जो प्रमारे के किरतियां मानी जाती हैं, वो कितनी किरतियां मानी जाती हैं, बारह, ठीक है, बारह मानी जाती हैं, उन सबी में से जो सबसे प्रिशिद्द और मधुर्तम अभी व्यक् कौनसी है यहां पर बताना है आपने वो पढ़ा होगा कि चित्र कूट के घाट में भाई संतन की भीड और तुलिस्री दास अभी वेक्ती कौनसी होगी गीत मतलब गीता वली ठीक है यार रख लेना इनकी रामचेत मानस रचना बहुत ही प्रसिद्ध दोस्तों सरवादिक ठीक है लिखेंगे रामचेत मानस की और यह महाकाब है किस भासा का महाकाब है तो अब दी भासा का महाकाब है ठीक है बिने पत कोश्चन आपसे पूचा जाता है स्तियुराज भूस्टन की रचना कार कोन हैं चार विकल्प हैं आपके सामने दो सेकंड आपको दिये जाएंगे और रिक भी भनी ठिक बताई जाएगे आपको डोस्तों जब तक मैं आपको बता दूं कि जो फ्रॉज भूस्टन गरनत है इस इसमें अलंकारों की जो संख्या बताई गई है वो 105 अलंकारों की संख्या बताई गई है याद रख रहे ना कितने अलंकारों आप से question पूचा जाएगा कि निमन में से बताई है किस रचना में 105 अलंकारों की चर्चा हुई है या 105 अलंकारों की चर्चा किस रचना में हुई ह तो आपको उतर होगा सिवराज भूशन में ठीक है और सिवराज भूशन की रचना कार कौन है तो आपको पता है भूशन लगा है तो भूशन है ना याद रखना और दोस्तों काब नरनाई काब नरनाई एक रचना बहुत ही प्रसिद रचना है बेकारी दासकी ठीक है यह ची आपसे काब्र की परिभासाइं भी पूची जाती है दोस्तों, अब रीती रात्मा काब्यस कहे दिया कि ये परिभासा किसकी है, तो आप क्या कहेंगे किसकी है, दोस्ते किनमें जल्दी बताएं, बामन, कुंतक, दंडि या भामा है, मैंने आपको याद करवाय था दोस्तों, कि रीती संपरदाय और रीती काल रीती काल अलग रीती संपरदाय अलग रीती संपरदाय की प्रबरतक कौन है रीती रीती से पूजन करवाते हैं कौन बामन लोग पंदित लोग जिने पंदित बोलते हैं वो बामन लोग रीती रीती से करवाते हैं पूजन भगवानी की तो बामन यानी कि एक नंबर, आप जब रीती सम्पृदाय की बामन है तो रीती रात्मा का ब्यस्त भी कौन कहेगा बामन, यानी कि जो विकल्प नंबर आपका एक है वो बिल्कुछ सही हो जाएगा आप से पूछा जाता है दोस्तो बक्तरोक्ती संपरदाय के प्रवर्तक कौन है तो आप बोलते हो कि सर आप जो बक्तरते हो वो हमारे कान तक महुचता है जो आप बक्तरते हो वो हमारे कान तक महुचता है तो कुन तक बक्तरोक्ती संपरदाय के ठीक है अब आप कहोगे दोस् करता और अलंकार कंवान करता है भामा सव थ अलंकार को प्राण मानने वाली यह हैं वो कौन है है अब एक चीज है बताना अध Max तो कि सबसे ज़्यादा हैं आप अलंकार करते हो तो काय का करते हो केसों का करते हो काय को करते हो केसों का विभन परकार की डाई डालोगे विभन परकार की महंदी डालोगे आज कल देखा है आपने कि इतने आंगे कि बस बाल लाल कर दिये इतने तो आप सबसे ज़्यादा क्य करते हो मेंदी सेंपु क्या क्या डालते हो बेबन प्रकार के लंकार करते हो साब क्या का केसों का केसों का यानि कि जो आनम्मर है वो बिल्कुछ सभी हो जाएगा ठीक है आपने सुना होगा जिस प्रकार बैखती की जोवा आवुष्ण से बढ़ती है उसी प्रकार काब की सोवा बढ़ाने वाले तत्तों कहलाते हैं अलंकार ठीक है तो अलंकार वैसे हम आभूस्ण और अलंकार तो इसी प्रकार से आप ले लें कि केस का हम क्या करते हैं अलंकार करते हैं यानि कि केस अधार अलंकार को काब का प्राण मानने वाले बात करें मतिरांगी तो मतिरांगी एक रचना है ललत ललाम ललत ललाम और इस चीज़ को भूल जाता है दोस्तो लिलार क्या भूला जाता है लिलार या ललाम उर Onगली देख लेते हैं रीती काली राष्टे कभी कोन है रीती काली दोस्तों रीती काल आपने पढ़ा होगा है ना पूर मद्दकाल और उत्तर मद्दकाल तो उत्तर मद्दकाल को क्या कहा जाता है रीती काल कहा जाता है ठीके अब रीती काल की राष्टे कभी कोन है तो आपने रीती काल पढ़ा बात करें चिंता मनी की, तो चिंता मनी दोस्तों बहुत ही प्रिसिद्ध माने जाते हैं, इनकी एक रचना है, कभी कुल कल्प तरू, मैंने आपको समझाया था, याद करवाया था, कि कुल की चिंता सभी लोगों को रहती है, कुल की चिंता, तो कभी कुल कल्प तरू, इनकी चिंतामलींग की है बिहारीजी की तो बिहारी सस्तवी है है ना घणाननद की अ है को और प्रश्यक्रमांग 6 है का अंतर बताना है किरपा राम घनानंद देव कभी या फिर भूशन तो हित तरंगणी की रचनाकार बताना है और दोस्तों एक चीज बताना दो सेकिंड में आप अपने उत्तर का चेहन तो करेंगे लेकिन अगर आपके उपर किरपा राम की हो जाए तो क्या होगा आपका अहेत होगा की हेत होगा जल्दी से उत्तर बताओ अगर आपके उपर किरपा राम की हो जाए तो अहेत होगा की हेत होगा हेत होगा तो हेत तरंगणी जो रचना होगी वो किसकी होगी किरपा राम की क्योंकि किरपा राम की हो गई तो हेत ही होगा साब तो हेत तरंगणी किर पराम तीक है यार रख लेना अंगला बताना दोस्तों इसके लता की रचनाकार कौन है घंअनन्द आलम बोधा या फिर चेंटामनी तो याद कल लेना दोस्तों है न इनकी प्रेमिका का नाम क्या था सुजान बहुत प्रेम करते थे और सुजान ने इनको क्या कर दिया था इनको इगनोर कर दिया था और यह जब वहां से निकाले गए है ना फिर बाद में कहीं और मच में चले गए थे घनानंद जी आपको पता होगा फिर इसके रता के रचना रचनाकार आपको याद रखना है ठीक है याद रखना है और आलम की जो मादवानल काम कंदला है यह कौनसी भाहसा में लिखी गई अबदी भाहसा में लिखी गई है ना यह चीज भी हमने आपको बताया था और है ना याद रख लेना इसको अंगला है दोस्तो अंगद दर्पण अंगद दर्पण की रिचनाकार कौन है इस वरी अंगद दर्पण अंगद नहीं अंगद दर्पण रसलीन है सैनापती है मतिराम या फिर किरपाराम है तो एक चीज बताना दोस्तो आज कल के जो किसोर होते ना किसोर किसोर किसोरिया होती है वो दरपन में अपने अंग देख देख के बड़ा रस लेते हैं मैं कितना सुन्दर हूँ दिन में कम से कम 10 से 15 बार तो दरपन देखते हैं है ना तो अंग दरपन में देख देख क्या लेते हैं रस लेते हैं तो अंगे दरपण की रचनाकार रसलीन अंगे दरपण की रचनाकार रसलीन इस प्रकार से याद करना कि अंगे दरपण में देखकर की रसलेते हैं तो रसलीन है ना याद करेंगे और दोस्तों एक रचना है सेना पती जी की कौन सी है जल्दी से आपको बताना है काब रतना कर ऐसे करके है सेनापती की बहुत बढ़ या रचना है है न वो आप आध रख लेना और पता दीना कमेंट में कौन सी है मुझे आध नहीं आ रही राम चर्ट मानस को छोड़कर सरवादेक जो टीका हैं किस गरंथ पर लिखी गई राम चर्ट मानस को छोड़कर सरवादेक टीकाएं किस गरंथ पर लिखी गई दोस्तूर बेहारी सस्ताई बेहारी जी की रचना है कभीर दास जी की है ईना putमाबत इनकी मलिक मोहम मुहमद जाईसी की पदमाबत है है ना सूर सागर आपको बता है सूरदास जी की है है ना तो यह सारी रचना यह आपको याद भी करनी है घनानंद को साक्षात रसमूर्थी किसने कहा है जी हां दोस्तों आपको पता है बहुत रस ले रहे थे घनानंद सुझान का है ना आनंद ले रहे थे बहु कहेंगे रामचंद्र सुक्र जी कहेंगे घनानंद को साक्षात रसमूर्ती रामचंद्र सुक्र ने कहा है यानि कि आपको बिकल्प नमबर ए है वो बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है अंगला कोस्चन देख लो जैसंकर प्रसाथ का जन्म कब हुआ था अब मैं आपको जन्म भी याद कर वाओंगा दोस्तो अब जन्म और जीवन परिचाए जैसे याद करते हो अब देखना कैसे याद होता है आपको चार बिकल्प है चार में से आप चैन करके कि दो स्केंड में उत्तर बताएंगे पर मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो चित्र में है वो क्या कर रहा है शंकर जींगा तीस नवा रहा है, तो नवा रहा है तो नवासी, नवा रहा है तो नवासी किसका संकर जी का, अठारा सो नवासी, नवा रहा है, बूले अब कभी नहीं बूलो गया, है ना जै संकर की बहतारी बूले संकर जी का सीज नवा रहा है, है ना, सीज नवाते हैं, तो नवासी, ठी रख लेना और आप भी सीस नवा लेना इस प्रकार से संकर जी का तो आ नमबर जो है आपका बिल्कु सही हो जाएगा है ना अंगला कोश्चन आपको बताना मुकुट धर पांडे का जन्म हुआ था तो कब हुआ था दोस्तों यह मुकुट रखा है मुकुट और यह मुकुट कितने का है पता है कितने का है 95 का है कितने का है आपको पता है दोस्तों चायबाद की प्रवर्तक यह भी माने जाते हैं पंत को नंद दुलारी बाचपेई ने माना चायाबाद का प्रिवर्टक है ना जैसंकर प्रिसाथ को ईला चंदर जोसी ने माना चायाबाद का प्रिवर्टक और मुकुट धर पांडे की जन्म की बात आती है तो ये मुकुट है और मुकुट कितने रुपे का है 95 रुपे का है तो मुकुट धर पांडे का जो जन्म होगा वो कब होगा 1895 से 1984 ये इनका जन्म है मैं आपको पूरे जन्म में याद करवा दूँगा जन्मकाल है ना तो अब आपको अबला जीवन हाए तुम्हारी यही कहानी, आचल में है डूद और आखों में पानी, सुद्धाक है और फूद्ध की है तो याद रख लिए यसा पूची जाती है कि अबला जीबन हाई तुमारी यही कहानी और आचल में है दूद और आखों में पानी बहुत ही बढ़िया पंक्ती है राष्ट कभी मैधस्टन गुपत जी की साकेत भी इनकी रचना है साकेत जिसमें 12 सर्ग हैं दोस्तो भारत भारती इनकी रचना है प्रिसिद्ध है ठीक है गुपत जी के बारे में आपको याद रख लेना है बहुत ही प्रिसिद्ध है है ना और राम नरिष्ट रपाठी की मानसी एक रचना पूछी जाती मानसी रचना किसकी है तो राम नरिष्ट रपाठी जी की है महावीर प्रिसाद दुबेदी के बारे में बताना तो आपके अब डर नहीं जाना आप लोगों सरी क्या लेकि आ गया भूत भूत नहीं मैं बापको बता रहा हूं कि मिट्टी के बरात की रिचनकार कौन है तो कौन है दोस्तों आपको पता है कि जब सिव जी की बरात निकली तो बहुत सारे क्या आयते कि सिव बोले आंगे पीछे नाचे भूत भूत नाच रहते कैसे नाच रहते मिट्टी के लपेड़ पेड़ के नाच रहते बोले क्या मिट्टी की बरात आ गई यह लोगों ने देखा और मिट्टी की बरात आ गई बोले नहीं नहीं यह तो सिव जी की बरात रहे करें पीछे देखो ज़रा तो सब मिट्टी भभूत भभूत लगाए थे तो मिट्टी की बरात सिव मंगल से सुमन है मिट्टी की बरात अब आप कभी नहीं बोलोगे चितर में थोड़ा सा अच्छे से देख लेना है ले और अंगला बताना है आपको राहों के अन्युसरी किसे कहा जाता है चार मिकल्प है तार सब्तक के कभियों को सचनता बादी कभियों को च्छाया बादी कभियों को या हाला बादी कभियों को बहुत ही बढ़िया है दोस्तों है ना आपको बता है कि राहों का अन्वेसी राहों का अन्वेसी अन्की जो राहों का अन्वेसी बन गया है वो क्या करेगा अब आपको तार देगा बोले आप हमारे राहों के अनिवेसी बन जाओ अगर कोई आपके राहों का अनिवेसी बन गया है तो आपको क्या कर देगा तार देगा तो तार सब तक के कभियों को राहों का अनिवेसी कहा जाता है और किसने कहा है तो किसने कहा है अ किस ने अग्ये जी ने ठीक है याद रख लेना राहों का निवेसर तार सत्तक के कभियों को राहों का निवेसर किस ने कहा है यहां बात आई है कि दोस्तो समसेर कभियों का कभी ने कहा जाता है समसेर को लेकDING करता है सिकार जूक जाता करता है चूक जाता है और अभी कभी से पूछना की चूक गए तो वो लेगा चूका भी नहीं हूँ अभी चूका भी नहीं हूँ अभी और भी देखेंगे हम है ना तो सेर कभी-कभी सिकार चूक जाता है और उससे पूछोगे तो वो लेगा चूका भी नहीं हूँ अभी कौ सेर तो चूका भी नहीं हूँ अभी इरचना किसकी होगी समसेर बहादुर की होगी और इसे कम मिलेगा साहितकादी प्रुषकार 1977 में क्योंकि साथ साथ दोड़ रहते सेर और सिकार साथ साथ दोड़ रहते सेर चूक गया तो चूका भी नहीं हूँ अभी है ना साथ साथ क्या यानी 1977 में इसे साहित तकादिम पुरुषकार मिला था संसेर बहादुर की किरती है है ना चूका भी नहीं हूँ अभी बहुत ही प्रसिद्ध है पूछी जाती है आपकी एक्जाम में इस प्रकार से आपको याद रख लेना है ठीक है अंगला क्वेश्चन बताना दोस्तों सम समने गिर्जा तो समई देवता की रचना कार कौन होंगे गर्जा से घञ कुमार मातर समय के सामने गिर्जा नहीं चिए तो समाध्य देउता कभीता किसकी है गिर्जा कुमार मातुर की गिर्जा कुमार मातुर ठीक है एज जी याद रखनी माहिटतोरी याद रखनी है और याद रखेंगे जब व्यक्ति को मुक्ति मिल जाती है मुक्ति तो फिर अपन क्या करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं उसकी अपन लकली देते हैं और उसकी जलाते हैं तो क्या निकलती है नीली आग जब मुक्ति मिल जाती वक्ति को जलाते हैं तो नीली आग निकलती है तो नीली आग रचना किसकी होगी मुक्ति बोद की किसकी मुक्ति बोद मुक्ति बहुत कहने कि जो बिकल्प नमबर आपका वी है वो बिल्कुँ सही हो जाएगा वी नमबर ठीके याद रख लिना है सबी लोगों को निराला को महाप्रान कहा जाता है महाप्रान ठीक है निराला क्रांती कारी कभी ठीक है निराला सबसे ज्यादा ब्रोध हुआ और चंदमुक्त रचना प्रतम चंदमुक्त रचना इंद की जुही की कली है यह यह भी आपको याद रख ली नहीं है छायावाद के आधार में यख नाम हैं लोगों ने क्या नहीं कमा पाइब लचमी कका नहीं कमा पाई लचमी का कर्फ्यूम है लच्छमी नहीं कमा पाते तो लच्छमी नाराल यानि की जो बिकल्प नमबर आपका ए है वो बिलकुस सही हो जाएगा यह ना कल एक रचना अपन ने याद करी थी दोस्तों कोर्ट मार्सल कौन सी याद करी थी कोर्ट मार्सल तो कोर्ट जाना है तो स्वधेश के कोट जाना है स्वधेश के कोट जाना है और ब्रेंदावल लाल बर्मा ये तिहासे को पन्यासकार मान जाते हैं एक इनकी जो रचना पूछी जाती है म्रग नैनी है ना म्रग नैनी ब्रेंदावल लाल बर्मा जी की यह हमेशा पूछी जाती है तो यह चीज भी याद नांग बोडस बाल मुकंद गोप्त सीतला प्रसात्र पाठी या राजा लक्षमार से हैं तो आप कभी बोलोगे कि खुबसूरत बहु ने बहु को काई ने डस लिया नांग ने डस लिया चित्र में देखो खुबसूरत बहु को नांग ने डस लिया तो खुबसूरत बहु न परमाल और दूसरों का अगर माल चुराना है तो क्या करना पड़ेगा जगना पड़ेगा ये चोर लोग क्या करते हैं दूसरों का माल चुराते हैं तो वो रात में जगते हैं जग से बनेगा आपका जगनिक और क्या चुराते हैं परमाल दूसरों का माल चुराते हैं चोर रात में जग कर तो जगनिक ठीक है परमाल चुडाना है तो जगना पड़ेगा तो जगनेक परमाल रासो जिसे की आला खंड कहा जाता है और ये दोस्तो इसके जो रचिता है वो कोने जगनेक हैं ठीक है सबी लोगों को बैसे पता होगा अंगला है बीसल देव रासो की रचनाकार कोने कई बार एकजाम म हैं और दोस्तों आपको पता है कि बीसल देव रासों के रचनाकार कौन है वो है नर्पती नाल नर्पती और नर्पती दोस्तों कितने होते हैं हैना बीस नहीं होते बोले बीस पती नहीं होते एक पती होता है हैना बीस पती नहीं होते बीस क्या नहीं होते पती नहीं होते तो नर्पती 20 नर्पती नहीं होते एक होता है ठीक है तो बीसल दियो रासों के रचनाकार कौन होंगे नर्पती नाल ठीक है और अजमेर के सासक से समंदित थे दोस्तों है ना ये जो बीसल दियो रासी है और ये गीती का बमाना जाता है है इसको आपको याद रखना है अंगला ह कीरती लता की रचनाकार कौन है कीरती लता दोस्तों आपको पता है कि कीरती उसी की फैलेगी जिसमें बिद्या है जिसमें बिद्या है उसकी कीरती जगह जगह फैलेगी जिसमें बिद्या नहीं है उसकी कीरती नहीं फैलेगी तो जो कीरती फैलेगी कब फैलेगी जब बिद् तो कीर्ती लता बिद्यापती ठीक है तो कीर्टी फेलेगी तो कीर्टी लता बिद्यापती और दोस्तों आपको पता होगा कि बिद्यापती जी की कितनी रचनाएटी एक तो थी इनकी कीर्थी लता ठीक है कीर्थी लता और एक थी इनकी कीर्थी पता का कौन सी थी कीर्थी पता का और एक थी दोस्तो इनकी पदा वली ठीक है तो यह इनकी रचनाएं थी तीन तो पद लता पता का पद लता पता का ऐसी याद रखेंगे पद लता पता का तो यह इसमें बिद्या है उसकी कीर्थी फैलेगी इस प्रकार से आद भी करेंगे ठीक है वर्न रतना कर की रचना कार कौन है दोस्तों आपको पता है आप वर्न लिखते हो वर्न है ना जैसे आ अनार का आम का यह क्या कहलाते है वर्न तो वर्न आप अंधेरे में पढ़ोगे की जोत आले में पढ़ना है तो वर्न हमें जोती में पढ़ना है तो जो त्री सवर ठाक और है ना वर्न रतना कर की रचना कार कौन होंगे जो त्री सवर ठाक और यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका भी है वो विल्कु सही हो जाएगा अब मैं कभी पूछूँ आपसे वर्न रतन कर वो ले सरबर्ण तो हमें जोती में पढ़ना है तो जोत्री सर ठाकोर ठीक है अगला है राउल बेल की रिचनाकार कौन है दोस्तों आपको ट्रिक भी बताना है कौन सी अच्छी ट्रिक लगी है वो कमेंटर बताना है वीडियो के लास्ट में एक चेलेंज प्रसन दिया तो सोने में रोडा बन जाती है कौन सोने में रोडा बन जाती है बेल सोने में रोडा बन जाती है बेल तो राउल बेल और बेल बन जाती है क्या रोडा तो राउल बेल की रिचनाकार कौन होंगे रोडा कभी रोडा कभी यानि कि या नम्मर आपका बेल को सही हो जागा ठी गैसे ही आप सोए और किसी ने बेल बजा दी बाहर से तो रोडा बुझ जाती है आपके सोने में तो रोडा रोडा कभी की है रावल बेल ठीक तो दोला से जो सी नमबर है वो आपका बिलकुल सही आंसर होगा अंगला है दूस्तो बिजय पाल रासो के रिशनाकार कौन है चार विकल्प है और आपको पता है दूस्तो आपने गदर फिलम देखी होगी गदर फिलम देखी है शनी देवल अकेले और शनी देवल क्या करते हैं बिजय प्राप्त करने के लिए नल उखाड देते हैं बिजय प्रत्वी राज रासो के रचना कार कौन है दोस्तों प्रत्वी राज रासो और आपको पता है यह प्रत्वी है और इसका एक मात्र उपगरह कौन है चंद्रमा तो यहां पर प्रत्वी आया है तो इसका उपगरह भी कहां पर आएगा यहां उपगरह आजाएगा तो विराज रासो चंद बरदाई, प्रत्वी का उपकर है चंदरमातो चंद बरदाई, ये नमबर आपका, बिल्कु सही हो जाएगा, ठीके, अगला है दोस्तो, जवाहरे खुसरवी की रचनाकार कौन है, जवाहरे खुसरवी, और आपको पता है, कि जवाहर, हीरा, मौती, जव जबाहर एक किसके पास होंगे गरीब के पास कि अमीर के पास ए देखो ए जबाहर है हीरा मौती जबाहर और जबाहर जो होंगे वो किसके पास होंगे अमीर व्यक्ति के पास होंगे कि गरीब व्यक्ति के तो आपने विलको सही आंज पहचाना है कि सर अमीर के पास होंगे तो जो रचना होगी वो किसकी होगी अमीर खुसरो और खुसरवी से तो खुसरो है तो खुसरवी ठीक है अगला कोश्चन आपको बताना दोस्तो जै मैंक जस चंद्रीका के रचनाकार कौन है तो चार बिकल्प है और आपको पता है दोस्तो कि जब एक पती एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोत का ब्रत रखती है एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोत की ब्रत रखती हो जब चली मेंसे बह चांद को देखती है तो चांद कैसा नजराता है मधुर कैसा नजराता है मधुर तो मधुकर है ना मैंक मतलब भी चंद्रमा होता है और चंद्रमा की चंद का है वो कैसी नंजर आती है मधोर तो बदउकर जै मैंक जस्चंद्रीका कसी नंजर आ रही है । से मदुकर ठीक है जये महें कि जस चंद्री का चंद्री का नंजर आ रही है मदुर तो मदुकर ठीक है यानि कि जो सा नमबर है वो आपका बिलकुँ सही हो जाएगा सा नमबर ठीक है अंगला है खुमान रासो के रेचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है खुमान मतलब होत रचनाकार होंगे वो कौन होंगे दल पती बिजय खुमान से बनेगा दोस्तों आपका गुमान और हम बोलते ना कि गोरे रंग पर ना इतना गुमान कर कभी कभी कोई दल का पती बिजय प्राप्त करता है तो उसे गुमान हो जाता है गुमान तो गुमान से खुमान गुमान स कि रचनकार कुछ रहा को हैं? दोश्तों आपको पता भी तो है. आप बोलोगे धो सुनाओ. सर दोहा सुनाओ तो सर से सरहपा और दोहा सुनाओ से सो दोहा कोस है ना त्रेक अगर मैं इधर लिख दूँ कि त्रेक सर दोहा सुनाओ सर से सरहपा दोहा से दोहा कोस तो दोहा कोस की रचनाकार सरहपा ठीके अंगला है स्रापकाचार की रचनाकार कौन है हिंदी की पिर्थम रचना मानी जाती है दोस्तों और ये जो स्राबकाचार है आपको पता है कि जैन्धर में बैक्ति जब भगवान के पास जाता है तो स्राबक बन के जाता है भगवान के पास है ना है ना और भगवान को क्या बोलता है देव तो स्राबक जाता है किसके पास देव के पास स्राबक बन कर जाता है वेक्ति देव के पास तो स्राबकाचार के रिचनकार कौन होगे देव सेन ये देखो ये वेक्ति स्राबक बन कर गया है किसके पास भगवान या फिर देव के पास ठीक है तो स्राबक बन के जाना है देव के पास तो स्रापकाचार की रचनकार देवसेन 933 इसका रचनकार माना जाता है 933 इस भी ठीक है स्रापकाचार की और प्रतम रचना है हिंदी की अंगला है बुद्धी रास की रचनकार कौन है बुद्धी रास दोस्तों आपको पता है कि हम बोलते हैं कि वो बुद्धी साली लोग ह बुद्धी राज साली भद्र सूरी और किसी किसी की तो साली भी बहुत बुद्धी मान बहुती है बोलते हैं जिस जिसकी साधी हो गई बोले मेरी साली बहुत बुद्धी मान है है ना तो बुद्धी से बुद्धी और बुद्धी साली ऐसे याद रखना बुद्धी साली व आपको बताना है दोस्तों आपको पता है कि रेबंत गिरी एक परबत था जैन धर्म से संबंदित परबत है रेबंत गिरी और रेबंत गिरी की पर विजय प्राप्त करनी थी बहुत सारे राजा सोचते थे कि रेबंत गिरी पर क्या करनी है विजय विजय प्राप्त करनी है का ये जैसे इन्सूरी की रचना है, क्यांनि कि आपका जो बिकल्प नमबर सी है, वो सभी हो जाएगा. अगला है चंदनबाला रास की रचना कार कौन है? दोस्तों, चंदनबाला, हम जब मंदिर जाते हैं, तो चंदन की आस लगा के जाते ह। चंदन की आस ये देखो ये महासाय चंदन की आस लगा के बैठे थे तो इनको चंदन लग गया तो याद रख लेना चंदन की आस तो आसगू चंदन की आस तो आसगू ठीक है चंदन बाला रास किस की होगी आस से आसगू है ना चंदन की आस इतना याद करना चंदन की आस त कुमार पाल पिर्थी बोत दोस्तों आपको पता हुगा आज कल कि जो कुमार हैं वो सौम रस बहुत पी रहे हैं सौम है ना कुमार लोग सौम रस पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी सौम प्रभ सूरी इस प्रकार से याद करेंगे कुमार लोग सौम पी रहे हैं तो सौम लगाकर प्रञ्या यह प्रज्याई तिलक लगाकर क्या ले रहा है प्रग्या यानि की प्रितिग्या है ना बोई दे रहें कच्छू ली प्रितिग्या ली तिलक लगा कर ठीक है इस प्रकार सी जैए चंद्र प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तो चार बिकल्प है और आपको पता है दोस्तो कि केदार नात में हमें क्या करना है चंद्रमा का प चंद्रमा का प्रकास करना है कहां केदारनात में तो केदारनात भट केदार भट की रचना है जय चंद प्रकास जय मैंक जस्त चंद्री का ये मदुकर की है और जय चंद प्रकास ये केदार भट की है ठीक है अंगला है दोस्तो हमीर रासों की रचना कार कौन है दलपती बेज सारंग धर केदार और रब्रे पिर स्वांप्रखशूर्ぎ, तो हमीर रासो कही बार पुंची गई है, याद रख लेशे है, सारंग धर, ठीकै, हमीर रासो सारंग धर, सबसे पहले आपसे प्रम पूचना जाएगा और ट्रिक आपको बताना होगी, फिर ट्रिक मैं आपको बताऊँगा, ठीक है, सबसे पहले आपको बताना भरत मिलाप, सत्य बती कथा और अंगध पैच की रचनाकार कौन है, इस चार बिकलब हैं दोस्तो, चारों मैंसे आपको बताना है, दो सेकंड आपको दिये जाती हैं, और आपका बिलकुँ सही आंतर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इस्वर दास, इस्वर दास, दोस्तो हमारे इस्वर कौन है, वोले हमारे इस्वर तो कौन है, स्री राम है, स्री राम है, तो स्री राम से किसका मिलाप हुआ था, भरत मिलाप, भरत का मिलाप हुआ इस्वर से, तो भरत मिलाप इस्वर दास की, हैना, इस् इस्वर की किरपा से अंगद ने पैर जमाया था आपको पता होगा लंका में है ना अंगद ने कहा कि ये तो मेरे स्री राम की किरपा है तो किसकी किरपा से इस्वर की किरपा से तो भरत मिलाप भरत का मिलाप हुआ इस्वर यानि कि स्री राम से सत्वती कथा इस्वर की कथा स सत्त होती है और अंगत ने पेर जमाया इसवर की किरपासे तो अंगत पेज भी किसकी होगी इसवर दास की ठीक है ऐसे याद रखेंगे भरत मिलाप सत्त बती कथा और अंगत पेज यह तीनों ही रचना ए हैं दोस्तो यहां पर चितर में देखो कैसे भरत का मिलाप हो रहा है स्री राम इस्वर से ठीक है, अंगला है मिर्गाबत्ती की रचनाकार कौन है, चार विकल्पें दो सेकंड है, चित्र में भी आप देख लेंगे और आपको पता है दोस्तों, ये आपको बन देख रहा है ये आपको पूरा बन देख रहा है और बन में मिर्गा को मार रहे हैं है ना, स्री राम मिर्गा के पीछे दोड़ रहे हैं बन में, तो मिर्गा के पीछे दोड़ रहे हैं कहां पर बन में, तो कुतुबन, कुतुवन ठीक है, है ना बन में मिर्गा के पीछे दोड़ रहे हैं तो मिरगाबती की रचना कार कौन होगे? कुतुबन, यानि कि D नमर आपका बिल्कुछ सही होगा, और दोस्तों आपको पता है कि इस रचना को मिरगाबती को जो है, आचार रामचन सुखने सूफी काबधारा की पिर्थम रचना भी माना है, तो ये चीज भी आपको याद रखनी है, अगला देखो, अबद बिलास की रचना कार कौन है, अबद बिलास, दोस्तों मैंने आपको कई बार बताया है कि अबद का लाल, अब वो गाना पड़ती ना, बना की अबद पुरी ससुराल बराते को को जैहते, तो अबद का लाल, इतना वस्याद रखना, अबद का लाल तो लाल डास, अबद बिलास की रचना कार कौन होगे, लाल डास याईनि कि आपका डी नमबर बिल्कु सही हो जाएगा, अगला देखो, रामाएड महाना तक की रचना कार कौन है, दोस्तो आपको पता है, आप रामाएड पढ़ते हो, और आपको पता है कि रामाएड हमारी क्या है, प्राण है, रामाएड हमारी प्राण है, तो रामाएड महाना तक की रचिता कौन होगे, एक कॉस्टिन पूछा गया है कई बार, कोई दोस्तो त्रिक भी आपके सामने है उत्तर भी चेन आपको करना है तो मैं अगर आपको पड़ाई करबा रहा हूँ, ट्रिक दे रहा हूँ, तो आपका ध्यान अग्र नहीं जाना चाहिए, तो ध्यान मंजरी और कहानी जाना चाहिए, अग्र तो इसकी रचनाकार कौन होंगे? अग्रदास ठीक है ध्यानमंजरी की रचनाकार अग्रदास ध्यान अग्र कहीं नहीं जाना चाहिए है ना तो अग्रदास एनि कि जो B नमबर है वो आपका बिलकु सही हो जाएगा हनुमान नाटक के रचनाकार कौन है दोस्तो आपको बताना है इसके पहले मैंने लगभग 30 से 35 वीडियो दोस्तो टिर्की वीडियो डाल दिये हैं वो जरूर देखेंगे सब कुछ याद करवा दिया हिंदी साहित में और हनुमान नाटक और दोस्तो आप हनुमान के बात हनुमान ने दिखा दिया कि मेरे हिर्दय में राम है ऐसे सीना पार के चित्र में देखो मेरे हिर्दय में स्री राम है कौन है स्री राम तो हनुमान नाटक जो होगा वो किसका होगा हिर्दय राम का क्योंकि हिर्दय में कौन है हनुमान के हिर्दय में कौन है राम तो हिर्द रचनाकार हिर्दयराम, हनुमान के हिर्दय में राम ब्राजमान है, तो हनुमान ना टक हिर्दयराम, ठीक है, इस प्रकार से, हनसा वली की रचनाकार कोन है दोस्तों, चार बिकल्फें, चितर में देख लेना जरा, कि यह हस रहे हैं, अब आप जैसे अपन लोग पढ़ाई कर रहे हैं, और पढ़ाई की बक्त कोई हस रहा है, तो आप बोलोगे यार साइट में जाके हस लो, साइट में जाके हस लो, अगर हसना ही है तो, है ना, तो इनसे बोल दो, साइट में जाके हस लें, तो हस लें, तो हनसा वली, और साइट में, तो इसाइट, असाइट, साइट site, site से site तो हसें site में जाके तो asite ठीक है, हनसा वली यह asite की रचना है, site में जाकर हसो तो हसो site में तो हनसा वली, site, asite ठीक है, अंगला है, रूप मंजरी की रचनाकार कौन है दोस्तों, 4 बिकल्ट हैं, और मैंने कई बार आपको याद करवाया है यहाँ पर देखो रूप मंजरी के जो रचनकार है वो कौन है नंददास नंददास है अब नंद दोस्तों आपको पता है यह देखो यह सास बहु और यह नंद है ना और आप जल्दी बताओ रूप किसका अच्छा लग रहा है रूप किसका अच्छा लग रहा है किसका नंद का बोले नंद का रूप बहुत अच्छा है नंद का रूप जिसे ननद बोलते हैं या नंद तो नंद का रूप अच्छा है तो नंद का रूप अच्छा है इसलिए नंददास की रचना कौन सी हो जाएगी रूप मंजरी अब आप से कभी पूछा जाएगा रूप मंजरी वो लिए रूप तो नंद का अच्छा है सर तो नंददास है ना याद रख लेना कशन भक्ति था का कि ये कभी थे और इनके गुरू का नाम था बिठ्थलनात ठीके तो नंददास बी नम्मर आपका नभी ज्यान सीखना चाहिए पुराना नहीं नभी नभी ज्यान हमें सीखते जाना चाहिए नभी नभी तो ज्यान दीप की रचनाकार कौन होंगे पुलिसर नभी नभी ज्यान सीखना है तो कौन सेख नभी है नभी नभी नया नया तो सेख नभी की रचना है कौन सी ज्या तो ये नभ में भी चले जाएंगे, बोले इस तुर नभ में हैं, अब आप यहां से चले जाओ, तो भक्त, भक्ती के लिए नभ में चले जाएंगे, तो भक्त माल की रचनाकार कौन होगे, भक्त, भक्ती के लिए कहां जा रहा है, नभ में, तो नाभादास, है ना, नभ में तो नाभादास, भक्तमाल की रचनाकार नाभादास, इस प्रकार से देखो, यहाँ पर भक्ती, भक्त और भगवान, अगर भगवान की भक्ती के लिए नभ में जाना पड़े, तो नभ में भी चले जाएंगे, भक्तमाल, नाभादास, इस प्रकार से कई बार पूची गई है अंगला है आपको वर्वे रामायन की रचना कार कौन है दोस्तो आपको पता है कि मैंने आपको याद कर भाई थी तुलसी दास की पूरी रचना है कौन सी रचना ब्रज में हैं कौन सी अबदी में हैं मैंने आपको बताया था कि जिस रचना में राम और मंगल आए जिस रचना में राम और मंगलाय वो समझो अब दी भासा की ठीक है और बाकी ब्रज भासा की है ना इनकी जो बारा प्रमानक रचनाय मानी गई है उन मैं से ठीक है तो बरबे रामायन दोस्तों किसकी है तुलिसी दास की अब इसको कैसे याद रखोगे अब ये तुलिसी दास की रचना है तो इन्होंने रामचरत मानस की रचना की है तो इन्होंने बार-बार रामाइड पड़ी होगी की नहीं देखो ए इन्होंने बार-बार रामाइड पड़ी एक रचना इन्होंने कर दी बार-बार से बरवे रामाइड वरवे रामाइड तुलसी दास ठीक है अब अगला बताना है आपको अनुराग मासरी की रचनाकार कौन है दोस्तों अनुराग मतलब होता है प्रैम प्रैम अर्था प्यार तो आपको बताना है कि यह देखो नूर जहां है ना नूर जहां इतनी सुंदर थी इतनी सुंदर थी कि इनसे सभी क्या करते थे अनुराग रखत प्रेम रखते थे है ना तो कौन नूर जहाँ बहुत संदर थी तो इंसे लोग क्या करते थे प्रेम करते थे अनुराग रखते थे तो अनुराग बाशुरी के रचना कार कौन होंगे नूर मोहमद नूर नूर मुहम्मद बोले अनुराग किसे रखते थे नूर से अनुराग किसे रखते थे नूर से तो अनुराग वासुरी की रचनाकार नूर मुहम्मद ठीक है नूर से अनुराग सभी करते हैं तो इस प्रकार से याद रख देना और अनुराग वासुरी कई बार पूछी भी ग नारायन की बारता सुनाती हैं, ताई नारायन की बारता सुनाती हैं, सुनाती हैं कि नहीं आपके घर में सुनाती होंगी, ताई नारायन की बारता सुनाती हैं, तो छेताई बारता की रेचनाकार कौन होंगे, नारायन की बारता सुनाते हैं तो नारायन दास, यह देखो लच लच्छमी नारायन नारायन की बारता सुनाते हैं ना कौन ताई में आपकी उत्तरे दोस्तों डानलीला की रचनाकार और आपको पता हैँ डोस्तों, कि जो दान करते हैं और हमेशा दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है जो दान नहीं करते हैं उन्हें नहीं पता ये चीज लेकिन जो दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है तो दान लिला की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे दान लिला की रचना करने में परमानंद आता है रसका दान करने में इस परकार से याद रखने ना रसका दान करने में परमानंद आता है तो दान से दान लीला और रसकान की भी है और परमानंद की भी है है ना ये भी आपको याद रखनी है ठीक है दान लीला की रचनाकार राम चंदरीका की रचन अब घर कहा, और एक किसकी रचना है, आपको पता है, कि राम के केस चंद्रिका से चमक रए, तो राम चंद्रिका किसकी रचना होगी, क्या चमक रए, केस चमक रए तो केस ओदास है ना यहाँ पर देखो राम के केस चंदरिका से चमंक रहे तो राम चंदरिका केस ओदास ठीक है राम चंदरिका केस ओदास अधिकांस लोगों को पता है अंगला है अनेकार्थ मंजरी की रचनाकार कौन है दोस्तों हमने पढ़ा था वहाँ पर नंद नंद के कई अनेकर्थ निकलते हैं जैसे एक नंद बहु की नंद हो गई ठीके दूसरी नंद क्या हो गई नंद बाबा हो गई है ना तो अनेकर्थ निकल रहे हैं न नंद के क्या निकल रहे हैं अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकर्थ मंजरी किसकी रचना होगी किसकी होगी अनेकर्थ किसके निकल रहे हैं अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो नंद दास रूप अच्छा है नंद का, तो रूप मंजरी नंददास, नंद के अनेकर्थ निकलते हैं, तो नंददास, है ना, नंद के अनेकर्थ निकलते हैं, तो अनेकर्थ मंजरी नंददास, यानि कि जो स्री नंबर है, वो बिल्कु सही हो जाएगा, है ना, अब मैं कभी पूछू आपसे अनेकर्थ मंजरी किसकी है तो आप बताओगे सीधे से सर की अनेकर्थ निकलते हैं नंद के एक नंद कार्थ होता है बहु की नंद एक नंद कार्थ होता है नंद बाबा तो यह से अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकर्थ मंजरी नंद दास ठीक है दो तो भक्त भक्त नामावली की रचनाकार कौन है भक्त नामावली अभी हमने भक्त माल पड़ी थी बोले भक्तों को अगर नब में भी भक्ती करने जाना पड़े तो वो नब में चले जाते हैं भक्त है ना बैसे ही भक्त नामावली और दोस्तो जो भक्त लोग होते हैं ओरिजनल भक्त ह होते हैं इनके नाव ये प्रत्वी है और ये उत्री धुर्व ये दक्ष्री धुर्व तो इनके नाम धुर्वों पर लिखवाना है भक्तों के नाम धुर्वों पर लिखवाना है इतना वसियाद रखने हैं भक्तों के नाम धुर्वों पर लिखवाना है तो भक्त नामावली भक्त नामावली किसकी रिचना होगी धरोबदास धरोबदास और आपको पता है रतिवी के दो धरोब हैं उत्री धरोब दक्ष्री धरोब है ना और इनके नाम कहां लिखवाना है धरोबों पर लिखवाना है भक्तों के नाम तो ध्रुपदास की रिचना होगी कौन भाक्ते नामा वली ठीक है अंगला है सुदामा चरित की रिचना कार कौन है दोस्तो यह जो सीन है आपने यह बाला वीडियो जरूर देखा होगा सुदामा जी और करशन जी का मिलन और आपको पता है दोस्तो कि जो सुदामा जी थे व पहले भी करवादी है ऐसी रचनाय रखी हैं, जो परिक्षाओं में भी आती हैं और आपको पता भी ना हो, है ना, ऐसी कुछ कठिन सी, बाकि तो आपको तुलशी दास की पता हैं, सूर दास की पता हैं, कबीर दास की बीजग पता है, वो रख सकते थे, लेकिन वो भी हम बता देंगे बाद में, लेकिन अभी बहुत ही महत्पूर्ण और थोड़ी सी कठिन वाली, सीता यन की रचना कौन हैं दोस्तों, आपको पता है, कि सीता किस की प्रिया थी, यह देखो, सीता राम की प्रिया थी, तो राम प्रिया सरनदास, और राम की सरनदास में रहती थी, तो राम प्रिया सरनदास, तो राम की प्रिया कौन थी, सीता, तो सीता यन की रचना कार बोले सीतायन, अच्छा, सीता तो राम की प्रिया थी, तो राम प्रिया सरनदास, ठीके, यानि कि जो आनम्मर है वो आपका बिलकुँ सही हो जाएगा, ठीके, अंगला बताना है दोस्तों, युगल सतक की रचनाकार कौन है, ये चार बिकल्प हैं, और आपको देख रहा होग युगल, है ना, और बोलते हैं, जुगल जोड़ी है यार आपकी तो जुगल, युगल, ठीके, तो युगल, युग, है ना, युग कहेंगे इसे, युग, तो युग से युगल, और युगल काई का युगल है, ये भटा का युगल है, तो स्रीभट, युगल से युगल सतक और युगल सतक सिरी भट है ना भट याद कर लिए न भटा के भट के भटा के क्या युगल भटा के युग तो युगल सतक सिरी भट ठीक है अब जो आपका question है दोस्तो सब्द रसाइन की रचनाकार कौन है इस सब्द रसाइन है और चार बिकल्ब में दो सेकंड आपको दिये जाते हैं तब तक मैं आपको बता दूँ कि सब्द को रसाइन देव सब्द को रसाइन देव है ना हम बोल देते ना यार रासन पानी देव रासन पानी देव यहसे ही सब्द को रासन पानी देव तो देव से देव कभी, यानि कि आपका जो सी नमबर है, वो विल्कुस सही हो जाएगा, सब्द को, अब क्या सी याद रखोगे, सब्द को रासन पानी देव, यानि कि सा नमबर, ठीक है, अगला है कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन है दोस्तो, दोस्तो आपको कुछ न दोस्तो, मैंने आपको कई बार याद करवाया है, कि कुली की चिन्ता सभी को रहती है, आपको भी रहती है, हमें भी अपने कुली की चिन्ता रहती है, आपको भी अपने कुली की चिन्ता रहती है, तो यहाँ पर आया है कुल, और कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन हों हैं, चार विकल्फें और दो सेकंड आपको दिये जाते हैं, और आपको पता है कि जब ब्रह होता है किसी व्यक्ति को, तो उसको कुछ समझ में नहीं आता, वो कैसा बोजाता है, बिलकुल तो बोधा हो जाता है अपन बोलती है तुम तो बोधा हो गये हो है ना ब्रह जब होता है वैक्ति को तो वो उसको कुछ समझ में नहीं आता और बोधा बन जाता है तो ब्रह बारिस की रचनाकार कॉन होंगे कौन हonget बोधा बोधा कभी होंगे यानि सानमय आपका बिलकु सही हो जाएगा जब ब्रह की बारिस होती है तो वेक्ती बोधा बन जाता है वैसे ही रचना है ब्रह बारिस और ब्रह बारिस की रचनाकार कौन है बोधा याद रख लेना यह सिर्फ रिलेट और याद करने का तरीका है ठीक है तो सानम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अंगला देखो चंद माला की रचना कार कौन है दोस्तों बहुती वड़ीया रचना पूची जाती है यह चंद माला कई बार पूची गई है कि सवदास जी की विज्ञान गीता राम चंद रचने का किसों में हमें चंद की माला पहंननी है तो केस जाती हैं तो कवित्त यतनकार की रचनाकार को हैं सब्सक्रीकाल की और अब eyes है दोस्तों कि जो सेना है वो हमारी रतन के समान है हमारे देश की सबसे अनमोल जो रतन है वो हमारी सेना है तो सेना रतन है तो कवित रतना कर कि रचना कार कौन होंगे कौन होंगे रतन है तो सेना पती सेना पती यानि की बी नम्मर आपका बिल्कु सही है अब आप कभी नहीं बोलना दोस्तों सेना हमारी क्या है अनमोल रतन है तो रतना कर कवित रतना कर सेना पती ही के इस प्रकार से अंगला है मादबा नल काम कंदला की रिचना कार कौन है दोस्तों मादबा नल काम कंदला है ना दोस्तों नल का काम करते करते नल का काम करते करते आलम बिगड़ जाता है क्या बिगड़ जाता है नल का काम करते करते आलम बिगड़ गया यानि कि जो आ नम्मर है वो बिल्कु सही होगा नल मादवा नल काम कंदला काम करते करते नल का काम करते करते आलम बिगड़ गया तो आलम जी इसकी रचनाकार होंगे यानि कि बिकल्प नम्मर आपका आलम के अगला है दोस्तो रतन हजारा की रचनाकार कौन है इससे पहले लगबग 25 वीडियो टिर्की वीडियो मेंने डाले हैं पूरे संप्रदाय पूरी रचनाय बहुत सारी चीज़े याद करवा दी साहित अकादमी से पुरुस्कुत रचनाय ग्यान पीट ब्यास सम्मान से सब कु से देखना है और रतन हजारा की जो रचनाकार है वो कोन है और एक चीज़ बताना दोस्तों तो प्रथिवि से इसके रचनाकार होंगे और प्रथिवि से किसका वास्विक नाम था रशन इधी रस निदी का वास्तिक नामता प्रतिबी से हैं याद रख लेना रतन हजारा रस निदी साहसमार आपका यहां पर बिल्कु सही हो जाएगा अंगला कोस्चेन है सकुनतला नाटक की रचनकार कौन है चार विकलबें देखो आपने रामायन महानाटक पूछा गया आपसे हनुमान नाटक आपसे पूछ दिया अप परिक्षों में और सकुंतला नाटक ये तीनों नाटक पूछे जाते हैं दोस्तों है ना हनुमान नाटक हिर्दयराम है ना और रामायन महानाटक प्राणचंद चोहान और इस सक संकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती, तो बाज नहीं आती तो नेवाज, और दोस्तो रामाइड महा नाटक मिने आपको याद करवाया था, कि रामायण महानाटक, रामायण हमारी क्या है, प्राण है, तो प्राणचंद चोहान है ना, और हनुमान नाटक, तो हनुमान जो है, अपने हिरदय में राम को रखते हैं, तो हिरदय राम, हनुमान नाटक, हिरदय राम, रामायण प्राण है, तो प्राणचंद चोहान, हनु हिर्दय में राम रखते हैं तो हिर्दय राम और सकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज ठीक है यह आपको याद रखना है अंगला है दोस्तों प्रबोध पचासा की रचनाकार कौन है चार बिकल्पें आपको कमेंट में जरूर लिखते जाना है अपने जिसका उत्तर आपको बताना होता है और प्रबोध पचासा की जो रचनाकार है वो कौन है पदमाकर आपको दोस्तों पचास पदम चलना है पचास कदम या फिर पचास पदम क्या है पचास पदम चलना है तो पदमाकर पचास पदम चलना है तो पदमाकर इनकी रचना ये गंगा लहरी है दोस्तो गंगा लहरी है जगज दुनोध है प्रबोध पचासा है यह रचना है हमीशा पूछी जाती है प्रपदमाकरजी की ठीके अंगला प्रस ने हेत तरंगणी की रचनाकार कौन है हेत तरंगणी के बताना है दोस्तो अब एक चीज बताना कि अगर दोस् तरंगनी की रचनाकार कौन होंगे हित तरंगनी की रचनाकार होंगे दोस्तो किरपा राम और हिम तरंगनी आपने पड़ा होगा माखलाल चतरवेदी का हिम तरंगनी है ना हिम तरंगनी माखलाल चतरवेदी की और हित तरंगनी किरपा राम की क्योंकि हित किरपा राम की होती है तो हित होता है यानि कि जो आपका ए नम्मर है वो बिल्कों सही हो जाएगा ठीक है अंगला है अध्यात्मे प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तों अगर आप अध्यात्मे करोगे अध्यात्मे से जुड़ जाओगे अध्यात्मे यानि कि भगवान की भक्ती से अगर आप जुड़ जाओगे तो आपको दुख नहीं मिलेगा, आपको क्या मिलेगा सुख मिलेगा, अगर अध्यात्म से जुड़ जाओगे और अध्यात्म का प्रकास अगर आपके जीवन में आ जाए, तो आपको सुख मिलेगा यानि कि सुखदेव मिस्त्र अध्यात्म का प्रकास आपके जीवन में आ जाए तो आपको क्या मिलेगा सुखदेव मिस्त्र इसके क्या हो जाएंगे रचनाकार हो जाएंगे किसके अध्यात्म प्रकास की ठीके तो सा नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा अंगला है सिवरा भूषण में 105 अलंग कारों की बात की गई है दोस्तो वैसे भरतमुनी ने चार अलंग कार बताए हैं है ना और सिवराज भूषण के जो रचनाकार है कौन है भूषण और भूषण को जा उपनाम है ये भूषण उपनाम है इनका बाकि इनका बास्तविक नाम कुछ मनीराम मानते हैं है ना तो ये याद रख लेना भूषण के सिवराज भूषण इनकी रचना है चतर साल दसक है सिवराज भूषण है है ना और अंगला है यमुना लहरी की रचनाकार कौन है चार विकलप आपको दिये जाते हैं दोस्तों यमुना और आपको पता है गंगा कुंत ते कौन ग्वाल ग्वाल किसे बोलते थे श्रीकष्ण को तो ग्वाल कभी यमुना में कुंत गे ते कौन ग्वाल तो ग्वाल कभी की ऊज़ना होगी कौनसी यमुना लहरी यह चित्र के माध्य मत से देख़ो धोस्तो इ Blair 입니다 एुज यह सेंज इस सेशनां को पकड़ने कुंद गए थे गवाल यानि की स्रीकर्ष्ण है, है ना यमुना लहरी, तो यमुना लहरी गवाल कभी की और गंगा लहरी पदमा करकी, ये चीज़ याद रखनी है, अंगला है सभा मंदन की रचनाकार कौन है, सभा मंदन, दोस्तों सभा को इसी हो, सभा आपने देखी होगी दुनिया में बहुत सारी सभाएं होती है लेकिन सभाओं में गरीबों का बोल बाला नहीं होता किसका होता है अमीरों का अमीरों का बोल बाला होता है आपने देखा होगा अमीरों का बोल बाला होता है तो सभा मंदन की रचनाकार कौन होंगे अमीरों का होता है तो अमीरदास कौन होंगे अमीरदास अब याद रख लेना मैं पूछूँगा सभा मंदन किसका है तो आप बोलोगे सर सभा में गरीबों की पूछ नहीं होती अमीरों का बोल बाला होता है तो अमीर दास तीके यानि की यसार नमर आपका बिलकुष सही होगा और अगर ट्रिक अच्छी लगे तो जो कमेंटरेंबें बता देना और कौन सी सबसे अच्छी चजरे लगी है वो भी आपको कमेंटर बताना है इसके लता की रचनाकार कौन है दोस्तो चार बिकल्पें इसके लता और आपको पता है कि रीती काल में कौन सा ऐसा कभी है जो इसके की लताएं फैला रहा था कौन फैला रहा था आपको पता है कि इसके की लताएं फैला रहा था तो वो फैला रहा था गहनानंद गहनानंद कभी थे जो इसके की प्यचनाकार कोन हैं अब 4 विकल्स में दो सिकेंड आपको दिये जाते हैं सुधा- निधी जैसा समझते हैं अगर बच्चो कोई तोस्ट या ब्रेड मिल जाए तोल बच्चे क्या समझते हैं सुधा मिल गया है से सुधा की निधी मिल गई क्या मिल जाए तोस्ट मिल जाए तोस्ट मनलब तोस्ट कभी है ना सुधा समझते हैं बच्चे अगर तोस्ट मिल जाए तोस्ट कभी ठीक है तोस्ट कभी हो जाएंगे इस प्रकार से सुधा निधी की रचनाकार कौन है तोस्ट कभी है है ना लाके ग्यारा हो जाते हैं, लेकिन नौरस आप पढ़ते हो, तो नौरस में अगर आपको पिर्बीन होना है, तो क्या है यहाँ पर पिर्बीन, कुछ-कुछ लोग नौरस में पिर्बीन होते हैं, यहना बहुत सारे लोग नौरस में पिर्बीन हैं, हम बोलते हैं यार आप तो नौरस में पिर्बीन हो तो बेनी पिर्बीन यानि सा नम्मर आपका बिलकुस सही हो जाएगा ठीक है आप भी नौरस में पिर्बीन हो तो बेनी पिर्बीन नौरस तरंग की रचनाकार बेनी पिर्बीन इस परकार से याद रखेंगे सुजान चरित की रचनाकार कौन है दोस् सूजान के प्रेयर में सूजन आ गई तो सूधन कभी, सूजान चरित के रचनाकार कौन होंगे, सूधन कभी, क्योंकि सूजान के प्रेयर में क्या गई, सूजन तो सूधन, इस प्रकासिदे को यह सूजन आ गई, और सूजन आ गई तो कौन होंगे, सूधन कभी होंगे, अब कभी बूलना नहीं, बोले सर सोजान चरेत, हाँ सोजान के पेर में क्या आ गई, सूजन आ गई, तो सूधन कभी, इस प्रकार से याद रखेंगे, अंगला है अंग दरपन की रिचनाकार को आने दो, तो फोटो में देखो जरा, अंग दरपन, हैना, अपने अंगों को दरपन में देखकर क्या लेते हैं लोग, रस लेते हैं, तो रस लीन, रस लीन, अंग को, अंग को दरपन में देखकर रस लीन, हैना, अंग को दरपन में देखकर रस लीन, चित्र को देखो और उत्तर बताओ, अंग को दरपन में देखकर रस लीन, यानि सा नम्मर आपका तो आपको पता होगा कि जो सेना होती है वो ब्रक्चों की ओट लेकर के बच बच के दुस्मनों पर क्या करती है बार करती है तो काईपर ओट लेकर के कल्प ब्रक्च आपने सुना होगा एक कल्प ब्रक्च नाम सुना होगा कल्प कल्प आया है तो कल्प एक ब्रक्च होता है और ब्रक्ष की ओट ले लेकर के है ना हमारी सेना क्या करती है दुसमनों पर बार करती है तो कुन करती है सेना तो काब कल्प द्रोम कल्प अब कल्प याद रख ले ना कल्प ब्रक्ष है और कल्प ब्रक्ष की ओट लेकर सेना दुसमनों पर बार करती है तो सेना पती सेना हमा आपके रचनाकार कौन है दोस्तो दो सेकंड है आपके पास और आपको पता है दोस्तो कि भारत में बकरी बहुत हैं भारत में बकरियां बहुत हैं अगर किसी की बकरी को थोड़ा सा कुछ हो जाता है तो लोग बिलाप करने लगते हैं भारत में किसी की बकरी को थोड़ा सा तो भारतेंदू, किसकी रचना हो जाएगी यह, भारतेंदू, बोले बकरी को कुछ हो गया तो बिलाप करते हैं भारत के लोग, तो भारतेंदू जी की रचना हो जाएगी, यानि कि जो आनम्मर है वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा, ठीक है, अंगला है दोस्तो आनन दर्न प्रेमगन आंद्रण wzदय रचना थो दोस्तों 4 बिकल्प है और47 में आपका बिल्कू सही आंसर क्या होगा दो सेकन्ड में आप ने उत्तर का चेहन किया है प्रेमगन बद्री नारान चोंदरी प्रेमगन की रचना थो आनन्ण दरण रचना किसकी होगी प्रेम घन की की भाष्तेंद्व की प्रेम घन की होगी ना और दोस्तु आप को पता है एक इनो ने आनंद काधंबम पत्री पिप्त है कि हमारे ए प्रापर्टी है हमारी बो है हमारे पास यत्ती संपत्ती है लेकिन जो प्रैम रूपी संपत्ती थी वो किसके पास थी आपको पता होगा आप पढ़ते हैं कि मोहन के पास मोहन यानि कि स्री कर्ष्ण के पास थी दोस्तों प्रैम रूपी संपत्ती तो याद रख पत्ति किसके पास थी मोहन, तो मोहन से बनेगा जग मोहन, ठाक और जग मोहन की रचना है, प्रेम संपत्ति लता, ठीक है, अंगला है मन की लहर की रचनाकार कौन है, दोस्तों, दो सेकंड में आप अपने उत्तर के चैन करेंगे, और मैं आपको बता दूँ, कि अगर कभी मन म मन में लहर उठ जाए कि हमें पढ़ाई करना है, कभी मन में लहर उठ जाए कि हमें पढ़ाई करना है, तो उसका प्रताप बहुत होता है, दोस्तों, उसका प्रताप बहुत होता है, और आप IES, IPS बन जाते हो, है ना, तो मन में पढ़ाई की लहर उठानी है, है ना, और उस लहर का इतना प्रताफ होगा कि आप I.S. बन जाओगे तो काई का प्रताफ है मन की लहर का प्रताफ है बोले ये तो I.S. कैंसे बन गए वो तो ये तो मन की लहर का प्रताफ है जो हम I.S. बन गए तो मन की लहर का प्रताफ इसलिए प्रताफ नाराण मिस्तर यानि कि यह नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है अंगला कोश्टन दोस्तो भारत बारह मासा के रचनाकार कोने चार बिकल्प हैं दोस्तो हम देखते हैं कि भारत में नहीं सब जगा कितने मास होते हैं बारह मास होते हैं यहना बारह महिना होते हैं आपको पता है कि भारत में 12 मासा जो है राधा और कर्ष्ण की क्या की जाती है पूजा की जाती है भारत में 12 मासा राधा कर्ष्ण की पूजा की जाती है तो भारत 12 मासा की रेचना कार कौन होगे कौन होंगे राधा करशनदास है ना बोले सर भारत में 12 मासा राधा करने की पूज़ा की जाती है इसलिए राधा करशनदास इसके रचेता हो जाएंगे ठीके पावस पचासा के रिचना कोई है दोस्तों चार बिकल्प है तब तक मैं आपको बता दूँ यहाँ पर एक क्या रहा है पाव है ना और एक क्या रहा है पचास अब आपको पाव पचास बार पढ़ना है किसके अंबे आप वो आरती करते ना अंबे तू है जगदंबे काली पढ़ते ना आरती वो ही है पाउं पचास बार पढ़ना है वो ले अंबे के तो अंबे से बनेगा अंबी का दत्थ व्यास अंबी का दत्थ व्यास पाउं पचासा पावस पचासा इस परकार से पावस पचासा और अंबे के पढ़ना है तो अंबी का दत्थ व्यास की रचना होगी कौन सी पावस पचास कितने बार प्रना है 50 बार किसके अंबे के तो अंबी का दर्त व्यास ठीके अंगला है भारत दुर्दसा की रचनाकार कौन है तो आपको पता है कि भारत दुर्दसा है अब यहां पर भारत आ रहा है और भारत दुर्दसा तो यह भी रचना किसकी होगी भारत इंदु की होग इस प्रकार से आपका D-Number बिल्कुँ सही हो जाएगा नेक्स भारत धर्म की रचनाकार कौन है दोस्तों भारत धर्म और आपको पता है कि भारत में जब लोग धर्म करते हैं तो दोस्तों किस के पास जाते हैं अंबे, अंबे माता है ना काली जी के पास जाते हैं भारत में धर्म करते हैं लोग अंबे के पास जा करके तो अंबी का दत्त ब्यास है ना अंबी का दत्त ब्यास भारत धर्म की रचनाकार कौन होगे अंबी का दत्त ब्यास यानि सानम्मर आपका बिल्कुँ सही हो जाएगा देश दसा के रचनाकार कौन है दोस्तों देश दसा बताना है दोस्तों अब क्या हुगा कि स्रीकर्ष्ण और राधा राधा और कर्ष्ण सोचते होंगे कि अपने समय में भारत की दसा बहुत अच्छी थी है ना बहुत प्रेयम करते थे लोग अब देखो देश की दसा कैसी ह हो गई कौन सोच रहे हैं राधा कर्ष्ण राधा कर्ष्ण तो राधा कर्ष्ण दास है ना राधा कर्ष्ण दास देश की दसा है अब याद रख लिए ना कभी नहीं बोला कौन सोच रहे हैं देश की दसा कैसी हो गई राधा कर्ष्ण दास यानि डी नम्मर आपका बिल्कु बहुत होता दोस्तों आपने अंदाज किया होगा अपने आसपास पड़ोस में अपने बारी बुजर्ग होते हैं वो लोकोक्ती फैंक देते हैं कात कुछ है कुछ होता है और डॉलाग में लोकोक्ती फैंक देते हैं तो लोकोक्ती का प्रताप बहुत होता है क्या होता है प्र दसरत बिलाप दसरत बिलाप की रचनाकार कौन है चार बिकल्प हैं और दोस्तों आपको पता है कि जो दसरत बिलाप है कि दसरत बिलाप भारत के लोगों ने देखा कि अमेरिका के लोगों ने देखा जब रामाण चल लही थी लॉकडाउन में तो क्या चल लही थी रामाण और रामान में जब बनवास हुआ राम जी को तो दसरत बिलाप कर रहे थे और दसरत बिलाप कर रहे थे भारत के लोगों ने देखा भारत के जन बच्चों ने देखा तो दसरत बिलाप की रचनाकार कौन होंगे भारत के ने देखा तो भारतेंदू है ना अमेरिक्या वालन से जोड़ना है भारत यंदु को भारत से और आपको पता है कि भारत में ऐसी बर्शा होती है। कि पेडों में एक फूल नहीं पूरा पूरा गुच्छा ही फूलता है। पेडों में एक फूल नहीं पूरा फूल का गुच्छा फूलता है कहां पर भारत में तो भारत में बरसा होती है तो बरसा बिनोद है ना और फूलों का गुच्छा फूलता है तो फूलों का गुच्छा ये भी भारतेंदु की है बरसा बिनोद भी किसकी है भारतेंदु की है तो बरसा बिनो, तो फूलों के गुच्छाई किस्की है? बारतहिनु जी यनि d नम्मर आपका बिल्कुस सही होगा सो अजान, एक सुजान की रचनाकार कोन है दोस्तो? सो अजान, एक सुजान, बोले अहसा क्या है सुजान में? कि सो अजान और एक सुजान ऐसा क्या है सुजान में तो बोले भया सुजान के बाल बहुत अच्छे हैं क्या है सुजान क्या आपने देखा होगा घनान अन्जी की प्रेम क्या का नाम था सुजान है ना अब बोले सो अजान और एक सुजान तो बहुत सारे लोग बोले यार बाल चे बनेगा बालकर्ण भठ सुजान की क्या है बाल बहुत अच्चे हैं एक जान और 100ौ सुजान और एक की है बालकर भठ जी का इस सार नमर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा है ना हिंदी प्रदीप के रचनाकार थे तो हमने आपको याद करवाई थी प्रदीप के बाल भटा से भरत गए है ना प्रदीप हिंदी प्रदीप और बाल से बाल करनबट इस प्रकार से आपको याद रखना है अंगला है दोस्तो नूतन ब्रमचारी की रिचनाकार कौन है और चार विकल्ब हैं दो सेकंड है नूतन मतला होता है नया नूतन मतला होता है क्या नया अब नया ब्रमचारी नया ब्रमचारी कौन बनेगा कोई बालक ही बनेगा कोई बाल बनेगा है ना तो आपने एक सुना होगा बाल ब्रमचारी और ए बाल ब्रमचारी तो यह बाल करन भट की है नूतन ब्रमचारी ठीक है ए नमबर सी नमबर आपका बाल करन भट बिल्को सही हो जाएगा अंगला है बाल बेवाह नाटक की रचनाकार कौन है दोस्तो बाल बेवाह नाटक अब यहां तो सीधा सीधा है कि यहां पर बाल आया है औ प्यालित लहरी और चार बिकल्प हैं, और दोस्तों आपको पता है कि कुछ लोग बहुत लालायत रहते हैं, काई के, प्रैम के. आपने वो गाना सुना होगा. कौन सा की, हायो रब्बा दिल करता है, देखो अजब तमासे हैं, प्यार बाटने बाले देखो प्यार के कितने प प्यास ही रहते हैं, लालायत रहते हैं, लालायत तो यह लालयत से लालयत, है न, लालयत लहरी अभी आपने साहित लहरी पड़ी खौना की रचना है यानि बा नम्मर आपका, बिलकुछ सही हो जाएगा, ठीक है लालायत रहते हैं काई के प्रेम के तो लालत लहरी प्रेम घंकी है ना और ललत ललाम एक पूछी जाती है ललत ललाम मतिराम की रचना है ना तो ललत ललाम रिती काल में मतिराम की है लालत लहरी अबारत अंदू योक में प्रेम घंकी है क्योंकि लालत से लालायत रहते हैं प प्र pelvis आ मुध्यम कि होगे This way। अंगला किशन न स्वा की रなた को मैं दोस्तों कि भारत में बंदर की सवा होती है। भारत में बंदर की भी सवा होती है, अमेरिका, अमेरिका में नहीं होती, कहां होती है भारत में, तो भारत में बंदर सवा होती है, तो बंदर सवा की रचनाकार कौन होगे, कौन होगे, बंदर सवा भारत में होती है, तो कौन होगे, भारतेंदु की प्रेमगन, भारतेंदु अब बोलते ना कि دेव यानि क्या हुता है यासी घरते ना तो देव यानि लीला तो अब को modeling कि रिचनाकार कौन होगे? घणवा को छपिने आता है? थाक और जगमोहन से हैं ठीके? इस प्रिकार सियात रहेंगे अंगला है अलोक के कि लीला कि रिचनाकार कौन है? दोस्तों आपको पता है कि पहले क्या करते थे जो भगवान थे वो क्या करते थे प्रेम करते थे तो बोले ये तो अलोकक लीला है तो क्या करते थे प्रेम तो प्रेम से प्रेम घन अलोकक लीला है ना बोले ये तो अलोकक लीला है प्रेम की अलोकक लीला याद रख लेना इस सबसे पहली जो आपकी रचना है बैदे ही बनवास और प्रिये प्रवास की रचनाकार कौन है दो सेकंड आपको दिये जाएंगे आपको उत्तर कमेंट में लिखना है और दोस्तों जब तक मैं आपको वता दूं कि बनवास किसको हुआ था आयुद्या के राजा राम को हुआ था किसको हुआ था आयुद्या की राजा राम को बनवास हुआ था है ना तो आयुद्या से आपका उत्तर होगा और जब बनवास हुआ तो ये अपने प्रिये को लेकर प्रवास कर गए थे बन को प्रवास कर गए थे है ना तो प्रिये को तो प्रिये प्रवास है ना और आयुद्या की राजा किसको राम को बनवास हुआ था तो बैदे ही बनवास बनवास हुआ था आयुद्या की राजा राम को तो आयुद्या से उपाद्य हरियोद की रचना होगी और ये प्रिये को ले गए थे तो प्रिये प्रवास भी इनी की रचना होगी ठीक है अब दोस्तों याद रख लेना है ये दोनों ही रचना ब्यदे ही बनवास और प्रिये प्रवास किसकी है और पाद्य हरियोज जी की है और प्रिये प्रवास ये हिंदी का खड़ी बोली का प्रथम महाकाब है खड़ी बोली का प्रथम महाकाब माना जाता है प्रियब्रवास ठीक है इसको याद रखेंगे अंगला है मिलन पतिक मांसी सौपन की रचनाकार कौन है तो रचनाकार कौन है दोस्तों आपका बिलकुष सही आंसर होगा वो कौन होंगे उत्तर आपका सही हो जाएगा दोस्तो राम नरेश तरपाथी कौन है तरपाथी यानि कि आपका जो बिकल्प नमर सी है वो बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है मिलन पतेक मानसी और सौपन ये राम नरेश तरपाथी की चारों रचना है इनको याद कर लेना इनका क्रम भी यही है दोस तो आपको याद रख लेना मिलन के पत में मानसी का सौपन देखा ये राम नरीस तरपाथी की रचनाएं हैं है ना कैसे याद करोगे मिलन के पत में मानसी का सौपन देखा ये राम नरीस तरपाथी जी की रचनाओं का एक ट्रिक हो जाएगी जो आपको याद रख लेना है औ करता है और क्रंदन इसका इस्त्वर के पास गया गया क्या क्रंदन गया तो क्रंदन गया तो गया से गया प्रसाद सोकल सनेही की रचनाकार जो है क्रसक क्रंदन की रचनाकार हो जाएंगे इस प्रकार से अगला हिंडोला की रिचना कार कौन है दोस्तों चार बिकल्स है चार में से आपको बताना है और आपको पता है कि आपको याद कर लेना है जगनात का हिंडोला जगनात का हिंडोला यानि कि जो C नमबर है वो बिल्कु सही हो जाएगा जगनात का हिंडोला तो हिंडोला रचना और ये किसकी हो जाएगी जगनात दास रतना कर येद्य को चित्र में यगनात का हेंडोला यगनात का हेंडोला अब कभी भूलोगे आप ना भूल पाओगे जगनात का हेंडोला अगर आप महाबीर की भक्ति करोगे तो आपके पास संपत्ति की क्या नहीं रहेगी, कमी नहीं रहेगी, तो महाबीर से बनेगा आपका महाबीर परसाद दोबेदी, इस प्रकार से आपको याद रखना है, बोले महाबीर की भक्ति करेंगे तो संपत्ति की कमी नहीं रहेगी, महाबीर परसाद दोबेदी, इनके नाम पर दुवेदियोग का नाम पड़ा था थीक है भारत भारती की रचनाकार कौन है दोस्तों चार विकल्पें भारत भारती और आपको पता है कि हम भारत भारती की सरण में हैं हम लोग क्या हैं भारत भारती की मा भारती की सरण में हैं कि नहीं हैं चित्र में देखो जरा म मा भारती की सरण में हैं हम लोग मा भारती की सरण में तो भारत भारती की सरण तो मैतली सरण गुप्त है इसके रचनाकार हो जाएंगे है ना, रसकलस के रचनाकार कौन है दोस्तों, रसकलस, ये देखो, रसका कलस ओंधा दिया, ओंध दिया, है ना, रसका कलस ओंध दिया, तो रसकलस के रचनाकार कौन होंगे, ओंध दिया तो हरी ओंध, है ना, रसका कलस हरी के उपर ओंध दिया, हरी मतलब भगवान, भगवा कि उपर औंध दिया तो रसकलस हरी के अउपर ओंध दिया रसकलस हरी के उपर ओंध दिया है ना सब्सकिश्धी अगला है काब मंजूशा के रचनाकार कौन है, दोस्तों, चार बिकल्ब हैं, चार सेकंड में आप उत्तर बताएंगे, ट्रिक भी आपके सामने है, कि महावीर का काब मंजूसा पड़ती है, महावीर का कौन पड़ती है, मंजूसा पड़ती है, तो काब मंजूसा महावीर पर साथ दुवेदी, यानि D-Nammar आपका बिलको सही हो जाएगा अब महावीर का काब मंजूसा पढ़ती है याद रखेंगे आप महावीर का काब मंजूसा पढ़ती है है ना तो काब मंजूसा की रचनाकार जो होंगे वो महावीर पर साथ दुबेदी होंगे अगला है दोस्तो रंग में भंग की रचनाकार कौन है र रंग में भंग कर दिया, क्या डाल दी मैती डाल दी तो रंग में भंग कर दिया, तो रंग भंग की रचना कार कौन होंगे, मैती डाल दी तो मैत्री सरंगोप्त, रंग में भंग कर दिया, मैती डाल के तो रंग में भंग ये रचना किसकी होगी, मैत्री सरंगोप्त की, अध सर में भी संकर आएगा नातुराम सरमा संकर संकर सरोज और संकर सरवस्त की रचनाकार कौन है नातुराम सरमा संकर है यानम्मराप का बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला है राम रावड बिरोद की रचनाकार कौन है दोस्तों राम और रावड का क्या है एक दूसरे से ब प्रभासि की रिचनाकार कॉन है चार बिकल्ब हैं दोस्तों आपको पता है प्रवासी मतलब क्या होता है प्रवासी पक्षी नाम सुना होगा प्रवासी पक्षी मौसम के अनुसार जहां भी उनके अनुकूल मौसम होता है बहां चले जाते हैं मतलब यहां वहां भागते रहते हैं बैसे ही प्रवासी प्रवा प्रवासी लोचन से देखते हैं कि हमें किस ओर जाना है कहां भागना है प्रवासी लोग तो लोचन प्रसाथ पांडे की रचना हो जागी प्रवासी ठीक है याद रख लेना अंगला है बीर वालक के रचनाकार कौन है नातुराम सर्मा संकर लोचन प्रसाथ पांडे राय दे और बीर बालक के जो रचनाकार है आपको पता है दोस्तों कि जब भगवान का जन्म होता है तो बीर बालक के रूप में होता है आपने देखा होगा इतनी सारी लीलाएं देखी होंगी है ना क्रस्ण की ही बात कर लो क्रस्ण जी का जन्म होगा भगवान का जन्म होगा तो बीर बालक के रूप में होगा तो बीर बालक के रूप में होगा तो कैसे होता है बीर बालक के रूप में तो बीर बालक के रचनाकार कौन होंगे लाला भगवान दीन लाला भगवान दीन है ना भगवान का जन्म वीर वालक की रूप में होता है तो वीर वालक की रचनाकार लाला भगवान दिन थीक है अंगला है दोस्तु राम चरित चिंता मणी की रचनाकार कौन है और चार बेकल्पने राम चरित वपाध्याई लोचन परसाथ पांडे राय देवी प्रसाद पूर्ण या फिर लाला भगवान दीन तो आपको पता है कि राम चरित चिंतामनी यानि कि यह जो रचना होगी वो किसकी होगी राम चरित वो पाध्याई की रामचरे चिंतामणी की रचनाकार रामचरे तो पाध्याई यानि आपका एक नमबर बिल्को सही हो जाता है ठीक है एक नमबर नेक्स्ट है भारत गीत की रचनाकार कौन है दोस्तो चार विकल्प हैं हमने भारत भारती पढ़ा था किसका भारत भारती अपने मैत्रिशन गुपति की रचना पड़ी थी ठीक है और ये भारत गीत पूचा गया है तो पाठक लोग क्या करते भारत के गीत गाते हैं पाठक भारत के गीत गाते हैं, कौन गाते हैं? पाठक तो स्रीधर पाठक भारत की गीत गाते हैं तो भारत गीत की रचनाकार कौन होगे? स्रीधर पाठक, जानी सा नम्मर आपका बिलकुस सही हो जागा, आहन जिसे बोलते हुआ, आहन की रचनाकार कौन है, तो वो है बालकरश्न सर्मा नबीन, है ना, और दोस्तो आज करश्न जन्मा स्ट्मी भी है, तो हम क्रश्न का क्या करते हैं, आवहन करते हैं कर्षण जी आओ मेरे मनमंदर में ब्राजमान हो जाओ है ना इस परकार से क्या करते हैं आवहन करते हैं कर्षण क्योंसी है आवहन है ना यानि बानम्मर आपका बिलकुस सही हो जाएगा नेक्स्ट है एसोधरा और साकेत के रचनकार कौन है चार विकल्प हैं और चार में से चेन करना है और रामचे तो पाध्याए बालकन सर्मा नबीन मेथ रिशन गोप्त लाला भगवान दीन तो आपका बिल्कुँछ सही आंसर होगा दोस्तों कि एसोधरा और साकेत ने मैथ ल तो यसोदरा और साकेत की रचना कार कौन होगी, मैथली सरणगुप्त, अब याद रख लेना, यसोदरा और साकेत ने मैथली, यसोदरा और साकेत ने क्या ली, मैथली, तो मैथली सरणगुप्त की रचना होगी, एक खंड काब है यसोदरा, और यसाकेत महा काब है, इसमें 12 स्वदेशी कुंडल की रचनाकार कौन है दोस्तों अगर कोई कुंडल खरीदना है तो अपन क्या करेंगे स्वदेशी की राय दोगे की चाइना की खरदवा दोगे स्वदेशी की राय देवी स्वदेशी की राय देवी तो स्वदेशी कुंडल की रचनाकार कौन हो जाएंगे राय देवी प्रसाथ पून बिकट भट की रिचनाकार कौन है दोस्तो बिकट भट चार बिकल पे और चार में आपको याद रखना है कि रामचे तो पाध्याई की है बालकन सर्मा नबीन की है मैतली सर्ण गुप्ति की है या फिर लाला भगवान दीन की है तो याद रख लेना है आपको आपका सही उत्त अगला है उद्धाः सतकmist посмотр गंगा उत्रण की रचनाकार कोन है रामचरे तुपात्य है जगनात दास रतनाकर मैसली सडंगोपतिया फिलाला भगवान दिन चार विकल्पे चार में से आपको चेन करना है वीडियो को लाइक करना है और आपको सेर भी करना है ठीके और आपका बिल्कुस सही आंसर होगा युद्धव सतक और गंगा उत्रण की रचनाकार है जगनात दास रतनाकर रतनाकर ने गंगा उत्रण में सतक लगाया रतनाकर ने गंगा उत्रण में सतक लगाया गंगा उत्रण से गंगा उत्रण सतक लगाया तो उद्धव सतक ठीके रतना करने कब लगाया गंगा उतरण में सतक लगाया ठीक है यह चीज़ आपको याद रखनी है तो करते हैं दोस्तो आज का यह वीडियो सबसे पहले आप से पूछा जाता है कामाईनी महाकाब्ब की रचनाकार कौन है चार बेकल्पें दो सेकंड में आप अपने उत्तर का बताना है दोस्तो और यहाँ पर चित्र में देखना दोस्तो एक कामाईनी रचना है और यह महाकाब्ब है और आपको पता है कि आप कामना करने जाते हो कहाँ पर जैसंकर की पर साथ संकर जी के तिपास जाते हो ना भगवान मुझे परिच्छा पास करबा देना तो क्या कर करने जाते हो काम ना करने जाते हो तो कामाईनी महाकाब किसका होगा संकर जी की पास जाते हो तो जैसंकर परसाथ ठीक है और यह कामाईनी दोस्तों आपको यह आपको रचना देख रहा है यह रचना है यह बुख है और यह जैसंकर परसाथ जी की है ठीक है और यह महाकाब है कितने सरगों का महाकाब है 15 सरगों का महाकाब है दोस्तो और 1935 में ये प्रिकासित हुआ था ठीक है तो याद रख लेना च्छायवाद का स्रेश्ट महाकाब माना जाता है लोकायतन महाकाब की रिचनाकार कौन है दोस्तो चार बिकल्प हैं दोस्तो महाकाब लोकायतन और कामाईनी ये दोनों ही छायवाद के महाकाब हैं और आपको बताना है दो सेकंड में और इसकी जो ट्रेक है दोस्तो लोक में सुमित्रा आए हैं तो लोक में तो लोकायतन और सुमित्रा आए हैं तो सुमित्रा नंदन पंत है ये सुमित्रा समित्रा शमित्रन्दनदन ठीक है पल्लाव की रचनाकार कौश दोस्तों चार बिकल्प है जब तक मैं आपको बता दूँ कि जो पल्लावव है इसे छायावाद का गोश्णपत्र चायावाद का मैनीफेस्टों कहा जाता है पन्त जी सुमित्रा से पल्लव पड़ा है आप बोलते ना कि किस से पाला पड़ गया यार वो ही है सुमित्रा से पाला पड़ा है सुमित्रा से पल्लव पड़ा है ठीके तो सुमित्रा से पल्लव पड़ा तो सुमित्रा नंदन पंत की रचना हो जागी पल्लव तुल्शी दास के रचना कार कौन है चार बिकल्फ है जैसंकर पर साथ सुम्हें तरनंदन पंत निराला महादेवी बर्मा और आपको पता है दोस्तो तुल्शी दास एक स्रेश्ट कभी है और तुल्शी दास रचना भी है तो तुल्शी दास निराला कभी है तो तुल्शी द दास जो रचना है ये भी निराली रचना है यानि कि निराली से और निराला से आपका निराला सा नम्मर सही हो जाएगा आपको याद रख लिना है तुलसा तुलसी दास निराला कभी है ठीक है ये तुलसी दास रचना निराला की हो जाएगी ठीक है अंगला है दोस्तो राम क सकती की पूजा कौन करते हैं निराले व्यक्ति करते हैं या फिर राम की सकती पूजा निराली है राम की सकती पूजा निराली है राम की सकती पूजा निराले व्यक्ति करते हैं तो राम की सकती पूजा की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे निराला यानि कि जो सा नंबर है वो आपका बिल्कुस सही हो जाएगा, यामा की रचनाकार कौन है दोस्तों, यामा जिसे की 1982 में ग्यान फीट पुरुसकार मिला था दोस्तों और आपको पता है कि आप बोलते न, यामा, यामा, मा बोलते किसे, महादेवी को, महादेवी को मा बोलते हैं, तो ये यामा भी कि आपको बताना है और आपको बिल्कुल यहां पर सही हो जाए गया इ την उसता नम्मर वो बिलकुल सही हो जाएगा दोस्तों आपको पता है राम कुमार का चित्र रेखा ने देखा चित्र रेखा तो राम रामकुमार का चित्र रेखा ने देखा यह आपकी ट्रेक है तो चित्र रेखा है ना चित्र रेखा ने देखा किसका रामकुमार का तो चित्र रेखा की रिचना कार कौन होगी रामकुमार बर्मा अब याद रख लेना आप आप कैसे याद रखो रामकुमार का चित्र रेख रेखा तो चित्र रेखा रामकुमार बर्मा की रिचना को जाएगी, ठीक है? अंकला है निहार, रस्मी, नीरजा, सांदगीत, और दीप सिका की रिचनाकार कौन है? चार बेकल्प आपके पास जैसंकर परसास, सुमित्रा नंदन पंत, रामकुमार बर्मा, महादेवी बर्मा इन में से दो सेकंड में आपको बताना है कि निहार, रस्मी, नीर्जा, सांदगीत और दीप सेका और आपको पता है दोस्तों कि ये पूरी ही रचनाए किसकी हैं महादेवी बर्मा की हैं महादेवी बर्मा यानि कि चार नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अब यहाँ पर देखो दोस्तों सबसे पहले क्या होता प्रभात में सबसे पहले जब हमारा सुवाय होता है प्रभात होता है तब निहार आता है निहार यानि कि ओस ओस आता है आता है कि सुवे सुवेक खिलती है क्यानि कि जो है कमल खिलता है है ना कमल खिलता है तो नीरजा खिलता है ठीक है फिर सांधगीत फिर सांधगीत में हम क्या करते हैं सांधगीत की बेला आती है साम को सांधगीत की बेला आती है और उसके बाद हम महादेवी को क्या जलाते हैं दीप सिखा जलाई जाती महादेवी को दीप सिखा जलाई जाती है तो अब याद रख ले ना आप तुरह सा अपना मुँँ उपर करो और देखो कि सबसे पहले प्रभात आता है है ना प्रभात आता है फिर दोस्तो रस्मी आती है है ना फिर रस्मी आती है फिर नीर्जा खिलता है फिर सांदगीत गा और अंगला देखो दोस्तो नए पत्ते की रचना कार कौन है जैसंकर प्रसाथ सुमित्रा नंदन पंत निराला महादेवी बर्मा कौन है यह सारी की सारी रचना यह सारी की सारी जो पीडिया पे स्टडी मटेरियल दोस्तो वो जौइन मेंबर को जौइन वाट्सअफ ग्रोप में मिल पाएंगे ठीक है नए पत्ते की रचना कार कौन है और आपको पता है दोस्तो यह नए पत्ते है ना कि किसकी रचना है शूरकां तरपाठी निराला और आपने पेड में देखे होंगी जब नए पत्ते आते हैं तो बिलकुल निराले पत्ते होते हैं कैसे होते हैं न नयपत्ते निराले होते हैं तो नयपत्ते की रचनाकार कौन होगे निराला जी ठीक है अंगला है निरमाल एक तारा की रचनाकार कौन है चार बिकल्पें बहुत ही वड़िया प्रस्न है और दोस्तों आपको पता है कि निरमल एक तारा का बियोगी है तो निरमल से निरमाल ए एक तारा से एक तारा का बेयोगी है सो मौहलाल महतो बेयोगी ये बेयोगी की रचना है कौन सी निर्माल और एक तारा का बेयोगी है तो निर्माल और एक तारा की रचनाकार कौन होंगे मौहलाल महतो बेयोगी ठीक है पंची और रागनी की रचनाकार कौन है दोस्तों गोप पंची और रागनी और प्रश्ण किरमा के 11 में आपका बिल्कु सही आंतर होगा रागनी का नेपाली पंची तो रागनी से रागनी और नेपाली से हो जाएंगे आपके कौन गोपाल से हैं नेपाली और पंची से पंची तो पंची और रागनी जो रचना हैं वो किसकी हैं ग गोपाल से नेपाली की आपको ट्रेक याद रखना है रागनी का नेपाली पंची रागनी का नेपाली पंची तो रागनी और पंची ये गोपाल से नेपाली की रचना हो जाएंगी ठीके अंगला है दोस्तों अमरत और विस्ट की रचना कार कौन है अमरत और विस्ट चार ब पी लिया ौर फिर ODAI नहीं हुआ कभी, तो ओधय संकरबत है। इक रचना अमरत रुबेशची वि Object 4 यह रचना की में हैए। देनमर आपका बिल्कु सेही है। कलापी की रचनाकार कौन है। दोस्तों यहाँ पर देको कला । एक कला लिखा है और आप बोलते हो सर मुझे कला सीखना है मैंने बोला कितनी कला सीखना है तो आपने कहा सर मुझे असी कला सीखना है कितनी सीखना है असी तो कला से कला पी और कला सीखना है कितनी असी तो आरसी पर साथ से हैं आरसी असी से आरसी आरसी पर साथ सें की रचना ह कई बार पूछी गई है अब कभी नहीं बोलना कितनी कला सीखना है असी कला सीखना है अंगला है अंतर ध्वनी की रिचनाकार कौन है दोस्तों अंतर ध्वनी अंतर की ध्वनी को जानो अंतर की ध्वनी को जानना है तो जानना है तो जनार्दन जा जनार्दन है ना अंतर को क्या करना है जानना है जनारदन जनारदन जहा दोईच की रचना हो जाएगी बी नमबर अंतर ध्वनी की रचनाकार कौन है आपसे पूछा जाएगा तो आप बोलोगे सर अंतर की ध्वनी को जानना है तो जनारदन जहा ठीके अंगला है मांसी राका और विसरजन की रचना दोस्तों एक मांसी तरपाठी जी की भी है ठीके और याद रख लिना है और यह मांसी जो रचना है यह आपकी उद्या संकर बाट्ट की भी है ठीके एसे आप याद रखेंगे मांसी राका और बिसर्जन मांसी रुको उदै संकर का बिसर्जन मत करना मांसी रुको उदै संकर का बिसर्जन मत करना तो मांसी से मांसी रुको से राका और बिसर्जन से बिसर्जन मांसी राका और बिसर्जन है ना और अमरत और विस ये चार रचनाएं इनकी हैं कौनकी उदै संकर भट की मांसी रुको उदै संकर का बिसर्जन मत करना ये किसकी रचना हो गई उदै संकर भट यानी D नमर आपका बिलकु सही हो जाएगा ठीके अंगला है कोकरमुत्ता की रचना कार कौन है चार बेकलब हैं दोस्तो जरा इस चित्र को देखो कोकरमुत्ता किसकी है ये देखो कोकरमुत्ता की रचना कार कौन होगे निराला है ना बोले सर कोकरमुत्ता चित्र में देखा ये निराला होता है तो निराला की रचना हो जाएगी इस दूर का अंतरपाटी निराला ठीक है अंगला देखो खादी के फूल की रचना कार कौन है चार बिकलब हैं और दोस्तो ये सन्युक्त रचना मानी जाती है, दो कभियों की, और वो कभी कौन से हैं, बच्चन के पंती ने खादी के फूल पहने, अपने बोते ना नाती, पंती, तो बच्चन के पंती ने खादी के फूल पहने, याद रख ले ना, है ना, बच्चन के पंती ने खादी के फूल पहन और बच्चन के पंती ने पहनी तो बच्चन और पंत बच्चन और पंत की ये संजुक्त रचना मानी जाती है दोनों की यानि कि बिकल्प नमर आपका सा जो है वो बिलकुस ही हो जाएगा खादी के फूल बच्चन के पंती ने पहले है ना बच्चन के पंती ने खादी के कौन है दोस्तों आपको ट्रिक कौन सी अच्छी लगी है वो आप बता देना और आप जुआइन WhatsApp ग्रोप से जुआइन होना चाहते हैं है ना जुड़ना चाहते हैं तो आपको चैनल के जोएन मेंबर वनना पड़ेगा जोएन मेंबर का अलग से WhatsApp ग्रोप है और जो है subscriber मेंबर का अलग से WhatsApp ग्रोप है टीक है तो जोएन मेंबर को बिसेस जो है यहाँव पर study material प्रेसित किया जाता है दोस्तों और सब्सक्राइब मेंबर को टेस्ट आदी बहुत सारी चीज़ें करवाई जाती हैं तो आप जोईन मेंबर बनना चाहेते हैं तो चैनल के जोईन बटन पर किलिक करें और बहां से आप कुछ रासी पेकर के जोईन मेंबर बन सकते हो करुणा लए और आसू की रचनाकार कोन हैं जोस्तो आपको पता है कि करुणा लए आसू करुणा के आसू हम पढ़ते न करुणा के आसू संकर जी के सामने करुण के आसू ऐसे लख लो संकर जी के सामने करण के आसू बहाते हैं करण के आसू बहाते हैं किसके सामने संकर जी के सामने संकर जी जैसंकर पर साथ बैसे तो करणा लाय और आसू सबी को पता होगा लेकिन याद रख ले कि जो है संकर जी के सामने करणा के आसू बहाते हैं करणा के आसू तो करणा लए और आसू ठीके इस परकार से कामाईने इनकी हम रचना पड़ चुके हैं ठीके करणा लए भी है आसू भी है जहरना भी है और वसी एक इनकी रचना भी है ठीके इनको भी आपको याद रखेंगे और यहाँ पर संकर जी के सामने करवना की आशू बहाते हैं लहर, जहरना और उर्वसी की रचना कार कौन है दोस्तों चार बिकल्प हैं, चार में से आपको बताना है और यहाँ पर आपका जो बिल्कु सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, लहर, यहाँ पर देखो दोस्तों यह संकर जी बैठे हुए हैं है ना, संकर जी बैठे हैं और यहाँ से इनके जटों से लहर निकली तो लहर निकली तो मानूँ ऐसा लग रहा था कि जहरना निकला है कोई जहरना है ना, और जब लोगों ने देखा तो लोगों के और बसी, लोगों के और मतलब हिरदय और हिरदय में बसी, तो ऐसी लहर निकली की जहरना लग रहा था और जब जहरना लोगों ने देखा तो लोगों के और बसी, तो कहां से संकर जी की जटाओं से आप बोलते ना कि गंगा निकली है तो लहर, जरना और और वज्छना कार کौन, जय संकर पर साथ तो यह सानम्मर आपका बेलकुष सही हो जाएगा तो जहां मैं खड़ा हूँ किसकी आत्मकता है बहुत यह अच्छी आत्मकता है दोस्तो जहां मैं खड़ा हूँ चार बिकल्फें दो सेकंड भी आपको बताना हैं दोस्तो है ना और आपका बिल्कु सही आंसर हो जाएगा राम दरस मिस्तर राम दरस मिस्तर यानि वी नमबर बिल्कु सही होगा अब इसको कैसे याद रखोगे दोस्तो आप याद रख लेना कि जहां मैं खड़ा हूँ वही से राम के दरस हो जाते हैं जहां मैं खड़ा हूँ वही से क्या हो जाते हैं राम के दरस हो जाते हैं तो राम दरस मिस्तर जहां मैं खड़ा हूँ वही से राम के दरस हो जाते हैं तो रामदरस मिस्र की आत्मकता का करनाम क्या होगा, जहां मैं खड़ा हूँ, रामदरस हो जाते हैं, है ना, इस प्रकार से वी नम्मर आपका बिल्लकुछ सही हो जाएगा, ठीक है, राहुल सांक्रित्या इनकी आपने पढ़ा होगा दोस्तों, कि इनकी मेरी जीवन यात्रा, इनकी एक आत्मकता है, ठीक है, और पंडि बेचन सरमा उगर की है, अपनी खबर, अपनी खबर इनकी आत्मकता है, ये भी आपको याद रखनी नहीं है, पदमा सचदेबा की आत्मकता का नाम है, बूंद बाबडी, थीक है, याद रखेंगे, अंगला बताना है दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ चार बिकल्प में दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और बहुत ही अच्छी ट्रेक है कि जिंदिगी में अगर आपके अंदर प्रतिबा है तो दस्तक जरूर देती है दोस्तों जिंदिगी में दस्तक देती है क्या प्रतिबा और जिंदिगी को मोड देती है तो दस्तक जिन्दगी की मोड जिन्दगी का है ना प्रतिवा अग्रबाल ठीक है प्रतिवा को क्या करते हैं दस्तक जिन्दगी की मोड जिन्दगी का है ना तो प्रतिवा है तो जिन्दगी में दस्तक जरूर देगी और जिन्दगी में मोड जरूर आएगा यानि कि जो आ नम्मर है वो बिल्कुछ सही हो जाएगा अंगला बताना है दोस्तो कस्तूरी कुंडल बसे किसकी आत्म कता है चार विकल्प हैं दो सेकंड में आपको उत्र बताना है और मैं आपको बता रहा हूँ यहां पर आया है दोस्तो कुंडल है ना कानों में कुंडल पहनते हैं कष्टूरी कुंडल वसे और कुंडल मांटना है मित्रों में तो मेत्री पुष्पा की ये आत्मकता है कौंसी कष्टूरी-कुंडल वसे अब याद रख लेना बोले मेत्र कुंडल मांटना है झि कुंडल तो कस्तूरी कुंडल बसे मेतरी पस्पा इनकी आत्मकतह हो जाएगी यह नम्मर आपकी बिलकुस योगा दोस्तो डाक्टर नगेंदर की आत्मकतह का नाम है अर्दकतह क्या नाम है अर्दकत larva इसको भी आपको याद रख लेना है लगता नहीं है दिल मेरा कश्न के बिना तो क ठीक है अंगला बताना दोस्तो अलमोडे का बाजार रिपोर्ट आज किसका है अलमोडे का बाजार जी हां दोस्तो एक चीज बताना दो सेकंड में आप अपने उत्तर कमेंट में लेखते जाएं है ना और मैं बता रहा हूं कि अलमोडे का बजार प्रकास में लगेगा कि अंधेरे में लगेगा आपको बताना है अलमोडे का बजार प्रकास में लगेगा कि अंधेरे में तो काई में लगेगा प्रकास में यानि कि प्रकास गुप्त अलमोडे का बजार लगेगा प्रकास में तो प्रकास गुप्त यानि भी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना लाहोर से लखनव तक संस्मन किसका है लाहोर से लखनव तक दोस्तों लाहोर से लखनव तक क्या करना है हमें प्रिकास करना है प्रिकास है ना अलमोडे का बजार भी प्रिकास में लग रहा था और लाहोर से लखनव तक हमें प्रकास करना है तो प्रकास बती पाल प्रकास बती पाल यानि जो सा नम्मर है वो आपका बिल्को सही होगा प्रकास बती पाल ठीक है याद रखेंगे अगला है दोस्तों तंत्रा लोग से यंत्रा लोग तक तंत्रा लोग पढ़ते हैं नांग काट ले तो लोग क्या पढ़ते हैं तंत्र मंत्र पढ़ते हैं अब आप कभी नी बोलोगे तंत्र यंत्र है ना तो तंत्र मंत्र पढ़ देते हैं नांग काट ले तो यह नगेंदर का है और अर्द कथा मैंने आपको बता ही दी इनकी आत्मकथा का नाम ह और ये संसमन है नगेदर साप का ठीक है ये भी याद रखना है आपको अंगला है दोस्तो पिलाट का मोड़्चा रिपोर्ट आज किसका बहुत ही बढ़ीया रचना कई बार पूछी गई है और दोस्तो एक चीज बता ना कि मोड़्चे पर कौन उतरता है पिलाट के मोड़् पर उत्रेगा और समसेर बहादुर ठीक है समसेर सेर जैसा बहादुर होगा बही पिलाट के मोर्चे पर उत्रेगा यानि आपका जो डी नमबर है वो बिलकु सही हो जाएगा डी नमबर ठीक है याद रखेंगे अंगला है दोस्तों एक रचना है आखरी चट्टान तक मोहराकेश जी की वो भी आपको याद रखनी है कियर महाबोच के रचनाकार आपको बताना महाभोज महाबोच किसे कहते हैं दोस्तों मैं अगर आपसे पूछू महाबोच जहां पर बहुत सारे लोग भोच कर रहे हों उसे महाबोच कहते हैं और उसे भंडारा भी कहा जाता है क्या कहा जाता बंडारा आप लोग बहुत हैं बंडारा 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 और उसे महाबोच कहा जाता है तो महाबोच के रचनाकार कौन होगे बंडारा से भंडारी मन्नु भंडारी है ना मन्नु भंडारी की रचना है कई बार पूची गई है आपका बं आती है तो लोग जाते हैं भगबती के चरणों में कहां जाते हैं भगबती के चरणों में जाते हो और भगबती से बोलते हैं कहीना जाई का कहिए ऐसी आपदा आई है कि कहीना जाई का कहिए है ना इस परकार से कहां जाते हो भगबती के चरणों में जाते हो और कहते हो कहीन आजाई का कहिए भगबती चन वर्मा की आत्मकत्त का तो नौजवान हर नौजवान का सपना होता है कि मैं भी बॉस बन जाओं बॉस तो तरण का सपन क्या है यह आत्म कता है और किसकी है सुवास्चंद्र बॉस साथ की है है ना और वी नमर आपका यहां पर बिल्कु सही हो जागा तरण मतलब नौजवान और नौजवान का सपन होता है क्या बन जाओं बॉस बन जाओं बॉस तो सुवास चंद्र बॉस ठीक है अंगला है दोस्तो सेहाव लोकन की रचनाकार कोन है सेहाव लोकन और एक चीज बताना दोस्तो की जंगल में आपने देखा होगा सेह का क्या होता है सेह का बहुत यस होता है क्या होता है सेह का बहुत यस होता, पूरे जंगल में सेह का ही यस होता है, हम बोलते हैं, जंगल का राजा सेह, और सेह का यस होता है, कहाँ पर जंगल में, तो यहाँ पर आया है सेह, और सेह का यस होता है, तो यस पाल, ठीके, यह आत्मकता किसकी होगी, यस पाल जी की, यस पाल, ठीके, यह न से बनती हैं रेट से बनती हैं पत्थर से बनती हैं इटों से बनती हैं दोस्तों ब्रक्ष से भी क्या बन जाती हैं जंजीरें बन जाती हैं दीवारें बन जाती हैं काई से ब्रक्ष से जंजीरें और दीवारें बन जाती हैं तो राम ब्रक्ष बैनिपुरी की ए रचना है जं जंजीरें और दीवार हैं वोले हाँ ब्रक्ष से भी बन जाती है जंजीरें और दीवार हैं तो सा नम्मर आपका बिलकुर सही हो जाएगा सेवाग राम की डायरी संसमन के रचनाकार कुन है सेवाग राम की डायरी जी हां दोस्तों और आप लोग क्या करते हो क्या करते हैं सेबा करना है तो किसकी करना है स्री राम की करना है तो स्री राम सर्मा सेबा गराम की डायरी स्री राम सर्मा ठीक है स्री राम सर्मा की यह संस्मन है दोस्तों सेबा गराम की डायरी पूछी गई है कई बार स्री राम सर्मा ठीक है अंगला बताना है नांगफणी आत्मकथा की रिचनाकार बताना है और दोस्तों ये आपने इसका रूप देख लिया इसका रूप देखते ही कुछ लोग सो जाते हैं है ना तो रूप नारायन रूप नारायन सौनकर है ना इसका रूप देखो जरा कुछ लोग सोजाते हैं बोले नांगपनी ये मेरे बस की बात नहीं तो सोजाते हैं तो रूप नारायन सौनकर है ना नांगपनी आत्म कता है रूप नारायन सौनकर जी की यानि जो आ नम्मर है वो आपका बिलकु सही ह जाएगा और दोस्तों आपको कमेंट में भी बताना है कि सबसे अच्छी फणी टर्यक्त को याद हो गई ठीक है मेरी फिल्मी आत्मकथा कि रचनाकार कौन है फिल्मी आत्मकथा फिल्मी की बात साहिनी लेकिन साहिनी से हम पढ़ लेंगे साहिनी जी हैं बोले साहिनी जी काई में फिल्मों में हैं तो मेरी फिल्मी आत्म कथा साहिनी जी हैं तो बलराज साहिनी है ना सा नम्मर आपका बिलको सही होगा बलराज साहिनी अंगला है दोस्तो जादा अपनी कम पराई आपने प अस्क जादा अपनी कम पराई है या नम्मर आपका बिल्कुस صحी हो जाएगा में जीवनी कई बार पूची गही है बहुत बढ़ीया है और प्रेम चंद जी के बारे में पढ़ना कभी इनकी दो साधियां हुई थी, कितनी हुई थी दो, और इनकी जो मतलब लास्ट वाली दूसरे नम्मर की इनकी क्या थी पतनी थी, वो थी सिवरानी देवी, है ना सिवरानी देवी, और उन्होंने जीवनी लिखी थी प्रेमचंद घर में, प्रेमचंद घर में एक कई बार किसकी है तो बताना है आपको ओर यात्म कथा है सुसीला टाक भोरे किसकी है सुसीला टाक भोरे तो तो इसे रिया के करती का का की दर्ध के वारे सिकंजे के दर्द से सिकंजे के दर्द से सुसीला टाक नहीं कर पाती टाक भोरे सुसीला टाक भोरे है ना तो बा नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा बी नम्मर ठीक है अंगला बताना है बिस्कीट आत्मकता है तो किसकी है बिस्क और बिस्क बिस्क निकलता है दो ठीक है बिस्कीट आत्मकताब कभी से आपसे पूचे जागा बिस्कीट आत्मकताब बोले से नांगर जुन है नांगर जुन यानि कि जो आ नम्मर है वो आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना है आत्म परिचाय किसकी रचना है आत्म परिचाय और दोस्तों आ आपको बताना है आत्म परिचय तो याद रख लेना आत्म परिचय देता है नांग कैसे फन फेला के फन फेला के तो फनी सुनात रेनू की आत्म कता है आत्म परिचय इसलिए याद रख लेना बिस्कीट बिस निकलता है नांग से तो नागर जुन ठीक है और आत्म परिचय द देता है नांग क्या करके फण फेला के फण फेला के देता है तो फणी सुनात रेनु की जो आत्म कता होगी वो क्या होगी आत्म परिचाय है ना आत्म परिचाय आप उसका कुछ करो फिर वो आपना आत्म परिचाय देगा ऐसा करके है ना तो आत्म परिचाय फण फेला के तो अब दोस्टो एक बात कॉमन सेंस लगाना कि लगाना कि क्रश्ण वर अरज्ण का युद्ध क्यों हुआ हुगा क्यों हुआ होंगे मांखन के चक्कर में हुआ तो मांखनलाल चत्रवेदी इस परकार से याद करेंगे मांखन के चक्कर में करश्ण और अर्जुन का युद्ध हुआ ठीक है यह आपकी ट्रेक हो गई नेक्स्ट है जैहिंद की रचनाकार कौन है दोस्तों जी हाँ दोस्तों जैहिंद रचना भी है 1948 की है अब आपको वताना इसकी रचनाकार कौन है तो ट्रेक है दोस्तो सियाराम की सरण में जैहिंद लिखा किसकी सरण में यहाँ पर चित्र में देखो सियाराम की सरण में जैहिंद लिखा ठीक है तो किसकी सरण में सियाराम सरण गोपत है ठीके ये हो जाएंगे दोस्तों आपको जैहिंद रचना है इनकी 1948 की रचना है और आपको पता होगा कि जो सियाराम सरनगुप्त हैं ये मैतली सरनगुप्त के छोटे भाई थे अनुछ थे ठीके और इनकी रचना है जैहिंद 1948 की हमने कैसे याद किया कि सियाराम की सरन में जै लेहिंद लिखा तो जयहिंद रचना सियरामसरनकी ठीक है अंगला है कुम कुम 1936 के रचनाकार कौन है चार बिकल्फें दोस्तों चार में से चैन करना है और एक चीज बताना कि कुम कुम एक बिंदी आती है आपको पता होगा हैना कुम कुम एक सीरियल भी आता है कुमकुम एक बिंदी भी आती है चार विकल्ग में से आप सही बताना और आपका बिल्कुश सही आंसर होगा दूस्तों वालकर्षन सरमानबीन है ना वालकर्षन सरमानबीन कुमकुम और देखना दोस्तों आप सुल्ण अइमेज करना कि यह बाल है यहाँ पर देखो यह बाल है बालों के नीचे आप क्या लगाते हो कुम कुम लगाते हो ठीक है और यह आपकी पलक है दौनों पलकों के बीच में आप कुम कुम लगाते हो तो बालों के नीचे यानि कि बाल करन भट नीचे कुम कुम लगाते हो तो कुम कुम और दौनों पलकों के बीच में तो आपलक, पलक के बीच में तो आपलक भी इनकी रचना हो जाएगी, ठीक है, और कौन लगाती है, औरमिला, कैसे ट्रेक है इसकी, पलक जबकते ही, औरमिला ने बालों के नीचे रस्मी रेखा से कुम कुम लगाई, ठीक है, यह दोस्तों बालकर सर्मानबीन की कुछ रचना है आपको ट्रेक है कि बाल जपकते ही जो है और मिला ने बालों के नीचे रस्मी रेखा से कुमकुम लगाई ठीक है पलक जपकते ही यह आपकी ट्रेक हो जाएगी दोस्तो इसको आपको याद रखना है और इनकी रचना है देखो क्रमबद आपलक 1951, रस्मी रेखा 1951, कुवासी 1952, हम बिस्पाई जनम के 1955 और और्मला 1957 ठीक है ये बालकन सर्मा नभीन की रचना है अब आपको याद रख लेना है पलक जपकते ही और्मला के और्मला ने बालों के नीचे रस्मी रेखा से कुम कुम लगाई ठीक है ये चीज आपको याद रखनी है और इनकी रचना याद हो जाती है साथ ही क्रमबद भी है सन भी आपको दिये है ठीक है ये उर्मला है और पलक जपकते ही तो उर्मला से उर्मला पलक से आपलक बालों के नीचे कुम कुम तो ये कुम कुम ठीक है तो इस प्रकार से आपको याद कर लेना है इनकी रचनाएं और इसके पहले के बहुत सारे जो वीडियो हैं वो आपको जरूर देखना है दोस्तों ठीक है बिखरे मौती और तिर्धारा के रचनाकार कौन है चार विकल्प है सुबद्रा कुमारी चोहान सियाराम सरंगुप बालकर्ण सर्मा नभीन या फिर रामधारी स हैं दिनकर और आपको पता है दोस्तों ठीक भी मैंने नीचे दी है कि सुबद्रा के बिखरे मौती की तिरधारा निकली सुबद्रा के जो बिखरे मौती थे उनकी कितनी धारा निकली तिरधारा निकली किसकी सुबद्रा तो सुबद्रा कुमारी चोहान की बिखरे मौती औ और आपको पता है दोस्तो कि रामधारी सेंदिनकर को अनल का कभी कहा जाता है और परसुराम की प्रतिक्षा इनकी दोस्तो बहुत ही वड़िया रचना हैं कई बार पूछी गई है नीचे ट्रिक दी है कि परसुराम की प्रतिक्षा में और वसी और रस्मी ने कुरू छेत्र में हुंकार भरी है ना तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि परसुराम की प्रतिक्षा में जो है और वसी और रस्मी ने कुरू छेत्र में जो है हुंकार भरी तो इनकी परसुर रेनुका भी आपको याद रखनी नहीं है ठीक है इन्हीं की है दिनकर जी की और उर्वसी के लिए दोस्तो इन्हें 1978 में ग्यान पीट प्रुसकार भी मिला है ठीक है तो याद रखेंगे क्या याद रखना परसुराम की प्रतिक्षा में उर्वसी और रस्मी ने कुरू छेतर में हुंकार भरी ठीक है ये चीज आपको याद रखनी है हल्दी घाटी की रचनाकार कौन है हल्दी घाटी की रचनाकार बताना है दोस्तो मैत्रीशन गोप्त स्याम नारण पांडे बालकन सर्मा नभीन या फिर रामधारी से दिनकर और आपका विलको सही आंसर क्या हो जा है नंद दास की रचना है और स्याम की सगाई में दोस्तो हल्दी जरूर लगेगी क्या लगेगी हल्दी लगेगी तो हल्दी लगेगी तो हल्दी घाटी के रचनाकार कौन होंगे स्याम स्याम की सगाई में हल्दी लगेगी ठीक है स्याम की सगाई में क्या लगेगी हल्दी लगेगी, तो हल्दी घाठी जो रचनाय वो किसकी होगी स्याम नारान पानडे, स्याम आएगा ठीक है स्याम नारान पानडे और स्याम सगाईują नददास की रचना है, ए चीज भी आपको याद रखनी है, है ना अब मैं पूछूँगा हल्दी किसको लगेगी पुरिसर स्याम की सगाई में तो स्याम सगाई नंददास और हल्दी घाटी इस स्याम नाराणपान दे ठीक है अंगला है जीवन संगीत की रचनाकार कौन है चार बिकल्प हैं दोस्तों आपको पता है कि जीवन संगीत कब बन जाता है अगर दोस्तों आप जगनात पूरी चले जाओ तो संगीत जीवन आपका जो है वो संगीत बन जाता है कहां जाना है जगनात पूरी आपको जाना है तो आपका जीवन संगीत बन जाएगा और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि यहाँ पर पिरसाद बहुत मिलता है क्या मिल जगनात पूरी में प्रसाद मिलिंद तो जीवन संगीत बन जाता है ना इस प्रकार से अब मैं पूछूँँगा जीवन संगीत कब बन जाता है तो आप बताओगे कि सर जगनात पूरी पहुंच जाएं और वहाँ पर प्रसाद बहुत मिलता है तो जीवन संगीत बन जाता है मिस्र प्रभात आपको पता होगा कि दोस्तों केदारनात में जब बाड़ा आई थी तो सभी लोगों ने बहाँ पर जितने लोग भी जितने लोगों की मृत्यू हुई थी जितने लोग बह गए थे कुछ लोग बेघर हो गए थे हैना उनके लिए स्रद्दान जली के लिए क् ज्वाला यह देखो यहाँ पर ज्वाला जलाई थी कहां के लिए केदारनात के लिए तो ज्वाला की रचनाकार कौन होंगे केदारनात मिस्र प्रभात अब यहाँ अगरवाल नहीं जोड़ना सेह नहीं जोड़ना यह केदारनेत मिस्र प्रभात हैं जिनी की रचना है सभी ये सारी रचना याद होंगी है ना बोले साहत देवता माखन खालो लेकिन रचना याद हो जाएं है ना अब सभी लोग माखन खवा देना साहत देवता को तो माखन खवा देना तो माखलाल चत्रवेदी है ना याद रख देना अब साहत देवता को परसंद करना है तो मा मौर विजय की रचनाकार कौन हैं दोस्तों चार बिकल्प हैं और आपने रामायर बहुत देखी हैं मैथली स्रणगुप्त हैं सियाम नारान पांडे हैं जगनात प्रसाद मिलंध हैं या फिर सियाराम स्रणगुप्त हैं और आपको पता होगा दोस्तों कि जब स्रीराम विज मोर मुकट लगाए तो सिया राम स्राणगुपत की रचना होगी limit क्या मा चितौरिय दोस्तों माखललन चितुरु वेदी तो आपको पता है दोस्तों कैदी और कोकिला को हमें क्या खेलाना है माखन खेलाना है बहुत ही प्रसिद रचना हुई है दोस्तो ये माखलाल चतरवेदी जी की कैदी और कोकिला है ना और कैदी और कोकिला को हमें माखन खबा देना है तो माखलाल चतरवेदी ठीक है माखलाल चतरवेदी की रचना है कैदी और कोक अंगला है सभा का खेल की रचनाकार कौन है दोस्तों सभा के खेल और आपको पता है दोस्तों कि विबिन प्रकार की सभा होती है लेकिन कई-कई सभा में लोगों के भद्रा भी उतर जाते हैं अपन बोलते हैं सभा में आज उसके भद्रा उतर गए तो सभा का खेल और सभा मे भद्रा उतर जाते हैं तो सुभद्रा कुमारी चोहान सभा का खेल की रचनाकार कौन होगे सुभद्रा कुमारी चोहान है ना बोले सर सभा में तो भद्रा उतर जाते हैं तो सुभद्रा भद्रा से सुभद्रा कुमारी चोहान ठीक है दी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाए नेक्स्ट है नूर जहां की रचनाकार कौन है मैतली सन गौप्त स्याम नाराण पांडे गुरु भक्त से या फिर सुविद्रा कुमारी चोहान नूर जहां और आपको पता है दोस्तों कि नूर जहां आदी के चक्कर में कौन नहीं पढ़ते वो नहीं पढ़ते कौन गुरु गुरु भक्त नूर जहां के पीछे नहीं पढ़ते चक्कर में नहीं पढ़ते कौन गुरु भक्त लोग इने सिर्फ भक्ती से काम होता है तो गुरु भक्त से हैं ठीक है नूर जहां की रचनाकार कौन होंगे और इस प्रकार से याद करेंगे और इस सिर्फ याद करने का म अंगला है आत्में बलीदान की रेचनाकार कौन है मैतली सानगुट है सियाम नारण पानडे बालकन सर्मा नबीन या फिर सुविद्रा कुमारी चोहन आपको पता है अगर मैं बोलू कि आप आत्में बलीदान कर दो मैं आत्म बलिदान तो कर दूँगा लेकिन मेरे बालों के बलिदान की मत बोलना मैं सब कुछ बलिदान कर दूँगा बालों के बलिदान की मत बोलना तो आत्म बलिदान की रचनकार कौन होंगे बाल करन भट बाल की मत बोलना है ना थीक है तो बाल करन भट हमने याद किया थ दोस्तों एक हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप की रचनकार्थे बालकर्ण भटे, बालकर्ण सर्मा नवीन है, लेकिन हिंदी प्रदीप की हमने देखे थे, कि प्रदीप के बाल भटा से भरत गए, है ना, तो प्रदीप यानि हिंदी प्रदीप और हिंदी प्रदीप के स ध्रमा नवीन थीक है अंगला है तक्चिस्हिभा की रचना कार कौन है? चार बिकल्ब हैं और दोस्तों आपको पता होगा कि तक्चिस्हिभा बिस्विध्यालय बना था Хेना और जो तक्चिसिभा है यह बोध सिक्चा बोध धर्म से संबंदत था यहां का जो छित्र था ठीके और तक्च सिला का क्या हुआ था भारत में ओदय हुआ था तक्च सिला का भारत में ओदय हुआ था तो तक्च सिला की रचनाकार कौन होंगे तक्च सिला का ओदय यानि की ओदय संकर भट ठीके ओदय संकर भट अमरत और बेस इनकी एक रचना हमन अब कैसे याद रखोगे उले सर तक्च सिला का उदय तक्च सिला से तक्च सिला रचना उदय से उदय संकर भट इसके रचनाकार अमीर रादे गरीब रादे की रचनाकार कौन है दोस्तों आपको बताना है और बहुत ही बढ़िया रचना है तो आपको पता है कि चाए अमीर हो चार गरीब हो सब के रादे माखन खाने के रहते हैं बोले आज माखन मिल जाता अमीर हो या गरीब हो सब के रादे काई के रहते हैं माखन खाने के रहते हैं तो गरीमे अमीर रादे और गरीब रादे के रचनाकार कौन है माखनलाल चत्रवेदी यानि की दी नम्मर आपका विल्कुत सही हो जाएगा ठीक है अंगला है जहांसी की रानी कविता की रचनाकार कौन है चार बिकल्प है मैतली सरंगोप स्याम नारण पांडे बालकन सर्मा नभीन या फिर सुविद्रा कुमारी चोहान और दोस्तों आपको पता है कि जहांसी की रानी लच्छीवाई ने स नारण ने सुविद्रा उतार दिये थे तो सुविद्रा कुमारी चोहान ठीक है अंगला हिम क्रीटनी हिम तरंगनी की रचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है हिम तरंगनी के लिए साहित तकादी प्रुसकार मिला 1955 में है ना सबसे पहले और रचना किसकी है और आपको दोस्तों हिम जैसे जम जाता है क्या माखन माखन भी हिम जैसे जम जाता है तो याद रख लेना क्या जम जाता है माखन काई के जैसे हिम जैसे तो हिम तरंगनी और हिम करटनी माखन जैसे जम जाते हैं तो माखन लाल चत्रुबेदी यानि कि डी नम्मर आपका बिलको सही हो ठीक है अंगला है पाथे की रचनाकार कौन है चार बिकल्प हैं दोस्तो और आपको पता है कि दोस्तो सिया और राम को सिया राम को जब क्या हुआ बनवास हुआ तो इनके बहुत सारे पाथे बने है ना आपने नाम सुना होगा वो ले केबट के भाग खुल गया केबट भी ना ऐसे अने को रिशी मुनी थी जो सिया राम के पाथे बने कौन के सिया राम के पाथे बने तो पाथे की रचनाकार कौन होंगे सिया राम सरण गुप्त है सिया राम सरण गुप्त है ठीक है तो सिया राम के पाथे इस प्रकार से आपको याद रख लेना तेरी मेरी उसकी किसी को नहीं बताना लेकिन मैं आपसे बोला हूं कि अपने एक group है group admin है yes yes करके यस नाम है उनका और तेरी मेरी उसकी बाद किसको नहीं बताना yes को नहीं बताना थीक है याद रखेंगे आपका बिल्कों सही है हमेशा आपकी मदद करते हैं PDF और हर एक चीज में यस तो तेरी मेरी उसकी बात किसको नी बताना यस को नी बताना मतलब इसकी रचना कार कौन होंगे यस पाल ठीक है यस पाल यानि कि जो आ नम्मर है वो आपका बिल्कों सही हो जाएगा दोस्तो और इसको जो साहित अकादमी पुरुषकार मिला वो मिला 1976 में 1976 में इस रचना के लिए क्या मिला साहित अकादमी पुरुषकार मिला ठीक है तो याद रख लेना तेरी मेरी उसकी बात यसको नहीं बताना और 1976 में किसी साहित अकाद्मी पुरुषकार मिला और कब तक नहीं बताना? 76 साल तक नहीं बताना ठीक है? तो 1976 आपका हो जाएगा साहित अकाद्मी अंगला बताना है दोस्तो चुका भी नहीं हूँ मैं चुका भी नहीं हूँ मैं की रचनाकार कौन है? थोड़ी सी image दी है अगर आप समस्था को कुछ तो बता दोगे चार बिकल्प हैं दो सेकंड आपको पता है दोस्तो आपको पता है कि जब सेर और हिरन क्या उत करते हैं सास सास दोड़ते हैं एक दूसरे को मलब जो सेर है वो हिरन को पकड़ता है और हिरन कई बार आपने भी नहीं हूँ तो सेर बोलता है चूका भी नहीं हूँ तो इस जो रचना है वो किसकी हो जाएगी समसेर वहादुर जी की ठीक है याद रखना दोस्तों इन्हें कभियों का कभी भी कहा जाता है समसेर वहादुर सापको और यह क्या करते हैं हेरन और सेर साथ साथ दोड़ते ह साथ साथ दोड़ते हैं तो 1977 में इसे इस रचना के लिए साहित अकादमी उप्रोषकार मिला तो साथ साथ से याद रख लेना है ना और सेर क्या बोला है कि चूका भी नहीं हूँ अभी दूसरा है रन देख लेंगे ठीक है तो समसेर बहादर यानि बानमर आपका बिल्को सही होजाएगा अंगला बताना है दोस्तो उतना बस सूरज हूं कि रचना कार कुन है उतना बस सूरज हूं चार बिकलबें चार मेंसे आपको उत्तर बताना है और अंसर आपका क्या हो जाएगा उतना वस सूरज हूँ तो हम क्या बोलते हैं दोस्तो जो अभरता हुआ सितारा होता है जो भारत का भूशन होता है वो हम बोलते हैं कि आप तो हमारे भारत के क्या हो सूर हो, सूर पुत्र हो तो उतना वस सूरज हूँ क्योंकि आप क्या हो भारत भूशन हो, भारत भूशन तो यह भारत भूशन अगरबाल की रिचना है इसको ऐसे याद करेंगे दोस्तो ठीक है, बहुत ही बढ़िया है उतना वस सूरज हूँ अगला है कल सुनना मुझे के रचनाकार कौन है अब दोस्तो एक चीज बताना मैं अगर आप से बोलू कि आज तो आप लोग सुनते नहीं हो मुझे जब मैं धूल में मिल जाओंगा तो कल सुनना मुझे तो इसके जो लेकाखोंगे वो कौन होंगे कल सुनना मुझे जब धूल में मिल जाओंगा तो आपका उत्तर होगा धूमिल है ना धूमिल कल सुनना मुझे धूमिल की रचना है और इसे कम मिला 1989 में दोस्तो 1989 में किसे साहित अकाद्मी प्रोषकार से नवाजा गया ये चीज भी आपको याल रखनी है ठीक है अब मैं आपसे कभी भी पूछूंगा कल सुनना मुझे जब धूल में मिल जाओंगा तो धूमिल ठीक है धूमिल यानि डी नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो जिन्दगी नामा जिन्दा रुख कई बार पूँची यह रचना और आपको पता है दोस्तों कि हम जब हिंदी साहत में पढ़ते हैं तो मीरा भाई को जरूर पढ़ते हैं मीरा भाई को पढ़ते हैं है ना और मीरा भाई को जब हम पढ़ते हैं तो इनके बारे में सिर्फ इतना ही कहा जाता है कि इन्होंने अपनी जिन्दिगी क क्रश्ण के नाम कर दी किसके नाम कर दी क्रश्ण के नाम कर दी जिंदगी नामा जो रिचना होगी वो किसकी होगी जिंदगी नाम कर दी किसके क्रश्ण के तो क्रश्णा सोपती है ना जिंदगी नामा जिंदा रोक ये क्रश्णा सोपती की है क्योंकि जिंदगी नाम कर दी स जिन्दगी नामा जिन्दा रुप के लिए ठीक है याद रख लेना मैं कभी भी पूछूं जिन्दगी नामा के रेचनाकार कौन है आप बता दोगे सर जिन्दगी नाम कर दी क्रश्ण के ठीक है तुक्रश्णा सोपती है ना अंगला बता ना ताप के ताय हुए दिन दोस्त और त्रिलोचन यानि कि जिसकी तीन आखें हो है ना वो त्रिलोचन और ताप के ताय हुए दिन हमने काई से देखे लोचन से देखे तो त्रिलोचन है ना त्रिलोचन अब मैं कभी भी पूछूंगा कि ताप के ताय हुए दिन आये तो जरूर थे लेकिन हमने लोचन से स्रद्धा का दोर के रचनाकार कौन हैं चार विकलब दोस्तोंigious स्रद्धा, आपनों बोलते ना है पूर्ण स्रधा से आप काम करूगे तो आपका काम सफल होगा लेकिन लोगों की आजक़ की जो ब्रप्रक्राउयका कैसी हो गई है बिकलांग हो गई है कैसी हो गई स्रद्धा बिकलांग हो गई है और इसके बारे में हरी यानि की भगवान संकर भी सोचते हैं कि लोगों की स्रद्धा बिकलांग हो गई है तो बिकलांग स्रद्धा का दौर है कि हरी मतलब भगवान और संकर मतलब संकर जी हरी स संकर परसाई है ना ब्यंगकार हैं दोस्तो हरी संकर परसाई ठीक है हरी के प्रती संकर के प्रती लोगों की स्रद्धा बिकलांग होती जा रहे हैं इसलिए बहुत सारे क्या है संकर आ रहे हैं स्रद्धा बना के रखो स्रद्धा को क्या नहीं करना बिकलांग नहीं करना तो ब 1881 में ए चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है ताप के ताय हुए दिन लोचन से देखे और 1881 जो है बार देखे है ना और 1881 इसका रचना साहित अकादमी प्रुसकार मिला और बेकलांग स्रद्धा का दौर हरी संगर परसाई ब्यांगकार है 1982 में से साहित अकादमी प्रुसकार मिला दोस्तो अब दोस्तो खूंटियों पर टंगे लोग खूंटियों पर टंगे लोग अब ऐसा नहीं लग रहा कि खूंटियों अगर खूंटी होते ही तो एक व्यक्ति और खूंटियों पर यानि कि बहुत सारे लोग खूंटियों पर ट प्रुसकार मेला। तो कितने लोग टंगे थे!? ** लोग टंगे थे!' कितने 83, तो 1983 में से साहे तकादी प्रोषकार भी मिल गया, खूटियों पर टंगे लोग, है ना, अगला है लोग भूल गए हैं, लोग भूल गए हैं, किसे, पहले बोलते थे रगवीर सहाई करना, राम सहाई करना, आज तो लोग भूल गए हैं रगवीर को, है ना, लोग होते थे रगवीर सहाई, मुझ से आवाज निकली रगवीर सहाई करना, लोग भूल गए हैं, कहने कि कैसे, रगवीर, आ नम्मर आपका बिल्कु सही है, है ना, वो आपने सुना होगा दोस्तों, क्या होगा, कि दुख में सुमरन सब करें, सुख में करें ना, कोई, और सु पूची जाती है, और 1984 में से साहे तकाद्मी प्रुसकार भी मिला है, ठीक है, दोस्तों मैं एक बात जरूर कहूँगा, कि जितनी भी साहे तकाद्मी प्रुसकार से प्रुसकेत रचनाएं हैं, ग्यान पीट, ब्यास सम्मान, इस सबसे पहले आपके लिए महत्पुर होती है है ना, क्योंकि यह रचनाएं अधिकांस पूची जाती है, तो लोग भूल गये हैं किसे रगवीर साहे, ठीक है, कब्बे और काला पानी की रचनाकार कौन है दोस्तों, कब्बे और काला पानी, आपने सुना होगा दोस्तों, आजादी के पूर्व काले पानी की सजा होती काले पानी की सजा यानि कि अगर ये काले पानी की सजा हो गई अगर वैक्ती को तो वो बापिस नहीं आ पाता था कभी काले पानी की सजा है ना अंडवान निकुबार दीप आपने देखा होगा बहाँ पर इसको समुद्र के उस पार भेज दिया जाता था और बहां से बापिस नहीं आता था कभी ब्यक्ती और कब्बे और काला पानी यहाँ पर आप देखो समुद्र में एक साइट काला पानी है और एक साइट कैसा है निर्मल पानी है तो हमें कैसा पानी पीना है काला पानी नहीं पीना हमें निर्मल पानी पीना है कैसा निर्मल त यह काला पानी इसी का संबंध किस्ते होगा निर्मल पानी से तो निर्मल बर्मा इसके रचनाकार होंगे और 1985 में इसे क्या मिला साहे तकादिम पुरस्थकार मिला यह चीज भी आपको याद रखनी है मैं कभी भी आप पूछूँगा आप कभी नहीं भोलोगे मैं बोलूगा कब्बे और काला पानी तो आप बता दोगे कि काला पानी नहीं सर मुझे निर्मल पानी पीना है तो निर्मल बर्मा ठीक है अंगला है अपूर्बा की रचनाकार कौन है दोस्तों यह याद रखना है बहुत ही बढ़िया रचना है अपूर्बा और अपूर्बा दोस्तों एक केदारनात अगरबाल जी की रचना है केदारनात अगरबाल ठीक है और आपको पता होगा कि पूर्ब में केदारनात में एक बहुत भेंकर क्या आई थी बाड़ आई थी तो केदारनात में पूर्ब में आई थी तो अपूर्बा एक केदारनात अगरबाल की है और दोस्तो 1986 में इसे साहे तकादवी प्रोस्कार मिला 1986 में अपूर्वा के लिए ठीक है और केदारनात अगरबाल इसकी रचनाकार है इन्हें कैन का कभी भी कहा जाता है केदारनात अगरबाल जी को अगला है दोस्तो मगद की रचनाकार कोन है मगद अब एक चीज बताना दोस्तो कि जो मगद है मगद मगद के जो राजकुमार थे वो क्या करते थे मगद के आपने क्या पड़ा था मगद एक समराज था है ना बहुत बड़ा समराज था मगद और मगद यहां पर रचना आई है तो मगद के जो राजा होते थे दोस्तों जब किसी को सजा देते थे तो वो क्या करते थे कान पकड़ते थे क्या पकड़ते कान कान पकड़के सजा देते थे तो स्रीकान्त आपका बिल्कुँ सही होगा स्रीकान्त क्या है 1987 ठीक है रचनाकार नहीं मतलब इसे साहे तकादमी प्रोषकार मिला है मगद के रचनाकार है स्रीकांद बर्मा और 1987 में इसे साहे तकादमी प्रोषकार मिला ये चीज़ आपको याद रखनी ठीक है अंगला है दोस्तों अरंड की रचनाकार कौन है अरंड अरंड मतलब आपको पता है क्या होता है अरंड मतलब होता है बन और बन में कौन गएते अयोध्या के नरेश स्री राम गएते बन में कि नहीं गए 14 साल का वनवास हुआ और कहां गएते अरंड में गएते वन में गएते कौन गएते नरेश तो अरंड की रचनाकार कौन होंगे नरेस महता ऐसे common sense लगाना है और कुछ भी नहीं है ये ना कोई track है ना कुछ सिर्फ अरंड में कौन गएते तो वो ले अयुद्ध्या के नरेस गएते तो नरेस महता आनम मर आपका बिलकुँ सही होगा और दोस्तो 1988 में 1988 में इसे क्या मिला साहे तकाद्मी पुरुषकार मिला अरंड के लिए ठीक है नरेस महता जी की बहुत ही बड़ीया रचना है याद रखना अकाल में सारस की रचनाकार कौन है दोस्तो अब दोस्तो एक चीज़ याद रखनी है एक है केदारनात अगरबाल और एक है केदारनात सेह ठीक है केदारनात अगरबाल की रचना अपूरुबा के लिए साहे तकाद्मी पुरुषकार मिला लेकिन जो अकाल में सारस है ये केदारनात सेह की रचना है केदारनात सेह है ना और इसे भी साहित अकादमी प्रुसकार मिला यानि बी नम्मर आपका सही हो जाएगा और अकाल में सारस कहां जा रहे थे केदारनास जा रहे थे अकाल में सारस ये सारस हैं दोस्तों सारस है ना और सारस आपने देखे होंगे और ये कहां जा रहे थे अकाल में केदारनास जा रचना है अकाल में सारस और 1989 1989 में दोस्तों इससे साहित तकाद्मी प्रुस्कार मिला यह चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है अंगला है नीला चांद के रचना कार कौन है दोस्तों नीला चांद और दोस्तों आपने देखा होगा संकर जी को आपने देखा है इनकी मूर्ति को आपने देखा है इनकी सिर पर यहाँ पर एक चांद का बो रहता है चांद का चित्र बना रहता है इस परकार से तो नीला चा है किसके सिरपर है सेव जीच के बिदेनि जान और इसकी होगी सेविशंब किसी ऊपर साथ सैंकी तो लुघ किसी और हम्यों नहीं जान आप नें दिखा धियासा और इसे मिला 1990 साहित कादवी प्रशकार मिला साहित कादवी ठीक है इस इसको आपको याद रखना है दोस्तों मैं बक्त के हूँ सामने मैं बक्त के हूँ सामने मैं अगर किसी से बोलू कि मैं बक्त के हूँ सामने तो वो बोलेगा यार बक्त के सामने क्यों खड़ा है गिरजा क्या कर गिरजा तो मैं बक्त के हूँ सामने क्यों खड़ा है गिरजा यानि कि गिर्जा कुमार मातोर ठीक है गिर्जा कुमार मातोर इसकी रचना कार हो जाएंगे अब बक्त के सामने खड़े नहीं होना है गिर जाना है ठीक है तो गिर्जा कुमार मातोर मैं बक्त की हूँ सामने गिर्जा कुमार मातोर और 1991 ठीक है 1991 में दोस्तों इसे क्या मिला स चाहे तकादूी प्रसकार मिल गया और ढ़ाई घर की रचना कार कौन है दोस्तुू अब देखो दोस्तो एक चीज जाद रखना कि हमने यहाँ पर पढ़ा कि मैं बक्त की हूं सामने गिरजा कुमार मात्वर ठीक लेकिन ढ़ाई घर अब यहाँ पर common sense लगाना, धाई घर हो कैसे गया, तीन घर होगे तीन घर, तीन घर मैंसे आधा घर क्या हो गया, गिर गया, गिर गया बचे कितने धाई घर, तो धाई घर मैंसे आधा, तीन मैंसे आधा गिरा, क्या गिरा, घर गिरा, तो कौन होगे, गिरा तो गिरी राज के सोर थे कितने गर थे इस प्रिकार से और यहां से आधा घर गया तो कि आनम मर आपका बिल्को सही होगा धाईगर की रचनाकार गिरी राज के सोर और उनुनीस सो बानवे trolls में इसे क्या मिल गया साहे तकादमी प्रुसकार में बहुत ही बढ़िया कई बार पूची गई है अब आप कभी नहीं भूलोगे आप तो बीडियो देखकर भूल जाना बीडियो को जब आप परिच्चा हाल में बैठोगे और कॉस्चन आपके सामने आएगा तो ये ट्रिक आपको याद आ ही जाएगी आपको कोई कोड याद नहीं करवा रहा है सिर्प आप प्रस्ण को देखोगे और उत्तर आप 101% सही लगा के आए हुए ठीक है धाईगर की रचनाकार गिराज के सोर है अर्ध नारी सोर की रचनाकार बताना है अर्ध नारी सोर दोस्तो अर्ध नारी सोर ये आपने देखा होगा कुछ-कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनमें आधे गुण तो होते हैं नारी के और आधे होते हैं पुरुष के है ना अब बोले यार आधे गोड़ आप में नारी के आधे पुरुस्के हैं ये कैसा हुआ अरे बोले अब विश्णु जी है स्रश्टी के रचेता जैसा बनाया भगवान ने वैसा है है ना तो किसने बनाया स्रश्टी को विश्णु जी ने अब भगवान ने जैसा बनाया यानि क विष्णू प्रभाकर ठीक है विष्णू प्रभाकर बी नम्मर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है बहुत सारी धारना हैं दोस्तो इस रश्टी के बारे में है ना बहुत सारी हैं प्रतिवी की रचना कैसे हुई धारमेक माननता हैं बैज्ञानेक माननता हैं सारी मानन अलग-अलग है ठीक है फिलाल हमें सिर्फ याद करने का यह माध्यम है है ना और याद अपन करती रहते हैं कहीं नहीं बहीं की रचना कार कौन है दोस्तों अब यह रचना है कहीं नहीं बहीं अब लिए सर यह से कैसे याद होगी है कैसे याद होगी, 4 बिकल्फ हैं, 2 सेकंड आपको दिये जाएंगे, कही नहीं बहीं, जब सीता जी का हरण हो गया दोस्तों, तो इन्होंने कहा था कि हमें कहीं नहीं, हमें वहीं वैटना है, कहां? असोक के बरक्ष के नीचे, कहीं नहीं, वहीं, तो कहीं नहीं वहीं के रचन असोग बरक्ष और असोग के नीचे बैठना है हमें कहीं नहीं वहीं यहनिकि असोग के बरक्ष के तो असोग बाज पर इसके रचनाकार होंगे और 1994 में इसे साहेत अकादियी प्रोषकार मिला बहुत ही बढ़ीया रचना है अब आप कभी नहीं भूलोगे बोले कहीं नहीं कहां असोग के बरक्ष के नीचे यहां पर देखो चित्र में जरा हनुमान जी आये हैं और सीता जी असोग के बरक्ष के बैठी हमें कहीं नहीं जाना हम तो बहीं जाना असोग के बरक्ष के नीचे ठीक है तो इस प्रकार से याद रखेंगे कोई दूसरा नहीं की रचनाका किसको बोलते हैं, बोलते होंगे, है ना, तो कभी-कभी ऐसा होता है, हमें कोई नहीं चाहिए, हमें सिर्फ कुमर चाहिए, क्या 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 चाहिए, क् कुंगर चाहिए, 95 साल का, कितने साल का, 95, ठीक है, तो 95 याद रख लेना, 1995, कुंगर नारायन, कोई दूसरा नहीं, कुंगर चाहिए, 1995 में से साहित अकाद्मी प्रुसकार मिल गया, मुझे चांद चाहिए, लो, अब कुंगर चाहिए, अब चांद चाहिए, तो मुझे अगर आपको चाहिए है, तो ऐसा नहीं मिलेगा, कैसे मिलेगा, भाई, जब अपन उपर चांद आकास में हैं, बोले, इंदर भी रहते हैं बहीं पर, इंदर से क्या करनी पड़ेगी अपनको, परमीसन लेगी नहीं पड़ेगी, परमीसन, बोले, मुझे चांद चाहिए, अब चाहिए तो ठीक है, और इंदर को क्या कहते हैं, सुरेंदर भी कहते हैं, इंदर का परयाबाची होता है, दोस्तों सुरेंदर, क्या होता है, सुरेंदर, है ना, तो अगर चांद चाहिए, तो इंदर की परमीसन लेना है, सुरेंदर की परमीसन लेना है, तो सुरेंदर बर्मा मुझे चांद चाहिए सुरेंदर बर्मा की रचना है कभी भी याद रख लेना बहुत अच्छी रचना है मुझे चांद चाहिए और इसके लिए आपको सुरेंदर की परमीशन लेनी पड़ेगी इंदर की परमीशन लेनी पड़ेगी और डी नमर आपका बिलको सही हो पड़ा है तुलशीदास कभी का नाम है लेकिन एक रचना भी है तुलशीदास अब याद रखने ना तुलशीदास और मुक्ति बोद अधिकान से एकजामों में पूछी गई क्योंकि लोग समझते हैं कि तुलशीदास तो कभी का नाम है इसलिए पूछी जाती है मुक्ति ब बिचना है तो वो आपको बताना हूँ एक मैं बताता हूँ एक आप बता देना ठीक है तो क्या हो जाएगा तालमेल बना रहेगा हमारे और आपके बीच इसी परकार से सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे और कौन सी ट्रेक सबसे अच्छी लगी वो कमेंट में आपको लि लगता है कितनी आपके अंदर जानकारी है वो भी देखता हूँ ठीक है तो वीडियो को सभी लोग लाइक करके सेर अबस्त करें और चेलेंज प्रसन सभी को सुईकार करना है जितने लोग लाइब नहीं देख पाते हैं वो क्या करें वो बाद में देखें अपनी प्रिजे है 9098609291 इस नमबर पर आपको SMS करना है आपको लिंक मिल जाएगी गुरूप की ठीक है और यह अपना टेलिग्राम गुरूप है टेलिग्राम गुरूप में आपको जुड़ना है तो टेलिग्राम एप डाउनलोड करो उसमें सर्च करो IAS Study Trick और जोईन हो जाओ ठीक है और WhatsApp नमबर तो आपको दे ही दिया है और सब्सक्राइब करो ना भूलें दोस्तों सब्सक्राइब कर लें और किसी कि समस्ते आती है किसर नोटिफिकेशन ने मिलता बिलकुल ने मिलता आप क्या करते हो बैल आइकन को दबाते हो लेकिन आल पर किलिक नहीं करते जिससे आल करें और वीडियो को लाइक करके सेर अबस्त करें आज की वीडियो के लिए वस इतना ही जै हिन जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्फ स्टेडी किलासे स्विस्समित जैन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते वर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो सेल्फ स्टडी क्लासे से अपको enrich अप करते हैं अपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से देखेगा ये self study classes ठीक है ये play store में आपको self study classes का app दिखने बाला है ठीक है ये image उसमें डली है ये icon ये logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहाँ से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे